Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, last chapter जो मैंने आपको पढ़ाया था वो था फाइबर टू फैब्रिक, जिसमें हमने ये देखा था कि भाई ये जो हमारे फाइबर्स होते हैं वो हमें कहाँ से मिलते हैं। तो जिसमें हमने ये आइडेंटिफाई किया कि भाई नेचुरल फाइबर्स होते हैं और आर्टिफिशियल फाइबर्स होते हैं। नेचुरल मतलब जो आपको प्लांट और एनिमल से मिले। तो ये तो कहानी थी चैप्टर नंबर थर्ड की। ओके, सो वेल उसी चैप्टर नंबर थर्ड में हमने कॉटन के मटेरियल के बारे में और सिल्क के मटेरियल या वुल के मटेरियल के बारे में पढ़ा था। तो वेल जब आपको ठंडी लगती है तो आप क्या करते हैं, आप वुल मटेरियल पहनते हैं, वुलन्स पहनते हैं, ठीक है। जब हमें किसका एहसास होता है, गर्मी का एहसास होता है, तो हम क्या करते हैं, कॉटन का मटेरियल पहनते हैं, ठीक है। क्या बोला मैंने, जब आपको ठंड लगती है, ठंड का एहसास होता है, आपकी बॉडी में ये फील करते हैं आप कि ठंडी है, तो आप क्या करेंगे, वुलन मटेरियल पहनेंगे। और जब आप ये फील करते हो कि भाई एटमॉस्फेयर में थोड़ी गर्मी है, तो आप क्या करते हैं, कॉटन पहनते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो कॉटन का मटेरियल है वो एयर का कंडक्शन अच्छा करता है। कंडक्शन करने का मतलब क्या होता है, एयर को आपकी बॉडी तक पास कराता है ताकि जो भी आपको गर्मी फील हो रही है वो इतनी ज़्यादा ना हो। और वुलन का मटेरियल क्या करता है, वुलन का मटेरियल बाहर की जो एयर है उसका पुअर कंडक्शन करता है। पुअर कंडक्शन का मतलब एयर को कहीं ट्रैप कर देता है और वो आपकी बॉडी तक नहीं पहुंच पाती, जिससे आप गर्मी का एहसास होता है, आपको वार्मथ का एहसास होता है, ठीक है। अब आप ये सोचेंगे कि मैम चैप्टर फोर स्टार्ट करने से पहले ये सब चीज़ें क्या बता रही है, तो वेल चैप्टर नंबर फोर जो है वो इसी फीलिंग पर बेस्ड है। फीलिंग मतलब ये जो आप गर्माहट फील कर रहे हो या जो आपको ठंडी फील हो रही है, यही फीलिंग पर बेस्ड है चैप्टर नंबर फोर। तो जी हाँ, चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है हीट। हीट एक तरीके की एनर्जी है, ठीक है। अगर मैं हीट की डेफिनेशन पर जाऊं तो heat is the form of energy, ठीक है। अब फॉर्म ऑफ एनर्जी कैसे है हीट, तो चलिए किसी और एनर्जी के बारे में पहले बताती हूँ ताकि आपको हीट एनर्जी ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, जैसे कि हमें अगर कुछ, अ, अगर मैं नॉइस की बात करूं, ठीक है, या फिर नॉइस क्या है, एक वो एनर्जी है जिस जिसकी मदद से हम क्या करते हैं, साउंड की बात करूं अगर मैं और स्पेसिफिक, तो sound is the energy by which we can hear, जिसकी मदद से हम सुन सकते हैं। Light is the energy by which we can see, light वो एनर्जी है जिसकी वजह से हम किसी चीज को देख सकते हैं। उसी तरीके से हीट क्या है, heat is the energy by which we can feel the warmth, जिसकी मदद से हमें गर्माहट का एहसास होता है। तो हमारा जो चैप्टर नंबर फोर्थ है वो इसी हीट पर बेस्ड है। ओके, वेल ये जो हीट है तो हीट और टेम्परेचर दो वर्ड निकल करके आते हैं अगर हम किसी हीट के बारे में बात करते हैं। जनरली लोग क्या कहते हैं, जनरली लोग ये कहते हैं कि ये जो हीट है, ओके वन सेकेंड, कि ये जो हीट है वो बराबर है किसके, टेम्परेचर के।
तो क्या ये सही कहते हैं? बिल्कुल नहीं। हीट और टेम्परेचर बिल्कुल भी इक्वल नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर हीट की बात आ रही है कहीं पर कि जहां पर हीट बहुत ज़्यादा है तो मतलब टेम्परेचर बढ़ रहा है, ये चीज़ आपने सुना होगा, ठीक है। तो अब ये हीट और टेम्परेचर एक्चुअल में है क्या, ये क्या कंफ्यूजन है, चलिए समझते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने हीट क्या बताया आपको, फॉर्म ऑफ एनर्जी बताया, ठीक है, फॉर्म ऑफ एनर्जी, ठीक है। कैसी एनर्जी? जिसको आप फील करेंगे, ठीक है, it is a form of energy जिससे आपको वार्मथ फील होती है। टेम्परेचर जो है ना वो एनर्जी नहीं है, वो इसकी क्वांटिटी बताता है। अब कैसे, चलिए इसको समझते हैं। वेल, मान लीजिए कि एक इस तरह के का पानी का बकेट है, ठीक है, और इसमें क्या भरा हुआ है, ये पानी भरा हुआ है, ठीक है, क्या है ये, पानी भरा हुआ है। तो अगर हम हीट और टेम्परेचर को इस बकेट के एग्जाम्पल से समझें तो ये जो क्वांटिटी इसमें भरी हुई है, ठीक है, ये जो पानी इसके अंदर भरा हुआ है, ये पानी है हीट, ये पानी क्या है, हीट, ठीक है। वाटर इक्वल्स टू अपन क्या लिख सकते हैं, हीट के, ठीक है। और ये जो लेवल है, पानी का लेवल जो बता रहा है, level of water is equals to क्या लिख सकते हैं आप, इस इक्वल्स टू टेम्परेचर। मैं इसको शॉर्ट में लिख रही हूँ टी ई एम, ठीक है। मतलब कि ये जो कंटेनर जो कि पूरा पानी से भरा हुआ है तो वो पानी कहलाएगा यहाँ पर हीट, और ये जो लेवल बता रहा है कि कितने लीटर पानी है, एक लीटर है या दो लीटर है, ये है उसका टेम्परेचर, मतलब कि लेवल ऑफ वाटर यहाँ पर टेम्परेचर इंडिकेट कर रहा है। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर है मेजरमेंट ऑफ हॉटनेस, कि कोई चीज कितनी गर्म है, ठीक है, मेजरमेंट ऑफ हॉटनेस, ठीक है, आई बात समझ में। तो अगर आपसे कोई बोले कि भाई हीट, अ, मुझे बहुत ज़्यादा बाहर हीट लग रही है, इतना ज़्यादा हीट है आज, तो, तो ये वर्ड गलत है, क्योंकि भाई टेम्परेचर मेजर करके अपन बता सकते हैं ना। हीट तो क्या है, हीट एक तरीके की एनर्जी है जिसको आप सिर्फ महसूस कर सकते हैं, ठीक है। वेल, जैसे कि आप खाना खाते हैं तो खाना खाने से आपको एनर्जी मिलती है, लेकिन आपको कितनी एनर्जी मिल रही है ये आप क्वांटिफाई नहीं कर सकते, आप आप सिर्फ उसको फील कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके आप सिर्फ क्या मेजर कर पाएंगे कि भाई मैंने कितना खाना खाया, ठीक है ना। चलिए, तो ये तो कॉन्सेप्ट था हीट का और टेम्परेचर का। तो I hope आपको क्लियर होगा होगा कि इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है। इस चैप्टर में हमें पढ़ना है हीट, और हीट क्या होती है फिर से बता देती हूँ। Heat is the form of energy by which we can feel the warmth. Heat एक तरीके की एनर्जी है जिसकी मदद से हम एनर्जी को फील करते हैं। दूसरा पॉइंट जो मैंने हीट के बारे में बताया कि हीट और टेम्परेचर दोनों एक दूसरे से रिलेटेड तो है लेकिन बराबर नहीं है, समान नहीं है, इक्वल नहीं है। क्यों? क्योंकि हीट क्या होती है, heat is the quantity of energy कि कितना एनर्जी है, और, टेम्परेचर क्या हो जाएगा? टेम्परेचर हो जाएगा मेजरमेंट ऑफ हॉटनेस, ठीक है। तो वेल, ये जो चैप्टर नंबर 4 है इसमें हमें इसी हीट के बारे में पढ़ना है कि जब हमें हीट लगती है तो किस तरह से टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है, और हमें क्यों स्वेटिंग होती है, ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। तो चलिए फटाफट से चैप्टर नंबर 4 का एक रिव्यू कर लेते हैं। तो चैप्टर नंबर फोर में, फोर में हम सबसे पहले पढ़ेंगे टेम्परेचर क्या होता है। टेम्परेचर मेजर करने के लिए आप क्या करते हो? टेम्परेचर मेजर करने के लिए आप थर्मामीटर का यूज करते हो। थर्मामीटर क्या बताता है कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर कितना है, मतलब आपकी बॉडी में हीट बढ़ रही होगी जिससे आपका क्या हुआ होगा, एक हीट का क्वांटिटी बढ़ी। तो उस हीट की क्वांटिटी को मेजर करने के लिए आपने क्या किया, थर्मामीटर लगाया। थर्मामीटर ने आपको टेम्परेचर बताया कि इतना टेम्परेचर है आपकी बॉडी का, मतलब आपकी बॉडी में इतनी ज़्यादा हीट जनरेट हो चुकी है, ठीक है। अब उसके बाद टाइप्स ऑफ थर्मोमीटर हम पढ़ेंगे, क्योंकि, अ, थर्मामीटर भी अलग-अलग टाइप के होते हैं, एक जो ह्यूमंस बॉडी के लिए होते हैं और बाकी जो कि दूसरे एक्सपेरिमेंटल टेस्ट के लिए बने होते हैं, ठीक है। ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि ह्यूमन की जो बॉडी है उसका नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है, ठीक है। heat transfer किस तरह से होती है, तो उसमें हम आपको बताएँगे कंडक्शन और कन्वेक्शन के बारे में कि कंडक्शन क्या कहलाता है और कन्वेक्शन क्या कहलाता है, ठीक है। फिर उसके बाद sea breeze and land breeze के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। रेडिएशन क्या होता है ये पढ़ेंगे, and reason to wear light coloured cloth in summer, और क्यों जरूरी है कि हम समर्स के टाइम पर लाइट कलर के क्लोथ्स पहने। वेल, आपको तो पता ही है कि जब गर्मी आती है तो हम सोचते हैं कि चलिए यार कोई वाइट कलर पहने या ऐसा लाइट कलर पहने। क्यों पहनते हैं ऐसा? क्योंकि जो डार्क कलर होता है ना वो ज्यादा हीट को एब्जॉर्ब करता है, तो आपको ज्यादा गर्मी फील होती है। ऐसा क्यों होता है तो ये हम आगे डिस्कस करेंगे। तो वेल, आज, अ, ये जो, अ, अपना जो सेशन चल रहा है इसमें आई होप अभी आपको क्लियर हो गया होगा कि हीट क्या है, ठीक है। So it is uh, from our day to day observation that in winter we feel cold, whereas in summer we feel hot, ठीक है। वेल, देखिए जैसा ये लोग क्या कहना चाह रहे हैं वही कहना चाह रहे हैं जो मैंने आपको बताया। क्या होता है कि ठंडियों के टाइम पर आपको, अ, ठंडी फील होती है और गर्मियों के टाइम पर आपको गर्म फील होता है। People avoid getting out of their houses during the scoring summer due to the excessive heats outside. Well, summer के टाइम पर लोग बाहर नहीं जाना चाहते क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट होती है। When you boil water, it becomes hot and is hard to dip finger in it. But as soon as you blow off the flame and keep it aside for some time, it get, it gets easy to dip your finger. Well, जब आप किसी भी कंटेनर को बर्नर के ऊपर रखते हैं, ठीक है, तो बर्नर क्या करता है, उस कंटेनर को अपनी हीट पास करता है। चलिए तो अब एक कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाती हूँ। यहाँ बर्नर ने क्या किया, हीट को उस पर ट्रांसफर किया और ये जो पानी है वो बॉयल हो गया, ठीक है। तो अब एक कहानी समझिए या एक किस्सा समझिए कि मैं अपने कपड़ों पर प्रेस कर रही थी। प्रेस करते करते मेरा हाथ जल गया। हाथ जलने के, के साथ ही मेरी एक फ्रेंड I, उसने बोला ये लो आइस क्यूब, इस पर आइस लगा दो, ये आइस जो है तुम्हारे जले हुए हिस्से को ठीक कर देगा, ठीक है, ये उसको ठंडा ठंडा देगा, ये उसको अपनी कोल्ड एनर्जी इसको ट्रांसफ़र करेगा। तो मैंने कहा नहीं, ये गलत कह रहे हो। क्या होता है कि जो हाथ मेरा जला हुआ है, जहाँ पर हीट एनर्जी है, वो हीट एनर्जी इस बर्फ को पिघलाएगी। समझ में आई कुछ बात? वेल, एक कॉन्सेप्ट जो आपको और समझना है वो क्या, पहली चीज तो मैंने आपको समझा दिया कि हीट और टेम्परेचर दोनों अलग-अलग चीज होती हैं, और दूसरा कि जो हीट है वो कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है, heat transfer, ठीक है। तो अगर हीट के ट्रांसफर की बात करें तो हीट हमेशा हॉट से कोल्ड बॉडी की तरफ क्या होती है, ट्रांसफर होती है, ठीक है। जैसा कि मैंने क्या बताया कि मैं प्रेस से मेरा हाथ जल गया, मतलब इतने एरिया का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया, तो फिर एक ठंडी चीज़ आई, तो उस ठंडी चीज़ में ये जो मेरे हाथ का गर्माहट थी वो गई और इसलिए बर्फ पिघलने लगी, ठीक है। तो वेल, जब भी आप क्या करते हो, जब भी आप एक बर्नर को, बर्नर मतलब कि source of energy, source of heat, ठीक है, उसके ऊपर एक पतीला रखते हो, एक आप पैन रखते हो, अगर उसमें पानी रहता है तो वो धीरे धीरे उबलने लगता है। क्यों उबलने लगता है? क्योंकि बर्नर जो है वो अपनी हीट एनर्जी को किस में ट्रांसफर कर रहा है, वो इस पैन को ट्रांसफर कर रहा है, जिसकी वजह से वो हीट फिर किस में ट्रांसफर हुई, उस पानी में, और वो पानी बॉयल होना शुरू कर गया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, उसे हीट मिल गई। वेल, अगर आप इस बर्नर को बंद कर दोगे और ये जो आपका पैन है उसे थोड़ी देर के लिए अलग रख दोगे तो धीरे धीरे क्या होगी, हीट जो है उसकी कम होने लग जाएगी और वो ठंडा आपको महसूस होने लगेगा जितना पहले गर्म था। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे ये जो हीट है वो in a form of steam बाहर की तरफ निकलती जा रही है, ठीक है। क्योंकि ऐसा क्यों हो रहा है? वेल, एनर्जी के बारे में कहा जाता है energy can neither be created not be destroyed, it can transfer from one body to another और it can transfer from one form to another form. Energy जो है, किसी भी तरह की जो एनर्जी है वो कहीं पर भी स्टोर नहीं होती, वो क्या होती है, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होती है, ठीक है। इसी तरीके से हीट एनर्जी भी क्या होती है, हीट एनर्जी भी स्टोर नहीं रहेगी कि कोई चीज़ अगर गर्म है तो वो हमेशा गर्म ही नहीं रहती, क्या होती, ठंडी होती है। ठंडी क्यों होने लग जाती है? क्योंकि ये जो एनर्जी है ना ये ट्रांसफर होती है। और जो अगर हीट की एनर्जी की बात करें तो हीट एनर्जी हमेशा कैसे ट्रांसफर होती है, हीट एनर्जी जो है वो हमेशा गर्म से ठंडे की तरफ ट्रांसफर होती है, ठीक है। आया समझ में बात? तो हीट के बारे में ये दो चीजें आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है, इनफैक्ट तीन चीजें ध्यान रखनी है। पहली चीज, हीट क्या है? Heat is the form of energy by which we can feel the warmth, जिसकी मदद से आपको गर्माहट का एहसास हो, वार्मथ का एहसास हो। हीट एक एनर्जी है।
अब क्योंकि हीट एनर्जी है इसलिए हम हीट और टेम्परेचर को बराबर नहीं कह सकते, इक्विवेलेंट नहीं कह सकते। ये दोनों एक दूसरे को रिलेट करते हैं। कैसे रिलेट करते हैं? हीट जो है वो फॉर्म ऑफ एनर्जी है, तो टेम्परेचर क्या है? टेम्परेचर है मेजरमेंट ऑफ हॉटनेस, कि कोई चीज कितनी ज्यादा गर्म है, ठीक है। तीसरी चीज कि जो हीट है वो हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफर होती है, इसीलिए अगर अपन कभी पानी को बॉईल करते हैं तो थोड़ी देर बाद वो ठंडा हो जाता है, क्योंकि जो गर्म पानी है उसके अंदर हीट है। हीट क्या होगी, धीरे धीरे कोल्ड एटमॉस्फेयर की तरफ ट्रांसफर हो जाएगी, तो जितना पानी गर्म था उसमें से हीट चली जाएगी और वो ठंडा होना शुरू हो जाएगा। क्लियर हुआ आपको हीट के बारे में इतनी बातें? So during fever our body gets hot, but as soon as we take medicine the body becomes cool. अब क्या होता है जब अपने को फीवर भी आता है, फीवर आता है तो क्या होता है, फीवर आता है तो अगेन हमारी बॉडी में हीट एनर्जी बढ़ना शुरू हो जाती है। लेकिन आप उस हीट एनर्जी को आपने क्या किया, आपने मेडिसिन ली, तो अब ये जो हीट है हमारी बॉडी से बाहर जाएगी और हमारा टेम्परेचर धीरे-धीरे कम हो जाएगा। एक जैसा टेम्परेचर मतलब कहीं पर भी नहीं बना रहता। अगर हमारी बॉडी का भी टेम्परेचर बढ़ रहा है तो एक टाइम के बाद वो एनर्जी, जो एक्स्ट्रा एनर्जी हमारे अंदर आ गई इन फॉर्म ऑफ हीट, वो बाहर की तरफ चली जाएगी। Ice melt when kept outside but remain in cooled solid, uh, form as long as kept inside the deep freezer. Well, ice के साथ भी क्या होता है, आइस के साथ भी हम जब आइस को आप, अ, बाहर रखते हो फ्रिज के तो वो पिघलना शुरू हो जाती है, लेकिन जब हम क्या करते हैं, जब आप उसको फ्रिज के अंदर रखते हो, कोल्ड एटमॉस्फेयर में रखते हो, तो वो जमी रहती है। अब आइस के साथ ऐसा क्यों होता है? वेल, आइस जो कि थी ठंडी बॉडी, अब आपने उसको अपने रूम टेम्परेचर पर रख दिया। रूम टेम्परेचर मतलब 25 डिग्री सेल्सियस। अब, अब एक चीज और बताती हूँ, दो चीजें समझिएगा, एक पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट और एक पॉइंट आपका मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है। फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, यहाँ देखिए, <clears throat> मैं इसे इसलिए रफ नहीं कर रही हूँ क्योंकि अगर आप इसका शॉर्ट ले तो वो आसानी से आप ले पाए, ठीक है। चलिए, तो एक बात होती है फ्रीजिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट, ठीक है। तो फ्रीजिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, तो हम ये वाटर के केस में समझेंगे क्या होता है, ठीक है। वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट। फ्रीजिंग पॉइंट मतलब कि 0 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये वो टेम्परेचर होता है जिसपे आपका पा-, पानी जो है वो जम जाता है, सॉलिड बन जाता है, आइस बन जाता है, ठीक है। और मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, तो मेल्टिंग पॉइंट मतलब जिस पर आपका जो पानी है वो पिघल जाए, ठीक है। और फिर होता है आपका बॉइलिंग पॉइंट।
ठीक है, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट मतलब जिस पर आपका पानी उबलना शुरू हो जाए, उसमें बबल्स क्रिएट होने लग जाए, तो वो होता है 100 डिग्री सेल्सियस। तो वेल फ्रीजिंग पॉइंट था 0 डिग्री सेल्सियस, है ना। अब हम आ गए, हमारे आइस को हमने क्या कर दिया, फ्रिज के बाहर रख दिया, तो वो था 0 डिग्री सेल्सियस और हमारा रूम टेम्परेचर कितना होता है, लगभग 25 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अब भाई मैंने आपसे क्या बोला कि जो हीट है वो कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है, जो हीट है वो ट्रांसफर होती है हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ। तो अब यहाँ पर आइस का जो क्यूब था वो एक तरीके की कोल्ड बॉडी है, ठीक है, और जो रूम है, ठीक है, जो रूम का टेम्परेचर है वो कितना है, वो है 25 डिग्री सेल्सियस। तो मतलब ये क्या हो गई आपकी हॉट बॉडी हो गई, ठीक है। तो अब इस हॉट बॉडी की क्या होगी, एनर्जी कहाँ पर जाएगी, इस हॉट बॉडी की एनर्जी जब जाएगी किसमें, आइस में, तो क्योंकि इसको हीट मिल रही है तो ये धीरे धीरे क्या होने लगेगा, धीरे धीरे ये मेल्ट होना शुरू कर जाएगा। समझ में आया कि क्यों आइस क्यूब बाहर आकर के मेल्ट होती है? तो इसका मतलब कि एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन होता है, इसीलिए ये जो हीट, जो आइस क्यूब है वो पिघल रही है। अब जब आप उसको डीप फ्रीजर के अंदर रख देते हो तो क्या होता है, उसको एक जैसा टेम्परेचर मिलता है और वो जमी के जमी रहती है, ठीक है। So have you ever wondered that what changes और और फिनोमिना मेक्स दिस हैपन? तो हमें ये, अब आपने कभी ये पहले सोचा था कि भाई ये ऐसा क्यों होता है? तो आई थिंक अब आप ये रीजन समझ चुके होंगे, ठीक है। It is all due to the temperature. ये सब किसके वजह से होता है? ये सब होता है हमारे टेम्परेचर की वजह से या हीट एनर्जी के ट्रांसफर की वजह से, ठीक है। तो आप ये दोनों चीजें कह सकते हो कि हीट जो है, जो एनर्जी जो है, क्योंकि वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रही है इसलिए आइस मेल्ट हुई, या फिर आप दूसरा क्या कह सकते हो कि वहां पर आइस को जो है वो टेम्परेचर डिफरेंस मिला। टेम्परेचर डिफरेंस कैसे? उस आइस किस पर रहती है, जमी हुई कब रहती है, 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर, लेकिन आपने उसको कहाँ रख दिया, 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो क्योंकि टेम्परेचर में डिफरेंस हो गया, ठीक है। तो अगर बस मैं आपको ये समझाती कि आइस को आपने बाहर रख दिया और टेम्परेचर में डिफरेंस हो गया इसलिए वो पिघल गई, तो आपको ये कहानी इतनी समझ में नहीं आती। लेकिन मैंने आपको बताया क्योंकि हमारा जो टेम्परेचर रूम का है वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड है, मतलब यहाँ पे हीट ज्यादा है, लेकिन आइस क्यूब के अंदर 0 डिग्री सेंटीग्रेड है, मतलब हीट नहीं थी। तो अब क्योंकि हीट जो है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी पर जाती है, कमरे से आपके कहाँ पहुंच रही है, आइस क्यूब तक पहुंच रही है, तो इसीलिए जो आइस क्यूब है वो धीरे-धीरे उस हीट के साथ मिली और मेल्ट होना शुरू हो गई। आई होप आपको ये चीज क्लियर हुई होगी। तो इस वीडियो में मैंने आपको क्या-क्या बताया है, इस वीडियो में मैंने आपको ये समझाया है कि जो हीट है is the form of energy which we can, by which we can feel the warmth, जिसकी वजह से आप वार्मथ को फील करते हैं। दूसरी चीज मैंने आपको बताई कि अगर आपसे कोई बोले कि हीट और टेम्परेचर बराबर है तो आप बिल्कुल कहिएगा कि नहीं, ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है बट अलग है। कैसे? Heat is the energy, okay, and जो टेम्परेचर है वो है मेजरमेंट ऑफ हॉटनेस। जैसे एग्जांपल बताइएगा, किसका एग्जांपल बताएंगे आप? आप बताएंगे इस पानी के कंटेनर का एग्जांपल कि अगर मान लीजिए एक बकेट है जिसमें पानी भरा हुआ है, तो जो क्वांटिटी है ना पानी की, वो मान लीजिए अगर हीट है तो वो उसकी, उसका मेजरमेंट कि वो कितने लीटर है, ये हो जाएगा उसका टेम्परेचर। ठीक है, इस तरह से आप उसको समझाइएगा। दूसरी तीसरी चीज जो इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताई थी कि जो एनर्जी है वो हमेशा ट्रांसफर होती है। ठीक है, कैसे ट्रांसफर होती है? एक बॉडी से दूसरी बॉडी। और अगर अपन हीट एनर्जी की बात करें तो जो हीट है, ठीक है, वो हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफर होगी। अब ऐसा क्यों, चलिए ये भी एक बार समझा देते हैं। अगर आपसे किसी ने बोला कि समझाइए जरा कैसे, तो भाई आप एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए कि ये एक पानी का कंटेनर है, ठीक है, और ये उसी के बराबर एक और कंटेनर है। इसमें भरा हुआ था भाई ज्यादा पानी और इसमें भरा हुआ था कम पानी। ठीक है, अब मैंने क्या किया, मैंने यहां से एक पाइप लगा दिया, सॉरी ये तो है ना, यहां से एक पाइप मैंने कनेक्ट कर दिया। ठीक है, जैसे मैं पाइप यहां पर लगा दूंगी तो क्या होगा, धीरे धीरे ये जो पानी है, ठीक है, वो यहां से फ्लो करता हुआ कहाँ पहुंच जाएगा, इस वाले कंटेनर में फ्लो होना शुरू कर जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, जहां ज्यादा पानी भरा है वो उस जगह जाएगा जो जहां पर स्पेस है। तो यहाँ से आप पानी दोनों कंटेनर के बीच में जब पाइप लगा देते हो तो ये जो पानी है आपका एक कंटेनर से बी कंटेनर तक चला जाएगा। और कब तक बहता रहेगा, ये तब तक बहता रहेगा जब तक कि ये दोनों कंटेनर एक लेवल के नहीं हो जाते। ठीक है, जब ये दोनों एक लेवल के हो जाएंगे तो पानी का रुकना कम हो जाएगा। अब ये जो फ्लो है ना पानी का, उसको आप क्या समझिए, इसको आप समझिए हीट फ्लो। ठीक है, वाटर फ्लो का आप कॉन्सेप्ट हीट फ्लो के समान समझिए कि जब पानी जो है वो एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में जा रहा है, क्यों जा रहा है, क्योंकि पानी इसमें ज्यादा था और ये दोनों क्योंकि एक दूसरे से कनेक्टेड हो रहे हैं तो भाई पानी का लेवल बराबर करने के लिए ए से बी की तरफ पानी जा रहा है। तो उसी तरीके से जो अपना हीट होती है वो भी एक बॉडी से दूसरी बॉडी या हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में क्यों जाने की कोशिश करती है, क्योंकि वहां पे हॉटनेस ज्यादा है, ठीक है, वहां हीट ज्यादा है, तो उस हीट को वो क्या करेगी, जब कोई कम हीट वाली जगह है तो वहां पे उसको बराबर बनाने के लिए वो ट्रांसफर होती है। इसलिए हम कहते हैं कि जो हीट है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफर होती है। क्लियर हुआ? क्योंकि जो हमारा हीट है वो ज्यादा, मतलब जो आपकी गर्म बॉडी है, जो हॉट बॉडी है, वहां पे पानी, या फिर पानी के लिए इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैंने पानी को हीट के बराबर बताया, तो वहां पे हीट ज्यादा है, दूसरी बॉडी में हीट कम है, तो जब ज्यादा बॉडी वाली जो हीट है वो कम बॉडी वाली हीट में तब तक ट्रांसफर होगी जब तक कि वो बराबर ना हो जाए। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए आप फिर से समझिए अपने बर्नर को, आप बर्नर के ऊपर पैन को रखते हो, पैन को रखते साथ ही पैन का जो टेम्परेचर है वो तो बहुत कम है, तो वो बर्नर को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएँगे क्योंकि बर्नर में तो बहुत ज्यादा हीट है। अब ये जो बर्नर है वो धीरे-धीरे पैन को क्या कर रहा है, गर्म कर रहा है। क्यों गर्म कर रहा है? क्योंकि जो बर्नर के अंदर हीट है ना वो पैन तक पहुंचा रहा हो। कब तक पहुंचाता रहेगा? अगर आप उसको चालू छोड़ दोगे तो वो तब तक पहुंचाता रहेगा, आप देखेंगे बर्नर एकदम लाल हो जाएगा। ये तब तक पहुंचाता रहेगा जब तक कि उसकी एनर्जी और पैन की एनर्जी बराबर ना हो जाए। ठीक है, वो बात अलग है कि हम उसको थोड़ी देर में बंद कर देते हैं तो जितनी एनर्जी पहुंचनी थी बस उतनी ही पहुंच पाती है। क्लियर हुआ? तो थर्ड पॉइंट जो मैं आपको इस हीट के कॉन्सेप्ट में समझा रही थी वो ये था कि जो हीट है वो हमेशा कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है, हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी। क्यों होती है? तो ये हमने पानी के कंटेनर से समझा। चलिए, तो वेल इस क्लास में तो आपको हीट का कॉन्सेप्ट आई होप थोड़ा बहुत समझ में आया होगा और ये तीन पॉइंट बिल्कुल आप याद रखिएगा। ठीक है, मैं आपको मिलूंगी अब नेक्स्ट क्लास में, जहां पर हम किसको डिस्कस करेंगे, जहां पर हम टेम्परेचर और थर्मामीटर को डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्योंकि हमारी बॉडी का टेम्परेचर जब बढ़ता है तो हम थर्मामीटर से मेजर करते हैं, तो वो किस तरह से मेजर करता है ये कॉन्सेप्ट अब हम हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में आपको बताएंगे। ठीक है, लास्ट क्लास में तो मैंने आपको हीट के बारे में समझाया, अब आ जाते हैं टेम्परेचर के ऊपर। तो वेल टेम्परेचर के बारे में मैंने आपको क्या कहा था ये मैं एक बार फिर से बता देती हूँ। Well, a measure of hotness और coldness of an object that can be relied upon is known as temperature. ठीक है, टेम्परेचर क्या होता है? शॉर्ट में अगर बात करें तो मेजरमेंट ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस, कि कोई चीज़ कितनी ठंडी है या कोई चीज़ कितनी गर्म है, इस चीज़ का मेजरमेंट क्या कहलाता है? इस चीज़ का मेजरमेंट कहलाता है टेम्परेचर। ठीक है, अब मैंने दो शब्दों का यहाँ पर यूज़ किया कि कोई चीज़ कितनी गर्म है और कोई चीज़ कितनी ठंडी है। ठीक है, अब ये जो टेम्परेचर है ना वो ठंडे को भी नापता है और गर्म को भी नापता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगर, अगर हमें, अगर अपन ठंडे टेम्परेचर की बात करें तो वो जनरली आपको माइनस में दिखेगा अगर आप सेंटीग्रेड में लिख रहे हो तो। ठीक है, और अगर आप गर्म की बात करोगे तो वो आपको पॉजिटिव वैल्यू में मिलेगा, मतलब नॉर्मल आपको सेंटीग्रेड में मिलेगा। क्लियर हुआ? चलो, ये तो छोटा सा एक कॉन्सेप्ट था। वेल, जब आपकी बॉडी में टेम्परेचर बढ़ता है तो आप क्या यूज करते हैं? आप यूज करते हैं थर्मामीटर। ठीक है, थर्मामीटर एक वो डिवाइस है जो कि आपकी बॉडी का कितना टेम्परेचर है उसे मेजर करके बताता है। ठीक है, अब ये कैसे बता देता है? तो वेल उसके अंदर होती है मर्क्यूरी। अब जैसे ही आपने क्या किया, थर्मामीटर को आपकी टंग के नीचे जनरली डॉक्टर्स रखते हैं। ठीक है, तो आपकी टंग के नीचे जैस-, जैसे ही थर्मामीटर को रखा जाता है तो अब क्या होता है? वेल, मर्क्यूरी एक ठंडा ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और आपकी बॉडी क्या है, एक हॉट ऑब्जेक्ट है। क्लियर? अब मैंने आपको बताया था कि जो हीट है वो कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है, तो जो हीट है वो हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफर होती है। तो जब आप थर्मामीटर को लगाते हो तो क्या होता है, आपकी बॉडी है एक हॉट बॉडी, ठीक है, ये क्या करेगी, हीट को कहाँ से कहाँ ट्रांसफर करेगी, हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी मतलब टेम्परेचर, थर्मामीटर की तरफ। ठीक है, तो थर्मामीटर की जो मर्क्यूरी है फिर वो अपनी जगह से डिस्प्लेस होती है और ये बताती है आपको कि आपका कितना टेम्परेचर है, ठीक है। सो यहाँ से हमें आइडेंटिफाई हो जाता है कि हमारी बॉडी में किस तरह कितना टेम्परेचर है, ठीक है। तो भाई जो क्वांटिटी निकल के आई वो क्या होती है, टेम्परेचर। जैसे कि आपको बोला कि भाई आपका 100 डिग्री फ़ारेनहाइट जो है वो टेम्परेचर है, ठीक है। अब ये तो टेम्परेचर के बारे में बात होगी कि थर्मामीटर का हम यूज़ करते हैं। अब कई जगह क्या होता है कि सेंटीग्रेड वर्ड यूज़ किया जाता है, कहीं फ़ारेनहाइट यूज़ किया जाता है, कहीं केल्विन यूज़ किया जाता है। तो ये सब क्या है? वेल, ये सभी ना टेम्परेचर को मेजर करने की अलग-अलग यूनिट्स हैं। एसआई यूनिट जो होती है वो तो आपकी केल्विन होती है, लेकिन बाकी जो फ़ारेनहाइट है और सेल्सियस है इन सभी का भी हम इंडिया में यूज़ करते हैं। जनरली जो आपके पास थर्मामीटर होगा वो डिग्री सेल्सियस में ना होकर के फ़ारेनहाइट में होगा। क्लियर? जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगी आगे। चलिए, तो अभी अपन आ जाते हैं टेम्परेचर के ऊपर। तो टेम्परेचर क्या होता है? The measurement of the hotness और coldness of any object is known as the temperature. Okay, so कोई भी हाई टेम्परेचर या लो टेम्परेचर अब आप कैसे डिफाइन करोगे? तो एक वैल्यू फिक्स होती है, ठीक है। ऐसा टेम्परेचर जिसमें आपका, अपन क्या करते हैं कि पानी को एग्जाम्पल के तौर पर रखते हैं, ठीक है। तो वाटर को हम एक अपना एनालिसिस के लिए या फिर वाटर को अपन एक रेफरेंस मान करके चलते हैं। तो भाई जिस पानी पर या फिर जिस टेम्परेचर पे कोई चीज़ जलना शुरू हो जाए या फिर उबलना शुरू हो जाए पानी, ठीक है, तो उस टेम्परेचर को आप उसका बॉइलिंग टेम्परेचर कहते हो, कहते हो या फिर क्या कहते हो, हाईएस्ट टेम्परेचर, ठीक है। और जिस टेम्परेचर पे कोई चीज़ जमना शुरू हो जाए वो उसका क्या कहलाता है, वो उसका बिलो पॉइंट कहलाता है, लोएस्ट पॉइंट कहलाता है, या फिर क्या कह, कहते हैं उसको सही सही शब्दों में फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं, ठीक है। तो भाई बर्निंग पॉइंट क्या होता है, जिस पर कोई भी चीज़ जलना शुरू हो जाए तो वही उसका बर्निंग पॉइंट या हाईएस्ट पॉइंट होगा, ठीक है। सो ये सभी टेम्परेचर से रिलेटेड टर्म्स हैं जो कि आपको जानना बहुत जरूरी है। Temperature can be sensed by touching but we can not rely upon it, ठीक है। अब देखिए, मैंने आपको दो पानी के जार दिए जो कि गर्म थे, ठीक है। अब मैंने आपको बिना कुछ दिए हुए ये कहा कि आप बताओ कि दोनों में से कौन ज्यादा गर्म है, ठीक है। तो आपने दोनों कंटेनर्स को छुआ और आपने बता दिया कि भाई ए वाला ज़्यादा गर्म है, बी वाला ज़्यादा गर्म है। अब मैंने आपको बोला कि कितना गर्म है, तो आपको एक क्वांटिटी बतानी पड़ेगी ना। तो उस क्वांटिटी बताने के लिए आता है फिर टेम्परेचर का कॉन्सेप्ट या थर्मामीटर का कॉन्सेप्ट, ठीक है। ये जो थर्मामीटर होता है ये एक इस तरीके का डिवाइस होता है जो कि आपको एग्जैक्ट वैल्यू देता है टेम्परेचर की, ठीक है, कि किसी कंटेनर का कितना टेम्परेचर होगा। अब thermometer is a device used to measure the temperature of body. It can be used to measure the temperature of the body during fever, ठीक है। थर्मामीटर जो है वो हमारी ह्यूमन बॉडी के टेम्परेचर को तो मेजर करने के काम आता ही है, साथ में अगर जैसे हमें किसी और चीज़ का, किसी और ऑब्जेक्ट का, जैसे या फिर वाटर का या फिर किसी सॉल्यूशन का हमें टेम्परेचर मेजर करना है तो उसके लिए भी थर्मामीटर का यूज़ किया जाता है, लेकिन वो किसी और टाइप के थर्मामीटर होते हैं। ये जो थर्मामीटर जो कि हमारी बॉडी के लिए यूज़ किए जाते हैं, ये कौन से होते हैं? ये होते हैं क्लिनिकल थर्मामीटर, ठीक है। So it can be measured using the three different units. जैसा मैंने आपको बताया था कि थर्मामीटर जो है वो इन तीनों यूनिट्स में किसी में भी टेम्परेचर को मेजर करके हमें देता है। ये डिपेंड करता है कि थर्मामीटर किस यूनिट का बना हुआ है, ठीक है। जैसे पहली यूनिट होती है डिग्री सेल्सियस, क्या होती है टेम्परेचर को मेजर करने की? डिग्री सेल्सियस। तो डिग्री सेल्सियस को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ये कहलाती है डिग्री और सी का मतलब क्या होता है? सेल्सियस, ठीक है। तो टेम्परेचर को जैसे अपन हाइट को मेजर करने के लिए किसका यूज करते हैं, मीटर का, सेंटीमीटर का यूज करते हैं, या फिर वेट को मेजर करने के लिए किलोग्राम का यूज करते हैं। उसी तरीके से जितनी भी क्वांटिटीज होती है, जैसे टेम्परेचर है, ठीक है, या लाइट है, सबके लिए एक ना एक यूनिट है, ठीक है, ताकि हम क्या कर सके प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर डिफरेंस अगर अपने को समझ में आएगा तो हम उसकी अच्छी तरीके से स्टडी कर पाएंगे और जो भी ट्रीटमेंट अगर अपने को उस पर करना है तो हम कर पाएंगे, ठीक है। तो हर एक चीज को मेजर करने के लिए यूनिट बनाई गई है। तो जो टेम्परेचर की यूनिट है वो तीन तरीके की होती है। एक तो हो गई डिग्री सेल्सियस, जैसा मैंने आपको बताया, जिसको अपन डिग्री सेल्सियस इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसको रीड कैसे करोगे, डिग्री सेल्सियस, ठीक है। जैसे अगर कहीं लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है, ट्वेंटी, और ये जो पॉइंट बना ये हो गया डिग्री, ये हो जाएगा सेल्सियस, तो ये क्या पढ़ोगे आप इसको, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब आ जाते हैं बात फ़ारेनहाइट पर, ठीक है। तो फ़ारेनहाइट को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है? फ़ारेनहाइट को रिप्रेजेंट किया जाता है डिग्री फ़ारेनहाइट से, ठीक है। यहाँ पे डिग्री फ़ारेनहाइट लिखा हुआ है, और अगर इसको रीड करना है, जैसे 25 डिग्री ये लिखा हुआ है, तो इसको कैसे पढ़ोगे आप, 25 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। आई बात समझ? तो पहली यूनिट थी डिग्री सेल्सियस, दूसरी चीज थी फ़ारेनहाइट। अब आ जाते हैं केल्विन पे। तो केल्विन जो है उसको अपन के से रिप्रेजेंट करते हैं, इसमें डिग्री नहीं आएगा, याद रखिएगा, ओके। तो इट इज डिनोट, क्योंकि ये क्या होती है आपकी फिक्स्ड रहती है, ठीक है ना। सो अब ये कॉन्सेप्ट जो है वो थोड़ी और बड़ी क्लास में अपन समझेंगे, फिलहाल अपन ये समझ जाते हैं कि जो केल्विन है ना उसमें डिग्री हम यूज नहीं करेंगे, ओके। चलिए, so it is denoted as K, इसको पहली चीज तो के से डिनोट करते हैं, और जैसे अगर अपन को इसको पढ़ना है तो आप किस तरह से पढ़ोगे, हंड्रेड केल्विन, दैट्स इट, कोई डिग्री विग्री नहीं। लेकिन अगर केल्विन लिखा हुआ है और डिग्री नहीं है तो ये मत समझिए क्या कि ये टेम्परेचर नहीं बता रहा, ये टेम्परेचर बताता है लेकिन हम इसमें डिग्री नहीं लगाते, ठीक है, क्योंकि ये एब्सोल्यूट वैल्यू देता है। आई समझ में? तो अभी तक मैंने आपको क्या बता दिया, अभी तक मैंने आपको बता दिया कि टेम्परेचर क्या होता है, the measurement of hotness is known as temperature, ठीक है।
और दूसरी चीज हमने क्या देखी कि अगर टेम्परेचर को मेजर करना है तो हम किस डिवाइस का यूज करते हैं, थर्मामीटर का, ठीक है। कैसे करते हैं ये अपन आगे देखेंगे, ठीक है। थर्ड चीज, अब टेम्परेचर हमने, अ, समझ लिया, उसको मेजर कर लिया, और उसको मेजर किसमें करते हैं, जैसे हाइट को मेजर करने के लिए हम, अ, सेंटीमीटर मीटर का यूज़ करेंगे, फिट का यूज़ करेंगे, ठीक है। ले-, और अगर वेट को करना है तो किलोग्राम ग्राम का यूज़ करेंगे। तो भाई ये जो अपना हीट टेम्परेचर है उसको कैसे मेजर करेंगे, तो हमने आपको बताया कि जो टेम्परेचर है उसको आप तीन यूनिट से रिप्रेजेंट कर सकते हो या मेजर कर सकते हो। कौन कौन सी, डिग्री सेल्सियस, डिग्री फ़ारेनहाइट और केल्विन, ठीक है। अब कहीं पर भी अगर लिखा हुआ है फॉर एग्जाम्पल थ्री थर्टी, ठीक है, थर्टी, और ये इस तरह से बना हुआ है, तो आप क्या पढ़ोगे इसको, थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड। अगर ये लिखा हुआ है थर्टी डिग्री और यहाँ पर लिखा हुआ है फ़ारेनहाइट, तो आप क्या पढ़ोगे इसको, थर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट। अगर ये लिखा हुआ है थर्टी के, तो आप क्या बोलोगे, थर्टी केल्विन, ठीक है। समझ में आई बात, किस तरह से रीड करते हैं। चलिए, तो ये जो स्केल है ये अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से अलग-अलग कंट्री में क-, किसी भी टेम्परेचर की यूनिट ली जा सकती है, ठीक है। हम इंडिया में जनरली फ़ारेनहाइट और सेल्सियस पर बात करते हैं, ठीक है, ओके। सो अब इनको निकाला किसने, ये जो डिग्री आई है, सेल्सियस आया, ये कहाँ से आया? तो भाई ये जो, अ, एंड्रस सेल्सियस थे, जो कि, अ, twenty seventh of November seventeen zero one में इनका जन्म हुआ था, इन्होंने ये डिस्कवर किया था। Anders Celsius was born in Sweden. He studies as the Uppsala University where his father was a professor, ठीक है। Anders himself soon become a professor of the astronomy in seventeen thirty, also the, uh, also at Uppsala. जो, uh, एंड्रस थे वो काफ़ी पढ़ने में होशियार थे। सेल्सियस जो वर्ड आया वो इन्हीं के देन है। कैसे आया चलो उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। वेल, ये, अ, स्वीडन में रहने वाले थे, इनके फादर भी स्वीडन में ही रहते थे और वहाँ पर यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। कुछ टाइम बाद सेवनटीन थर्टी में ये भी पढ़ लिख करके वहाँ के प्रोफेसर बन गए। अब वो उन्होंने अपनी डेथ तक वही वहीं रहे। उन्होंने बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस किए, कहाँ पर, वहाँ पर रह करके, अ, जर्मनी, इटली, फ्रांस, बहुत सारी जगह पर वो गए। उन्होंने कई तरीके के क्या किए, इन्वेंशंस किए। अब उन्होंने बात, अ, जो उनका सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल था वो था सेवनटीन सेवेंटी टू में ही propose the Celsius temperature scale, ठीक है। और, अ, इन्होंने ही क्या किया, टेम्परेचर के लिए सेल्सियस स्केल बनाया, ठीक है। तो जो सेल्सियस का कॉन्सेप्ट आया वो किसकी मदद से आया, एंडर्स सेल्सियस की मदद से, ठीक है। ये प्रोफेसर थे जिन्होंने सेल्सियस का स्केल तैयार करके दिया, ठीक है। अब ये सेल्सियस के स्केल की बात अगर आ ही गई है तो मैं बता देती हूँ कि जैसे अगर अपन थर्मामीटर की ही बात करें, अगर वो सेल्सियस में है तो जो उसका सबसे लोएस्ट टेम्परेचर होगा वो जीरो डिग्री होगा और जो हाईएस्ट होगा वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होगा, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस को आप फ्रीजिंग पॉइंट कह सकते हो। ये सब हम किसको बेस मान के पढ़ते हैं, वाटर को, ठीक है। वो पॉइंट जिसमें आपका पानी जो है वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, फ्रीज हो जाए, उसको हम फ्रीजिंग पॉइंट कहेंगे और वो हो जाएगा lowest temperature, that is zero degree Celsius.
और वो पॉइंट जहां पर पानी बॉयल होना शुरू हो जाए वो होता है 100 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, जिसको अपन क्या कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। अब इन्होंने स्केल कैसे तैयार किया तो ये भी बता देती हूँ। ये, आ, वन वन डिग्री सेल्सियस का, एक एक डिग्री सेल्सियस का यहाँ पे डिफरेंस होकर के 100 तक का स्केल बना हुआ है। 0 से लेकर के 1 2 3 4 5 6 7 8 100 तक, ठीक है, इस तरह से ये स्केल होगा। हर एक जो स्केल है वो कितने को रिप्रेजेंट कर रहा है, 1 डिग्री सेल्सियस को। क्लियर हुआ? चलिए, तो भाई ये अलग-अलग जगह अलग-अलग तरीके से जो थर्मामीटर्स हैं वो डिजाइन होते हैं। इन्होंने तो फिलहाल आपको सेल्सियस का कॉन्सेप्ट दिया, जिस सेल्सियस के कॉन्सेप्ट से हमने थर्मामीटर को बनाया। ओके, अब, अ, ये जो फ़ारेनहाइट थे, डैनियल, अ, गैब्रियल फ़ारेनहाइट, इन्होंने फ़ारेनहाइट स्केल का कॉन्सेप्ट दिया। और ये जो लॉर्ड केल्विन है, आप देख सकते हैं, उनकी मदद से हमें केल्विन का, अ, क्या मिला, स्केल मिला, ठीक है। केल्विन जो कि एब्सोल्यूट वैल्यू होती है, उसी को रिफर करके हम बाकी के टेम्परेचर को निकालते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये तो हो गई इनकी यूनिट्स की बात और इनको किसने डिस्कवर किया। Well, it can also be used to measure the well, अब वापस आ जाते हैं अपन थर्मामीटर पर। So thermometer is also used to measure the atmospheric temperature and temperature during the chemical reaction, ठीक है। अब बॉडी टेम्परेचर के लिए तो आप थर्मामीटर का यूज करते ही हो, इसके साथ साथ एटमॉस्फेयर में क्या टेम्परेचर है, ठीक है, क्योंकि आपने देखा होगा कि गर्मियों के टाइम पर जनरली पेपर में आता है कि भाई, अ, इतना ज़्यादा टेम्परेचर हो गया, 45 डिग्री टेम्परेचर हो रहा है, 40 डिग्री हो रहा है, इतना ज़्यादा, ठीक है। सो वेल, इतना टेम्परेचर बढ़ रहा है तो ये कैसे, अ, बताते होंगे, एटमॉस्फेयर टेम्परेचर को ही कैलकुलेट करके बताते हैं। तो इसका मतलब कहाँ, वहाँ पर भी क्या यूज़ हो रहा होगा, थर्मामीटर। लेकिन कैसा थर्मामीटर, जो कि एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर को मेजर करे। अब केमिकल रिएक्शंस होती हैं, बहुत सारे केमिकल एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, तो वहाँ पर भी टेम्परेचर को मेजर करना होता है। तो वहाँ हम नॉर्मल थर्मामीटर को यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी बॉडी टेम्परेचर और किसी, अ, केमिकल का या एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर में बहुत फ़र्क होता है। केमिकल का टेम्परेचर हाईएस्ट हो सकता है, तो हमारे लिए जो टेम्प-, अ, थर्मामीटर बना होता है वो उतनी ही लिमिट का बना होता है जितना हमारी बॉडी का टेम्परेचर मैक्सिमम जा सकता है, ठीक है। सो वेल, थर्मामीटर में होता क्या है, तो it consist of a long narrow glass tube appearing as a continuous silver line because it is filled with the mercury. Readily expands and contract at the, uh, slight change in temperature and a bubble at one end. Well, uh, thermometer तो आपने सबने ही देखा होगा आपके घर में। आप देखिएगा कि एक ग्लास का इस तरीके का ट्यूब होता है जिसके बीच में मर्क्यूरी, अ, एक, अ, स्केल बना होता है, उसमें मर्क्यूरी भरी हुई होती है और एक थ्रेड टाइप का स्ट्रक्चर आपको दि-, दिखता है। मर्क्यूरी जो है वो बबल के फॉर्म में होती है जो धीरे-धीरे टेम्परेचर बढ़ने के साथ में एक्सपांड होती जाती है और जितना ज़्यादा टेम्परेचर होता जाएगा उतनी एक्सपांड होकर के बताती है आपके बॉडी के टेम्परेचर को, ठीक है। सो।
वेल, uh, ये तो आपको टेम्परेचर के बारे में पता चल गया कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर कितना होना चाहिए। तो वेल, अगर अपन 99.1 फ़ारेनहाइट की बात करें तो वो नॉर्मल है। अगर 99 से थोड़ा ऊपर जाते हैं या 99 98 तक है तो वो नॉर्मल है। अगर आप 100 की लाइन को क्रॉस कर रहे हैं तो इसका मतलब आपकी बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा कहलाएगा, ठीक है। अब किस टेम्परेचर पर, ठीक है, अगर मैं ये बात करूं कि किस टेम्परेचर पर हमारे जो हाथ के टिश्यूज़ हैं वो जल सकते हैं। मान लीजिए कि मैं केमिकल रिएक्शन कुछ कर रही हूं और उसका आ, जो पॉट है उसको जस्ट मैंने टच किया तो मेरा हाथ जो है वो हल्का सा जल गया, तो कितना टेम्परेचर रहा होगा। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा एक नॉलेज के लिए ही बता देती हूँ कि किस टेम्परेचर पर जो ह्यूमन बॉडी है, ठीक है, वो जल सकती है। तो सो अगर मैं यहाँ लिखूँ at what temperature human tissues लिखना चाहिए वैसे, टिश्यूज बर्न, ठीक है। तो अगर अपन देखें, सो, अगर अपन डिग्री सेल्सियस में देखें तो 54 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 55 डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर है, तो अगर आप किसी वेसल को छूते हैं या ऐसे कंटेनर को छूते हैं जिसका टेम्परेचर इतना है तो आपके हाथ में आपको जलन या फिर आपका हाथ जल सकता है, ठीक है। ये तो सेल्सियस की बात हो गई। अगर फ़ारेनहाइट की बात करें तो लगभग 130 डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर पर आपका हाथ बर्न हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आपको केल्विन में वैल्यू देखनी है तो केल्विन के लिए क्या करते हैं अपन, डिग्री सेंटीग्रेड का यूज करते हैं। वेल, जो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है अपन उसको 273.15 केल्विन कह सकते हैं। तो अगर मुझे जैसे 54 सेंटीग्रेड को केल्विन में लिखना है तो मैं किस तरह से लिख सकती हूँ, ये हो जाएगा टू सेवन, मतलब इसमें जस्ट आपको प्लस करते जाना है फिर, ठीक है। तो हो जाएगा 273.15 केल्विन। हम क्या कर रहे हैं, हम अगर 54 डिग्री सेल्सियस को किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, केल्विन में, ठीक है। तो 273.15 प्लस क्या कर दीजिए आप यहाँ पर 54 जैसे करना है या 55 करना है फॉर एग्जांपल, तो अपन यहाँ 55 लिख लेते हैं, ठीक है। ये कितना हो जाएगा 15, ठीक है, ये हो जाएगा आपका 328.15 केल्विन, ठीक है। तो ये वो टेम्परेचर्स हैं जिस पर आपके टिश्यूज जो है वो बर्न हो सकते हैं, ठीक है। तो एक जानकारी तो ये हो गई। अब दूसरी जानकारी आप ये देखिए कि आप जब बहुत ज्यादा गर्म चीज को छूते हैं, वेरी हॉट, ठीक है, तो क्या होता है, आपका जो स्किन है, स्किन जो है वो बर्न हो जाती है, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है? वेल, ठीक है, मान लीजिए कि मेरा हाथ है, ठीक है, मैंने उसको एक गर्म चीज को पकड़ लिया तो वो जल जाएगा। तो ये जलता क्यों है?
क्योंकि इस टाइम पे क्या होता है कि जो हीट एक्सचेंज है ना वो बल्क में हो जाता है, ठीक है। बल्क में जब हीट एक्सचेंज होगी, ठीक है, अब हॉट बॉडी थी बहुत और आपकी हाथ कैसा था, थोड़ा कोल्ड बॉडी था, तो जैसे आपने हॉट बॉडी पे किया तो एकदम से हाई एनर्जी जो है वो आपके हाथ तक जाएगी। अब एनर्जी किस फॉर्म में, हीट के फॉर्म में, तो इसलिए जो आपके टिश्यूज हैं वो जल जाते हैं, ठीक है। अब आप इसको कैसे समझ सकते हैं, तो इसको समझिए कि मान लीजिए आप एक पाइप के सामने खड़े हैं जिससे पानी आ रहा है, तो आप नॉर्मल खड़े हुए हैं जब तक प्रेशर बहुत तेज नहीं हुआ। अब अचानक से इतना तेज पानी आया कि आप गिर गए, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, वहां से पानी की जो एनर्जी थी वो बहुत ज्यादा हुई तो आप गिर गए, ठीक है। उसी तरीके से जब आप हीट की बात करते हो तो जब धीरे धीरे हीट आती है तो आप नहीं जलते, लेकिन एकदम से जब इतना हीट आता है तो एनर्जी क्योंकि बहुत ज्यादा है इसलिए आपका हाथ जो है वो जल जाता है। इसी तरीके से अगर, अगर आप बहुत ही ठंडी चीज को छुएंगे तो भी आपका हाथ जो है वो बर्न हो सकता है। तो अभी फिलहाल अपन गर्म की बात कर रहे हैं, तो वेरी हॉट से आपकी स्किन क्यों बर्न होती है, क्योंकि दोनों ही मीडियम जो है, जो दोनों ही बॉडी है उनमें टेम्परेचर डिफरेंस क्योंकि बहुत ज्यादा है और ज्यादा एनर्जी बल्क में एक साथ हमारे हाथ पर पहुंचती है, इसी कारण हमारा हाथ जो है वो जल जाता है। क्लियर हुई बात? पानी के पाइप से उसको याद रखिएगा, अगर बहुत प्रेशर में एकदम से पानी आएगा तो ऑब्वियस सी बात है हम गिर जाएंगे, ठीक है। ज्यादा एनर्जी आने पर हमारी बॉडी उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाती। इसी तरीके से एनर्जी का और फॉर्म आप खाने को समझ सकते हैं। जब आप खाना खाते हैं, नॉर्मल खाते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपने एक्सेस खा लिया तो आप वॉमिट कर देंगे, या, या अगर आप बिल्कुल नहीं खा पाएंगे तो आप चल नहीं पाएंगे। तो ये सभी एनर्जी के कारण होता है, जलना, ठीक है, या फिर हमारा वॉमिट होना या अपना गिरना, ये सब एनर्जी जो कि अलग-अलग फॉर्म में हमें आती है और हम या तो हमारी बॉडी उसको एक्सेप्ट करती है या फिर उसका कोई कॉज हमें देखने को मिलता है। तो वेल, ये तो जनरल जानकारी के लिए मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे आज के इस वीडियो लेक्चर में मैंने आपको टेम्परेचर का कॉन्सेप्ट समझाया। एक बार शॉर्ट में रिकैप कर देती हूँ कि मैंने आपको क्या-क्या बताया है। वेल, मैंने आपको बताया कि जो टेम्परेचर है वो क्या होता है। Temperature is the measurement of hotness और कोल्डनेस ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, याद रखिएगा, मेजरमेंट ऑफ, uh, हॉटनेस और कोल्डनेस और coldness of the object. Temperature जो है, ठीक है, उसको अगर मेजर करना है तो हम थर्मामीटर का यूज करते हैं। इसकी जो यूनिट्स हैं वो तीन तरीके की हो सकती हैं, degree Celsius, Fahrenheit and Kelvin, right. चलिए, अब ये जो केल्विन है उसको डिग्री में नहीं लिख-, लिखते हैं, ये एक एब्सोल्यूट वैल्यू होती है इसलिए, ठीक है। अब उसके बाद मैंने आपको बताया कि जो डिग्रीज या फिर केल्विन है या फिर ये जो फ़ारेनहाइट है किसने दिया, तो ये जो तीन तरीके के प्रोफेसर्स थे, एंडर्स सेल्सियस और फिर दूसरा नाम बताया मैंने Daniel Gabriel Fahrenheit and Lord Kelvin, इन्होंने ये टेम्परेचर के स्केल्स बना करके आपको दिए थे जिससे कि ये तीनों यूनिट्स निकल करके आई, ठीक है। इसके बाद हमने बताया कि जो टेम्परेचर को मेजर करने के लिए हम दो तरीके के या अलग-अलग तरीके के थर्मामीटर्स का यूज कर सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि सिर्फ एक तरीके का थर्मामीटर हो, हो सकता है किसमें किसी में फ़ारेनहाइट में वैल्यू लिखी हो और किसी में सेल्सियस में वैल्यू लिखी हो, ठीक है। बॉडी के टेम्परेचर को मेजर करने के लिए थर्मामीटर अलग होता है एटमॉस्फेयर के या किसी केमिकल रिएक्शन के टेम्परेचर को मेजर करने के लिए जो चीज़ होती है, जो थर्मामीटर्स होते हैं वो अलग तरीके से होते हैं। और मैंने आपको और जानकारी बढ़ाने के लिए ये बताया कि किस किस टेम्परेचर पर हमारे जो टिश्यूज़ हैं वो जल सकते हैं। तो अगर सेंटीग्रेड की बात करें तो 55 सेंटीग्रेड पर हमारा हाथ जल सकता है, 130 डिग्री फ़ारेनहाइट पर, या फिर आप कह लो तो 328.15 केल्विन पर आपका जो हाथ है वो जल जाएगा। जलता क्यों है? तो मैंने बताया कि अचानक से किसी सरफेस पर बल्क में क्योंकि एनर्जी ट्रांसफर होती है, बल्क में हीट आ जाती है, इसकी वजह से जो हमारे हाथ के टिश्यूज हैं वो जल जाते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ से तो कॉन्सेप्ट क्लियर होता है टेम्परेचर का। तो ये जो मेजरमेंट वर्ड है, ठीक है, मतलब मेजर करना, तो हम मेजरमेंट किससे करते हैं? वेल, हम यूज करते हैं थर्मामीटर का। वेल, थर्मामीटर का नाम थोड़ा ध्यान से देखिए, क्या बोला है? थर्मोमीटर। थर्मो का मतलब होता है समथिंग रिलेटेड टू हीट और something related to temperature. Meter का मतलब होता है एक ऐसा डिवाइस जो कि किसी भी चीज को मेजर करके बताए। जैसे आपने अपने घर के बाहर इलेक्ट्रिसिटी मीटर देखे होंगे, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो बताते हैं कि आपके घर में कितना यूनिट करंट फ्लो कर रहा है, कितना यूनिट आपने यूज़ कर लिया। उसी तरीके से थर्मोमीटर का काम क्या होता है, थर्मामीटर एक डिवाइस होता है, एक इक्विपमेंट होता है जो कि हमारे बॉडी के टेम्परेचर को बताता है। ठीक है, वेल, क्या है कि थर्मामीटर जो है ना वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। अब ये क्यों होते हैं ये मैं आपको बताती हूँ जस्ट थोड़ी ही देर में। उससे पहले मैं आपको कुछ टाइप्स बता देती हूँ कि जो थर्मामीटर है उसका कितने तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो थर्मामीटर जैसा मैंने आपको बताया कि थर्मामीटर जिसकी मदद से हम टेम्परेचर को मेजर करते हैं, तो वेल जो थर्मामीटर है वो आप अकॉर्डिंग टू एप्लीकेशन चार तरीके के हो सकते हैं। पहला clinical, digital, laboratory and maximum minimum. ठीक है, तो वेल अगर मुझे मेरे बॉडी टेम्परेचर को चेक करना है तो मैं क्लिनिकल थर्मामीटर का यूज़ करती हूँ। क्लिनिकल थर्मामीटर का ही क्यों यूज़ किया जाता है, तो वेल देखिए यहाँ पे अगर आप डायग्राम को ध्यान से देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि इस थर्मामीटर की जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक है, वो है 35 से लेकर के 42 डिग्री सेल्सियस तक। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक है, 35 से लेकर के 42 डिग्री सेल्सियस तक। अब ये 35 ही क्यों है? वेल, हमारा जो ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर होता है नॉर्मल वो होता है 37 डिग्री सेल्सियस। नॉर्मल अगर मैं बॉडी टेम्परेचर की बात करूं तो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो है वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। और अगर अपन मैक्सिमम बॉडी टेम्परेचर की बात करें, ठीक है, तो मैक्सिमम बॉडी टेम्परेचर जो है वो होता है 40 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो इसीलिए जो क्लिनिकल थर्मामीटर होते हैं जिनका यूज़ हम हमारे टेम्परेचर को मेजर करने के लिए करते हैं, उनकी रेंज 35 से लेकर के 42 डिग्री सेल्सियस होती है। अब आप ये सोचेंगे कि यहाँ तो आपने बोला कि 37 is normal temperature of human body, then आप 35 से क्यों स्टार्ट कर रहे हैं? वेल, देखिए, किसी भी पैरामीटर को अगर आपको मेजर करना है तो ऊपर नीचे थोड़ी बहुत वैल्यू होती है। ठीक है, अगर मैं एग्जैक्ट 37 डिग्री का अगर स्केल को बना दूंगी तो क्या होगा, आप ये देखेंगे कि कभी-कभी हमारा जो बॉडी टेम्परेचर है वो इस 37 से कम आ सकता है। तो भाई सेफ्टी के लिए कि हाँ भाई हर बॉडी का, हर ह्यूमन का अलग-अलग टेम्परेचर हो सकता है, हम उसका स्केल जो है वो 35 से लेते हैं। ठीक है, कि अगर थोड़ा बहुत नीचे भी हुआ तो हमारे पास उसको मेजर करने का एक स्केल हो। ठीक है, तो देखिए इस चीज़ को चेक करने के लिए कि क्या सभी का 37 है या सबका इससे ऊपर या नीचे होता है, आप क्या करें, थोड़े बहुत जो आपके फ्रेंड्स हैं सब मिलकर के एक थर्मामीटर का यूज़ करें, अपना अपना आप बॉडी टेम्परेचर चेक करिए। आप क्या पाएंगे, आप ये देखेंगे कि आपके शरीर का जो बॉडी टेम्परेचर है, ठीक है, वो कैसा होगा, या तो 37 होगा या 36.9 होगा, किसी का 36.8, किसी का क्या हो सकता है, किसी का 35 के अकॉर्डिंग भी हो सकता है। ठीक है, 35 वैसे नहीं होगा, लेकिन हमारी जो बॉडी टेम्परेचर है ना वो 37 से 36 के बीच में कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं वेरी करेगा। क्लियर। उसी तरीके से मैक्सिमम टेम्परेचर जो है 40 डिग्री सेल्सियस तो हाईएस्ट टेम्परेचर होता है, मतलब अगर किसी को 40 डिग्री सेल्सियस फीवर है, इसका मतलब उसको हाई फीवर है और उसे तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ेगा। तो जैसा अपन ने हमारे नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर के केस में स्केल को थोड़ा सा आगे बढ़ा करके बनाया, उसी तरीके से जो आपका हाई टेम्परेचर है जो कि आपका नॉर्मली 40 डिग्री सेल्सियस होता है, उसे भी हम थोड़ी और रीडिंग के लिए, ताकि हमें प्रॉपर रीडिंग मिल सके, हम इसे 42 डिग्री सेल्सियस तक बनाते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये तो बात हो गई हमारी रेंज की। अब उसके बाद आपको यहाँ पे सेल्सियस लिखा हुआ दिखा है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि जो टेम्परेचर है उसकी यूनिट क्या-क्या होती है। टेम्परेचर की यूनिट जो है वो सेल्सियस, केल्विन और फ़ारेनहाइट होता है। हमारे इंडिया में हम सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का यूज़ करते हैं, क्लियर हुआ आपको। लेकिन फ़ारेनहाइट भी थोड़े दिनों पहले तक यूज़ किया जाता था, मतलब थोड़े हमारे पुराने टाइम पर हम फ़ारेनहाइट का यूज़ करते थे, लेकिन अब जो आपको टेम्परेचर मेजरिंग डिवाइसेस दिखेंगे उन सभी में सेल्सियस लिखा रहता है। कोई कंफ्यूजन ना हो कि किसी को फ़ारेनहाइट में और किसी को सेल्सियस में वैल्यू मिल रही है, इसलिए ज़्यादातर सेल्सियस में ही हम टेम्परेचर को मेजर करते हैं। फ़ारेनहाइट में करना है तो उसके लिए मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि किस तरह से हम फ़ारेनहाइट में चीज़ों को मेजर करेंगे। तो अगर मैं फ़ारेनहाइट में अगर मेरे बॉडी टेम्परेचर की बात करूँ तो हमारा ये जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ होगी, 98 डिग्री से 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक। ठीक है, केल्विन में अगर मेजर करना है तो मैंने आपको बताया ही है कि केल्विन में अगर आप किसी चीज़ को मेजर करते हो तो आपको सिर्फ क्या करना पड़ेगा, जैसे आपकी वैल्यू सेल्सियस में है तो आपको क्या करना होगा केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए प्लस टू सेवेंटी थ्री को ऐड करना पड़ेगा, तो आपको जो भी टेम्परेचर है वो आपको केल्विन में मिल जाएगा। क्लियर है? तो भाई ये जो आप आ, समझ चुके होंगे कि किस तरह से हमारा जो थर्मामीटर है वो डिज़ाइन होता है, ठीक है। सो क्लिनिकल थर्मामीटर जो कि हमारे बॉडी टेम्परेचर के लिए यूज़ किया जाता है और इसकी जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक होती है, इसकी रेंज अगर सेल्सियस में बात की जाए तो इसकी रेंज होती है 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस। अगर हम फ़ारेनहाइट स्केल की बात करते हैं तो उसकी जो रेंज होती है वो 92 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर के 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होती है। क्लियर? चलिए, सो अब यहाँ तो हमने ये सीख लिया कि भाई हमारा जो थर्मामीटर है उसकी रेंज क्या होती है, ठीक। अब वो जो भी ये सोच रहा है कि इसको रीड कैसे किया जाता है, ठीक है। सो वेल चलिए देखते हैं कि थर्मामीटर को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो, थर्मामीटर को जैसा मैंने आपको बताया बॉडी टेम्परेचर को यूज़ करने के लिए या बॉडी टेम्परेचर को मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो उसको यूज़ करने का बहुत ही आसान तरीका है। पहले तो इसके बारे में आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि आपका थर्मामीटर सेल्सियस स्केल का है या फिर फ़ारेनहाइट। अब आप ये देखोगे कि एक ये जो थर्मामीटर है उसमें सामने की तरफ कुछ ऐसा सिल्वर कलर का आपको दिखेगा। ये जो सिल्वर बल्ब होता है वो कहलाता है किंक, जिसके अंदर होती है मर्क्यूरी। अब मर्क्यूरी का ही यूज़ क्यों किया जाता है? वेल, मर्क्यूरी का ऐसा नेचर होता है कि जब भी वो हीट उसके ऊपर पड़े या टेम्परेचर उसके आसपास का इंक्रीज होता है तो क्या करती है मर्क्यूरी, अपने आप को एक्सपांड कर लेती है। मान लीजिए इस फॉर्म में है तो धीरे धीरे वो एक्सपांड होना शुरू हो जाएगी। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक थ्रेड जैसा आपको स्ट्रक्चर दिखेगा, वो थ्रेड क्या होता है, एक पतली सी लाइन होती है, ठीक है, जिसके ऊपर आपको डार्क लाइन दिखना जब शुरू हो जाए, जिसका मतलब क्या है कि आपका जो मर्क्यूरी है वो अपनी जगह से एक्सपांड होना शुरू हो चुकी है। क्लियर? चलिए, तो इतना मैंने आपको बताया कि जो आपका थर्मामीटर है उसमें एक स्केल होता है जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया। स्केल सेल्सियस में हो सकता है या फ़ारेनहाइट में, लेकिन इंडिया की बात करें तो जनरली आपको सेल्सियस में मिलेगा। इसके सामने एक बल्ब होता है जिसको अपन किंक कहते हैं। इस बल्ब में क्या होता है, इस बल्ब में होता है मर्क्यूरी, ठीक है। बल्ब में मर्क्यूरी एक्चुअल में भरा हुआ नहीं होता, बस ये किंक का क्या काम होता है, उस मर्क्यूरी को थोड़ी देर के लिए अपनी जगह पर होल्ड करके रखना, ठीक है। चलिए, सो ये तो हो गया आपके इसके बारे में जानकारी कि भाई थर्मामीटर एक्चुअल में क्या होता है, ठीक। अब अपन इसको मेजर कैसे करते हैं। सो, अगर आपको थर्मामीटर का यूज़ करना है तो कुछ पॉइंट्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे सबसे पहले तो हमें थर्मामीटर को साफ करना पड़ेगा ताकि अगर उसमें कोई भी जर्म्स हैं हमारे एटमॉस्फेयर से या आसपास से तो वो साफ हो सकें, ठीक है। तो हम अगर आप घर में यूज़ कर रहे हैं तो उसको बस हल्का सा साफ पानी से धो लीजिए, ठीक है। अगर अपन हॉस्पिटल थर्मामीटर की बात करें तो उन्हें एक प्रॉपर सॉल्यूशन में उसको डालना पड़ता है ताकि जो भी जर्म्स हैं, जो भी बैक्टीरियाज हैं, उस थर्मामीटर से हट जाएं। ठीक है, अब देखिए थर्मामीटर को यूज़ करने से पहले उसको हम क्या करते हैं, उसे जर्क देते हैं। जर्क क्यों देते हैं? मान लीजिए कि हॉस्पिटल में थर्मामीटर रखा हुआ है, हॉस्पिटल में तो बहुत सारे पेशेंट्स आते रहते हैं कंटिन्यूसली, सबका फीवर डॉक्टर एक ही थर्मामीटर से जनरली यूज़ करते हैं, तो एक ही थर्मामीटर का यूज़ करके टेम्परेचर लेते हैं। वेल, मान लीजिए एक पेशेंट आया, उसका टेम्परेचर लिया, डॉक्टर ने उसे प्रॉपर, ताकि वो डिसइंफेक्ट हो सके, एक सॉल्यूशन में डाला और आपका जो पेशेंट था वो चला गया। अब दूसरा आया, अब लेकिन जो थर्मामीटर का जो मर्क्यूरी है ना, वो टेम्परेचर जैसे ही अपन मेजर करते हैं तो वो जल्दी से फैल जाती है, लेकिन उसको वापस जाने में ना थोड़ा टाइम लगता है, वो अपने आप नहीं जा पाती, तो हमें उसमें फोर्स लगाना पड़ता है। अपन जब इस तरह से झटका देते हैं, इस तरह से जर्क देते हैं, तो वो अपनी पोजीशन पर वापस आ जाती है। ठीक है, तो वही जब दूसरा पेशेंट आएगा तो डॉक्टर सबसे पहले क्या करते हैं, इस तरह से जर्क देते हैं ताकि जो मर्क्यूरी है वो आपके नॉर्मल टेम्परेचर से 35 डिग्री सेल्सियस पर आकर के रुक जाए। ठीक है, जब वहाँ पर या नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ा नीचे आ जाती है, उसके बाद हम चेक करते हैं। ठीक है, उसके बाद चेक करेंगे तो आपको सही टेम्परेचर मिलेगा। अगर आपने ज़्यादा टेम्परेचर के साथ यूज़ कर लिया तो भाई वो टेम्परेचर जो कि ऑलरेडी मर्क्यूरी मैंने मेजर किया हुआ है प्लस उसकी बॉडी का टेम्परेचर ऐड होकर के कुछ अलग ही वैल्यू दे देगा। इसीलिए ज़रूरी है कि जब भी थर्मामीटर को यूज़ करें तो उसको जर्क दें ताकि वो 37 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ जाए, मतलब नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से नीचे आ जाए, देन फिर जो वैल्यू देगा ना वो सही वैल्यू होगी। क्लियर है? चलिए, सो अब आपको क्या करना होता है, इसके बाद हम जो हमारा थर्मामीटर है उसके सामने जो किंक या बल्ब लगा होता है, ठीक है, उसको हमारी टंग के नीचे रखते हैं। ठीक है, टंग के नीचे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो हीट होती है ना वो हमारी टंग के नीचे हमें महसूस होती है या अंडर आर्म्स में होती है। तो जनरली सही सही टेम्परेचर मेजर करने के लिए हम मुंह के अंदर, हमारे माउथ के अंदर टंग के नीचे की तरफ इसे प्लेस करते हैं। अब वेट कितनी देर करना है आपको, लगभग आपको एक मिनट के लिए वेट करना पड़ता है। क्लियर? अब एक मिनट के बाद जब आप थर्मामीटर को हटाएंगे तो आपको उसमें रीडिंग दिखेगी। कैसे दिखेगी? मर्क्यूरी जो है वो अपनी प्लेस से डिस्प्लेस कितना हो जाएगी, जितना भी आपका बॉडी का टेम्परेचर है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके बॉडी का जो टेम्परेचर है वो 39 आ रहा है तो वो 39 तक, ठीक है, किस तरह से, मान लीजिए कि ये डायग्राम है, तो अगर मैं टेम्परेचर की बात करूं और मान लीजिए कि टेम्परेचर कितना आता है 39, तो ये धीरे धीरे इस तरह से बढ़ के ये जो थ्रेड है आपको कहाँ तक डार्क दिखाई देगा, 39 तक। तो आप समझ जाएंगे कि बॉडी का टेम्परेचर कितना है, 39 डिग्री सेल्सियस है। और इसका मतलब कि किसकी सामने वाले व्यक्ति को, सामने वाले जो भी पेशेंट है उसे बुखार है, उसे फीवर है। ये चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। क्लियर है? सो, ये चीज़ क्लियर हुई कि आप जैसे ही थ्रेड अपना आगे की तरफ बढ़ेगा तो आपका जो बॉडी का टेम्परेचर है वहाँ से वो मेजर हो जाएगा। कैसे समझ में आएगा? वो जो थ्रेड है उसमें आपको एक डार्क सी लाइन दिखना शुरू हो जाएगी। क्लियर? सो अब आपने तो ये थ्रेड देख लिया, लेकिन अब मैंने आपको बताया कि यहाँ तो हमने डायरेक्ट डायग्राम में आपको समझा दिया कि किस तरह से आप रीडिंग लेंगे। अब आपका थर्मामीटर आपके हाथ में है, अब रीडिंग किस तरह से लेनी चाहिए? क्या रीडिंग ऐसे लेना चाहिए? नहीं। क्या रीडिंग ऐसे लेना चाहिए? तो सही तरीका जो है रीडिंग लेने का वो है ये, आपकी आँखों के जस्ट सामने की तरफ आपका थर्मामीटर होना चाहिए, ठीक है। अगर आप नीचे की तरफ रखोगे या ऊपर की तरफ रखोगे तो ना आपको स्केल जो है वो प्रॉपर नहीं दिखेगा, ना ही जो थ्रेड है जो मर्क्यूरी जिसमें चल के आ रही थी उस पॉइंट तक, वो पॉइंट भी आपको सही तरीके से नहीं दिखेगा, ठीक है। तो थर्मामीटर को जब भी आप होल्ड करें तो इस तरह से करें। अब दूसरी चीज़ कि क्या थर्मामीटर को हम किसी भी साइड से पकड़ सकते हैं? तो जी बिल्कुल भी नहीं। क्या है, एक साइड पे लगा हुआ है उसका किंक बल्ब लगा हुआ है, दूसरी साइड में आप देखेंगे कि एक छोटा सा सर्कुलर टाइप का जिससे जो कि ओपन हो जाए ऐसा एक ग्लास का कैप लगा होता है। तो आपको हमेशा कैसे लेना है, आपको हमेशा थर्मामीटर को कैप की तरफ से पकड़ना है। किसकी तरफ से? जहां पर कैप हो, जहां बल्ब या किंक लगा होता है वहां से अगर आप थर्मामीटर को टच कर लोगे तो क्या होगा, अगर आपने वहां से थर्मामीटर को टच कर लिया तो आपके इस फिंगर्स का जो टेम्परेचर है ना वो भी वो थर्मामीटर मेजर करने लगेगा, ठीक है। तो ऑलरेडी टंग का तो वो ले ही चुका है, अब आपने और टेम्परेचर दे दिया तो क्या होगा, और मर्क्यूरी आगे हो जाएगी, तो आप तो घबरा ही जाएंगे कि यार मेरा तो मैक्सिमम टेम्परेचर से भी ज़्यादा हो रहा है। इसीलिए जब भी थर्मामीटर को होल्ड करें तो इस पोजीशन में होल्ड करें। दूसरी चीज़, आप आ, उसको किस तरह से किस साइड से होल्ड करेंगे, तो आप उसको हमेशा उसके कैप की साइड से होल्ड करके कुछ इस तरह से जो भी रीडिंग है उसे मेजर करेंगे। क्लियर? तो भाई ये तो हमारा हो गया क्लिनिकल थर्मामीटर। एक चीज और आपको ध्यान में रखनी है कि भाई आप जब भी जर्क देते हैं ना तो ऐसे आपको जर्क देना है कि थर्मामीटर जो है वो आपके हाथ से ना छूटे, क्योंकि क्या है थर्मामीटर जो वो ग्लास का बना होता है, ग्लास के बने होने से क्या होगा, नीचे गिरेगा और ब्रेक हो जाएगा और आप उसको फिर यूज़ नहीं कर पाएंगे। चलिए, तो ये तो आपका क्या था, क्लिनिकल थर्मामीटर। अब नॉर्मली क्या होता था कि घरों में कांच का थर्मामीटर या ग्लास का थर्मामीटर रहता है तो उसके टूटने की कंडीशंस ना ज़्यादा बढ़ जाती हैं, क्योंकि बच्चे होते हैं घर में, कभी-कभी खेलते-खेलते आपके हाथ से ही गिर गया तो टूट जाएगा, टूटेगा तो कांच जो है वो आपके पैरों में भी लग सकता है। तो फिर क्या हुआ भाई, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने डिजिटल थर्मामीटर का यूज़ किया। डिजिटल थर्मामीटर बहुत इजी टू यूज़ थर्मामीटर होते हैं, ये भी हमें सेल्सियस या फ़ारेनहाइट में अवेलेबल होते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया आप अगर परचेस करने जाएंगे तो आपको जनरली ये जो थर्मामीटर है वो सेल्सियस में रीडिंग देते हुए नजर आएंगे। क्लियर? चलिए, तो जो थर्मामीटर डिजिटल है और जो क्लिनिकल थर्मामीटर है, क्या इनमें कोई फ़र्क है? वेल, इनमें कोई फ़र्क नहीं है। इन दोनों का ही काम क्या है, इन दोनों का ही काम जो है वो टेम्परेचर को मेजर करना है। लेकिन एक में हमें अपनी आंखों से मेजर करना पड़ता है, स्केल को मेजर करना पड़ता है, बल्कि जो डिजिटल थर्मामीटर है उसमें क्या होगा, डिजिटल थर्मामीटर में आपको कुछ इस तरह से डायरेक्टली रीडिंग मिल जाएगी। ठीक है, मतलब आपको कुछ रीड करने की ज़रूरत नहीं है, आपने सिर्फ वही किया। क्या इसमें भी एक किंक होता है, एक बल्ब होता है, ठीक है, बस आपको उसको अपने टंग के नीचे रखना है और एक मिनट के बाद आप देखेंगे कि आपको रीडिंग मिल गई। अब इसमें फिर रीसेट करने के लिए क्या होता है, वेल वहाँ तो हम जर्क देते थे, यहाँ पे क्या होता है, वेल यहाँ पे एक बटन लगा होता है, जस्ट ये दो, आपको ये कलर का बटन दिख रहा होगा, ठीक है, आपको उसको सिर्फ जब दूसरी बार यूज़ करेंगे तो रीसेट करने के लिए बस उसको प्रेस करना होता है, तो ये आपके नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से थोड़ा नीचे की तरफ सेट हो जाता है। क्लियर। उसके बाद इसमें एक साइड पर यहाँ पर एक किंक होता है जिसको जो आप बल्ब आप कह सकते हैं। ये जो बल्ब है आप बस टंग के नीचे रखते हैं और आपको वैल्यू मिल जाती है। तो डिजिटल थर्मामीटर के यूज़ से हमारी एक प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाती है कि इसकी जो ऊपर की बॉडी होती है ना, वो प्लास्टिक या फाइबर बॉडी होती है, तो अगर ये कभी गिर भी जाता है तो इतना जल्दी वो टूटता नहीं, लेकिन क्लिनिकल थर्मामीटर क्योंकि ग्लास का होता था तो वो आसानी से टूट जाते थे। ठीक है, सो डिजिटल थर्मामीटर में अब आपने सोचा होगा कि भाई यहाँ पे ये जो किंक लगा हुआ है दैट मीन्स कि इसमें भी मर्क्यूरी होता होगा। जी नहीं, डिजिटल थर्मामीटर में हम क्योंकि सारी डिजिटल चीज़ें यूज़ करते हैं, सारी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें यूज़ करते हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों में ऐसा क्या होता है कि जो कि टेम्परेचर को मेजर कर जाए। तो वेल डिजिटल थर्मामीटर में यहाँ पे ये जो वाइट वाइट सा पोर्शन है वहाँ लगे होते हैं सेंसर। क्या लगे होते हैं? सेंसर। अब सेंसर क्या होता है, चलो इसको थोड़ा सा समझा देती हूँ। आप मॉल में जाते हो, ठीक है, या किसी ऐसी बड़ी शॉप में जाते हो कि जैसे ही आप गेट के पास गए तो गेट ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है। तो कैसे ओपन हो जाता है भाई? तो वहाँ लगा होता है सेंसर, जो कि ये समझ जाता है कि यहाँ पर कोई आया है, आपकी बॉडी को सेंस करता है और वो ओपन हो जाता है। ठीक है, अब वो कई तरीके के सेंसर्स हो, हो सकते हैं। ठीक है, वाइब्रेशन के भी सेंसर्स होते हैं, आपके एयर सेंसर्स भी होते हैं, तो इसी तरीके से हीट सेंसर भी होते हैं जो कि क्या मेजर करती हैं, हीट को। तो इसमें छोटे बहुत छोटे से बिल्कुल एक छोटे छोटे से सेंसर्स लगे होते हैं। ये सेंसर्स हमारे हीट को सेंस कर लेते हैं और डिजिटल थर्मामीटर में हमें डायरेक्टली रीडिंग मिल जाती है। ओके, वेल ये तो अपन ने देख लिया कि भाई डिजिटल थर्मामीटर क्या होते हैं और हमारे क्लिनिकल थर्मामीटर क्या होते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर लिखे हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ जो कि आपको क्लिनिकल और डिजिटल थर्मामीटर दोनों में बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। ठीक है, so the thermometer used by us और doctor to measure the body temperature when we have fever is a clinical thermometer. ठीक है, तो क्लिनिकल थर्मामीटर की डेफिनेशन आप क्या देंगे कि वो थर्मामीटर जो कि डॉक्टर्स हमारी बॉडी टेम्परेचर को चेक करने के लिए करते हैं उसे हम क्लिनिकल थर्मामीटर कहते हैं। The scale used to measure the temperature is known as Celsius scale denoted by degree Celsius और Fahrenheit denoted by degree Fahrenheit. ठीक है, तो मैंने जैसे आपको बताया था कि जो स्केल है वो या तो डिग्री सेल्सियस में होता है या फिर डिग्री फ़ारेनहाइट में।
It reads temperature from 35 to 42 degree Celsius और from 94 degree Fahrenheit to 108 degree Fahrenheit. ठीक है, ये कहाँ से कहाँ टेम्परेचर को मेजर करता है, ये हम भी आपको मैंने समझा दिया था कि हमारी जो टेम्परेचर की रेंज है थर्मामीटर की वो 35 से 42 डिग्री सेल्सियस सेल्सियस में होती है और फ़ारेनहाइट की अगर बात करें तो 94 डिग्री फ़ारेनहाइट से 108 डिग्री फ़ारेनहाइट। ओके, देन अब भाई अगर क्लिनिकल थर्मामीटर के कुछ important point according to its structure, कि उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसको डिफाइन कैसे करोगे आप, आप सब चीज़ें समझ चुके हो, लेकिन लिखने का क्या तरीका होना चाहिए। सो, आपको बताना है कि it consist of a long cylinder and a uniform glass tube with a bulb at one and containing mercury. इसका एक बहुत ही लंबा सा यूनिफॉर्म एक सिलेंड्रिकल जो यूनिफॉर्म ग्लास होता है, ठीक है, कैसा यूनिफॉर्म ग्लास है, इसमें बीच में थ्रेड लगा होता है और एक एंड पर यहाँ पर बल्ब लगा होता है जिसके अंदर क्या होता है, mercury. There is a small shining thread of mercury outside the bulb. अब आप अगर बल्ब के बाहर देखोगे तो एक शाइनिंग सा थ्रेड दिखेगा जो कि मर्क्यूरी थ्रेड होता है। There is a kink near the bulb which prevent mercury level from falling on its own. Well, ये जो बल्ब होता है यहाँ पे किंक लगा होता है, इस किंक का क्या काम होता है, ये किंक मर्क्यूरी को कंट्रोल करने का काम करता है, उसको फॉल नहीं होने देता। तो भाई ये जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम दोबारा रिपीट कर रहे हैं उनको आपको बहुत ध्यान से समझना है ताकि आप एग्जाम में बहुत बेहतर तरीके से बता पाएँ। चलिए, सो, इसके अलावा while using the clinical thermometer, आप जब थर्मामीटर को यूज़ करते हैं तो आपको क्या-क्या मेजर्स को ध्यान में रखना है, क्या-क्या प्रिकॉशंस को ध्यान में रखना है, चलिए एक बार उनको डिस्कस कर लेते हैं। So wash the thermometer properly with an antiseptic solution. Then उसके बाद hold it definitely, uh, definitely and give a few jerks which will bring the level of mercury down below the 35 degree Celsius. Well, आपको क्या करना है, प्रॉपर एक सॉल्यूशन लेना है, एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन, उसमें हम थर्मामीटर को पहले डालते हैं। अगर आपके पास एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन नहीं है तो आप नॉर्मल पानी से भी इसे वॉश कर सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद हमें इसे इस तरह से होल्ड करके क्या करना है, प्रॉपरली इसे होल्ड करेंगे। किस साइड से, जैसा मैंने आपको बताया था अभी, पीछे जहाँ से उसका कैप होता है वहाँ से होल्ड करना है और जर्क देना है ताकि जो हमारा थर्मामीटर के अंदर मर्क्यूरी लगा हुआ है वो 35 डिग्री सेल्सियस तक आ जाए, ठीक है। देन उसके बाद आपको क्या पॉइंट याद रखना है, place the bulb of the thermometer under the tongue. फिर हम बल्ब को कहाँ रखते हैं, टंग, ठीक। ऑल्दो अपन ये सब डिस्कस कर चुके हैं लेकिन ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। Wait for 1 minute, take the thermometer out and note the reading keeping the level of mercury along the line of sight. Okay, then this reading give the exact body temperature. आपको 1 मिनट का वेट करना है, टंग से वापस थर्मामीटर आप निकालेंगे, फिर इस तरह से आपको रीडिंग को मेजर करना है।
It is necessary to state the temperature with its unit denoted by degree Celsius. Well, जब भी आप टेम्परेचर को यूज़ करते हो तो उसको डिग्री सेल्सियस के साथ ही बोलिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि मेरा टेम्परेचर 100 है, अब 100 है तो सामने वाला कंफ्यूज हो जाएगा कि कितना है, सेल्सियस है, फ़ारेनहाइट है, केल्विन है, आप क्या बताना चाह रहे हैं। तो वही जब भी आप टेम्परेचर को यूज़ करते हो तो क्या आपको स्टेट करना है, उसके साथ क्या आपको कहना है, आपको कहना है it is denoted by degree Celsius, या फिर आपको हमेशा डिग्री सेल्सियस का यूज़ करना है। It should be handled with the care as on hitting against some hard object it can break. Well, जब आप इसको किसी ऐसे ऑब्जेक्ट पर, अ, डाल दोगे या बहुत तेज़ी से अगर आप फोर्सफुली इसको फेंक दोगे तो ये टूट भी सकता है, क्योंकि ये किसका बना होता है, क्योंकि वो बना होता है ग्लास का। देन उसके बाद हमने आपको डिजिटल थर्मामीटर के बारे में बताया ही था। इसमें क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपकी बुक में हैं और जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है वो ये है। Digital thermometers are an advance to the existing clinical thermometer. Existing जो थर्मामीटर्स होते हैं उसका एडवांस वर्जन है digital thermometer. Due to high toxicity of the mercury present in the clinical thermometer, okay, and difficulty in its disposal in cases when the thermometer breaks, digital thermometer are manufactured that can measure the accurate temperature without the use of mercury. Well, जो मर्क्यूरी होती है उसकी टॉक्सिसिटी ये याद आपको रखना है, ठीक है। उसकी टॉक्सिसिटी जो होती है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है। और दूसरा कि मर्क्यूरी को हम यहाँ वहाँ ऐसे ही डिस्पोज नहीं कर सकते, वो थोड़ी डेंजरस होती है। तो इसीलिए इन सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए फिर डिजिटल थर्मामीटर को बनाया गया, ताकि ये सारी जो प्रॉब्लम्स मर्क्यूरी के साथ में जनरेट होती थी वो उसके साथ में ना हो। Okay, so digital thermometer do not use mercury and hence safe of use, ठीक है, इसलिए ये सेफ टू यूज़ है। ओके, डिजिटल थर्मामीटर्स में क्योंकि मर्क्यूरी नहीं यूज़ होती है इसलिए ये सेफ होते हैं। ओके, सो ये तो कुछ पॉइंट्स थे जो कि ज़रूरी थे डिजिटल और क्लिनिकल थर्मामीटर के लिए। अब बारी आती है कि ऐसी टेम्परेचर जिनमें मैं हमारे क्लिनिकल या डिजिटल थर्मामीटर का यूज़ नहीं कर सकती तो वहाँ पे क्या हो। जैसे कि बूझो को ये लग रहा है कि जब मैं क्या करता हूँ, गर्म पानी को या गर्म मिल्क को उबालता हूँ तो क्या मैं उसमें डायरेक्टली जो मेरा क्लिनिकल थर्मामीटर है उसको डाल सकता हूँ? तो भाई पहेली ने बोला कि ऐसा नहीं करना है। तो भाई ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए? तो जैसा हमने अभी सीखा है कि हमारे जो क्लिनिकल थर्मामीटर होता है, होते हैं उनकी रेंज कितनी होती है, 35 से 42 डिग्री सेल्सियस। और जो भी चीज़ बॉयल होती है जैसे पानी, दूध, उनका जो मैक्सिमम टेम्परेचर है ना वो कितना होता है, 100 डिग्री सेल्सियस। तो देखिए कितना डिफरेंस है आपके वाटर के बॉइलिंग पॉइंट में, ठीक है, और हमारी बॉडी के टेम्परेचर में। हमारा बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है? हमारा बॉडी जो है वो सिर्फ 42 डिग्री सेल्सियस मैक्सिमम अपन लिख सकते हैं। तो भाई इतना अगर छोटा सा एक इक्विपमेंट आपने बनाया है जिसकी रेंज 35 से 42 है तो वो 100 कैसे मेजर करेगा? आपने अगर एकदम से उसको 100 में डाल दिया तो वो ब्लास्ट हो सकता है ना। तो भाई कभी भी ये गलती मत करना कि अगर आप थर्मामीटर को डायरेक्टली बॉइलिंग वाटर या फिर बॉइलिंग मिल्क में नहीं डाल सकते। तो फिर अगर मैं लेबॉरेटरी में बनाती हूँ कोई सॉल्यूशन, या अगर मुझे कहीं ऐसे टेम्परेचर को चेक करना है कि भाई कितना टेम्परेचर है वाटर का या किसी लिक्विड का, तो वहाँ पे कौन सा थर्मामीटर यूज़ होता है? तो वहाँ यूज़ होते हैं laboratory thermometer. Laboratory thermometer is used to measure the temperature of the things other than the human body. Human body के अलावा जिन भी टेम्परेचर्स को आपको मेजर करना है वहां पर हम किसका यूज करते हैं? लेबोरेटरी थर्मामीटर का यूज करते हैं। लेबोरेटरी थर्मामीटर अगेन दोनों टाइप्स के होते हैं, ग्लास ट्यूब का भी होता है और डिजिटल थर्मामीटर का भी होता है, जैसे कि आप इन दोनों पिक्चर्स में देख पा रहे हैं। तो डिजिटल थर्मामीटर जो है उसमें आपको कई तरीके के ऑप्शंस दिखेंगे क्योंकि लेबोरेटरी में यूज होने वाला डिजिटल थर्मामीटर है, ठीक है। इसमें सेट होता है, रीसेट मोड होता है, साथ ही साथ ये जो थर्मामीटर्स होते हैं ना वो किन्हीं दो सॉल्यूशन के बीच के टेम्परेचर के डिफरेंस को भी निकाल देते हैं, ठीक है। क्योंकि लेबोरेटरी का है इसलिए थोड़ा हाई लेवल टेम्परेचर या फिर हाई या एडवांस थर्मामीटर होता है, ठीक है। ये जो आपके नॉर्मल ग्लास ट्यूब थर्मामीटर होते हैं और ये जो आपके डिजिटल थर्मामीटर होते हैं, इनकी रेंज लगभग बराबर होती है। इनमें अगर स्केल को देखा जाए, जैसा कि अपने क्लिनिकल थर्मामीटर में हमने आपको स्केल बताया था, इनका जो स्केल है वो कहाँ से कहाँ तक होता है? 0 से 100 डिग्री, क्योंकि मैक्सिमम आपका 100 डिग्री सेल्सियस भी हो सकता है। और इसके अलावा भी एक और स्केल होता है जो जस्ट मैं आपको अभी बताती हूँ। तो 0 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक का स्केल है, या अगर फ़ारेनहाइट में देखना चाहो तो 32 डिग्री फ़ारेनहाइट से 212 डिग्री फ़ारेनहाइट तक। Okay, so clinical thermometer can never be used for measuring the temperature of any object other than human body. Well, clinical thermometer को ह्यूमन बॉडी के अलावा कभी भी आप नहीं यूज करिएगा। It is used to measure the temperature in school और other laboratories for scientific purposes as they measure temperature to a range higher than clinical thermometer. तो हम इनका यूज़ जनरली स्कूल्स के लेबॉर्ट्री में या फिर साइंटिफिक पर्पस के लिए जो लेबॉर्ट्रीज बनी होती है वहाँ पर हम क्लिनिकल थर्मामीटर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, क्योंकि जो इनकी रेंज है ना वो क्लिनिकल थर्मामीटर से ज़्यादा होती है, जैसा अभी मैंने आपको बताया। Okay, on such thermometer, One such thermometer is known as the laboratory thermometer with a scale generally ranging from minus ten degree Celsius to hundred and ten degree Celsius. Well, इस तरीके के थर्मामीटर को जो कि other than human body temperature को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? लेबोरेटरी थर्मामीटर। और इनका स्केल जो है वो कहाँ से कहाँ होता है?
माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। अब ये माइनस टर्म क्या होती है, तो इस चीज को जरा आप ध्यान से समझिएगा। वेल, हमारा जो पानी होता है ना, वो हमारे एक स्टैंडर्ड चीज होती है जिसकी मदद से हम किसी भी स्केल को डिजाइन कर सकते हैं। ठीक है, देखिए अगर पानी को हंड्रेड डिग्री सेल्सियस दिया जाए तो वो उबलने लग जाएगा। इसका मतलब हंड्रेड डिग्री सेल्सियस जो है वो पानी का क्या है, बॉइलिंग वाटर का पॉइंट है, या आप क्या कह सकते हो, ये बॉइलिंग वाटर पॉइंट है। ठीक है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर क्योंकि आपका पानी जो है वो बॉयल होने लग जाता है, इसलिए क्या कहलाता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, बॉइलिंग पॉइंट। अब ऐसा भी क्या एक कोई टेम्परेचर होता है क्या कि जिस पर आपका पानी जम जाए? आपने तो देखा ही होगा आपके फ्रीजर में जब आप पानी को रखते हो तो वो किस फॉर्म में बन जाता है, सॉलिड फॉर्म में आइस बन जाता है, मतलब जम जाता है, फ्रीज हो जाता है, तो वो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो जीरो डिग्री सेल्सियस क्या है, आपका ऐसा टेम्परेचर है जिसपे कोई चीज जम जाए। अब जीरो डिग्री सेल्सियस से भी अगर कुछ ठंडा है तो फिर उसको मेजर करने के लिए अपन माइनस का यूज करते हैं। ठीक है, तो जीरो डिग्री सेल्सियस क्या होता है, पानी का फ्रीजिंग पॉइंट। इस पॉइंट से ज्यादा का अगर टेम्परेचर है, ठीक है, कि जिससे मतलब इससे भी ज्यादा कुछ ठंडा है अगर, तो फिर उसको मेजर करने के लिए आप माइनस का यूज करोगे। तो इसके बाद क्या आएगा, minus ten degree Celsius, minus twenty degree Celsius and so on. Okay, so well ये जो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस तक का जो आपका वैल्यू है, ये एक्चुअल में हमारे कई साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स में यूज़ की जा सकती है। ओके, इसीलिए जो आपके लेबॉर्ट्री थर्मामीटर होते हैं ना, वो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर के हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक के बने होते हैं। अब हंड्रेड क्योंकि आपकी बिल्कुल कैसी वाली वैल्यू है, बॉइलिंग, तो उसके आगे पीछे भी कुछ हो सकता है, इसलिए अपन इसको हंड्रेड ना लेकर के हंड्रेड डिग्री सेल्सियस लेते हैं। यहाँ माइनस टेन डिग्री सेल्सियस अपन ने ले तो लिया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मैक्सिमम माइनस टेन हो, इसके अंदर भी हो सकता है। ठीक है, पर जैसे अपन ने हमारे क्लिनिकल थर्मामीटर के साथ किया था कि एक रेंज होना चाहिए थोड़ी हमारे पास आगे पीछे की भी, तो उसी तरीके से इसलिए हमने यहाँ पर 110 डिग्री सेल्सियस लिया है और यहाँ पर माइनस टेन डिग्री सेल्सियस को रखा है। आया समझ में कि क्यों माइनस है? तो भाई जो लेबॉर्ट्री थर्मामीटर्स होते हैं, क्योंकि उनका यूज़ कई तरीके के साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स में भी किया जाता है, इसीलिए इनका जो रेंज है वो माइनस टेन से लेकर के वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक होता है। ओके, सो ये तो आपका है क्लिनिक लेबॉर्ट्री थर्मामीटर। अब लेबॉर्ट्री थर्मामीटर में क्या होता है, it has a long stem with a silver bulb at the end, unlike the clinical thermometer. Well, इसमें भी एक तरीके का इस तरीके का स्टेम होता है जिसमें एक एंड पर सिल्वर बल्ब लगा होता है। Okay, the silver colour at the bulb normally points towards the presence of mercury which expands with the rise in temperature. Well, क्या होता है, अब ऑब्वियस सी बात है, जैसा कि हमारे क्लिनिकल थर्मामीटर में एक सिल्वर बल्ब था, इसमें भी होता है। सिल्वर बल्ब है, दैट मीन्स उसमें मर्क्यूरी होगी। मर्क्यूरी का काम क्या होगा, जैसे ही उसको टेम्परेचर मिले वो एक्सपांड होना, फैलना शुरू कर देती है। ठीक है, तो वही चीज आपकी किसमें होती है, लेबोरेटरी थर्मामीटर में। ठीक है, सो इस तरह से एक्सपांड होकर के क्या होता है, thereby rising the reading and contracts on lowering the temperature, thereby lowering the reading. ठीक है, वेल जब अपन टेम्परेचर को कम कर देते हैं तो क्या होता है, ये जो आपका आ, जो उसका कॉन्ट्रैक्ट्स है, मतलब जो उसका जो वो कॉन्ट्रैक्ट हो चुकी है वो वापस से क्या हो जाएगी, मतलब कॉन्ट्रैक्ट होने लगेगी, वा-, वा-, वापस से एक्सपांडेड जो थी वो वापस से कॉन्ट्रैक्ट होकर के छोटी होती जाएगी और वापस से लोअर पॉइंट पर आ जाएगी। मतलब जब आप टेम्परेचर देते हो तो वो क्या करती है, फैलती है, एक्सपांड होती है, और जब आप उसे हटा लेते हो तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। क्लियर? सो ये तो दोनों ही चीज़ें जो है वो हमारे क्लिनिकल थर्मामीटर में भी होती है। अब जैसा प्रिकॉशंस हमने क्लिनिकल थर्मामीटर में देखे थे वैसे ही लेबॉरेटरी थर्मामीटर में भी ज़रूरी हैं। Precaution to be measured while reading the laboratory thermometer. Well, जब भी आप कुछ प्रिकॉशंस जो हैं वो आपको ध्यान में रखना है, जैसे आपको आपकी जो आँखों का डायरेक्शन और आपका जो थर्मामीटर का डायरेक्शन है वो बिल्कुल वर्टिकल होना चाहिए, ठीक है, कोई भी उसमें टिल नहीं करना है आपको, ठीक है। दूसरी चीज़ ये कि आपका जो आप जहाँ से भी उसको होल्ड करो बल्ब के साइड से होल्ड नहीं करना है। ये दोनों प्रिकॉशन तो हमने क्लिनिकल से सीखे। अब इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिकॉशन है वो ये है कि जब आप क्लिनिकल थर्मामीटर को किसी सॉल्यूशन के टेम्परेचर मेजर करने के लिए यूज़ करते हो तो आपको दो तीन पॉइंट याद रखना है कि आपको थर्मामीटर की पोजीशन कैसी रखनी है, ऐसी पोजीशन रखनी है, ठीक है, कि ये जो थर्मामीटर है वो सॉल्यूशन के अंदर डिप ना करे, ना ही उसकी सरफेस पर टच करे, ना ही उसके साइड में कहीं टच करे। ऐसे उसको टच करना है कि उस पर हीट प्रॉपर लगे। तो सॉल्यूशन पे क्योंकि टच करेगा तो अब सॉल्यूशन कैसा भी हो सकता है, एसिडिक सॉल्यूशंस भी हो सकते हैं, तो हो सकता है कि आपका थर्मामीटर ही खराब हो जाए। तो आपको इतनी दूरी पर रखना है कि उसको हीट प्रॉपरली मिले और हीट वो मेजर कर ले, ठीक है। अब और क्या प्रिकॉशंस हैं, चलिए और डिस्कस कर लेते हैं। Precautions involved while observing the readings of laboratory thermometer are similar to those followed while measuring the temperature using the clinical thermometer. जब आप क्लिनिकल थर्मामीटर को यूज करते हो वैसे ही प्रिकॉशन इसमें भी होना है, but in addition to few other steps must be followed. Should be kept vertical without tilting. Tilting का मतलब उसको टिल नहीं करना, उसको बिल्कुल वर्टिकल रखना है, जैसे मैंने आपको अभी बताया।
है ना, ऐसे रखना है, कैसे नहीं रखना है तो ये डायग्राम के थ्रू आप देख लीजिए, ऐसा नहीं रखना है, ठीक है। हमेशा कैसा होना चाहिए, वर्टिकल होना चाहिए। Okay, the thermometer should be dipped in such a manner that the bulb should not entirely surrounded by the substance of which the temperature is to be measured. जैसा मैंने आपको अभी बताया कि भाई सब्सटेंस के बिल्कुल अंदर नहीं डालना है कोई भी चीज़, ना ही उससे टच करते हुए, ठीक है, बस उसके आसपास आपको रखना है ताकि वो टेम्परेचर को सेंस कर सके, उसको मेजर कर सके। At the same time bulb should not touch the surface of the container, और सिमिलरली कंटेनर की कहीं की भी सरफेस को भी बल्ब को टच नहीं करवाना है। क्लियर हुआ सारे पॉइंट, ठीक है। पहला पॉइंट क्या, वर्टिकल रखना है। दूसरे पो-, आ, दूसरा पॉइंट ये है कि उसको इस पोजीशन में रखना है जिस पोजीशन पे वो नॉर्मली हीट को सेंस कर पाए, सब्सटेंस से टच करते हुए नहीं रखना है, ना कि उसकी सरफेस पर टच करते हुए रखना है, ठीक। देन ये तो हो गया आपका लेबोरेटरी थर्मामीटर। लेबोरेटरी थर्मामीटर के अलावा दूसरा थर्मामीटर होता है maximum minimum thermometer. Well, the daily maximum and minimum thermometers reported in weather reports are all measured by the thermometer known as the maximum minimum thermometer. Well, maximum minimum thermometer का यूज क्या है? पहली चीज तो ये दिखता कैसा है, तो आप देखोगे कि इसमें दो स्केल बने हुए हैं, एक जिसमें आपको मिनिमम वैल्यूज दिखेंगी, एक जिसमें मैक्सिमम वैल्यूज दिखेंगी। तो ये जो थर्मामीटर है स्पेशल टाइप ऑफ थर्मामीटर होता है जिसका हम यूज वेदर रिपोर्ट जानने के लिए करते हैं। आपने न्यूज़पेपर में या न्यूज़ेस में आपने ये देखा होगा कि वो वेदर रिपोर्ट देते हैं कि कहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है, कहाँ कम है। तो वेल ये मैक्सिमम मिनिमम टेम्परेचर, अ, जो है या थर्मामीटर जो है, इसका यूज़ हम किसके लिए करते हैं, वेदर रिपोर्ट्स को जानने के लिए करते हैं। ओके, सो देखा आपने कि कितने तरीके के थर्मामीटर्स हम यूज़ करते हैं। वेल, पहेली को मैंने यही बात बताई और उसने फिर थर्मामीटर लेकर के खुद का टेम्परेचर चेक किया। अब वो घबरा गई कि भाई मेरा टेम्परेचर 37 डिग्री नहीं आ रहा है, ये तो कम आ रहा है, 36.5 आ रहा है। फिर उसने सोचा कि अपनी कज़न का चेक करके देखे तो उसका कितना आ रहा था, उसका 37.1 आ रहा था। फिर उसने इधर उधर चेक किया तो फिर उसका 36.8 आने लगा टेम्परेचर। फिर से जब उसने अपना टेम्परेचर लिया तो वो सोची कि ये कैसे। वेल, जो हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है ना, वो अगर अपन आइडियली देखें तो वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। लेकिन उसमें थोड़ा बहुत डिफरेंस चल जाता है। जैसे अगर अपन कभी दौड़ रहे हैं, दौड़ भाग कर रहे हैं, तब हमारी बॉडी का टेम्परेचर हो सकता है थोड़ा सा बढ़ जाए, और तब हम अगर टेम्परेचर लेंगे तो वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ मिलेगा, या कभी हो सकता है कि थोड़ा बहुत कम मिले। तो पहेली को मैंने ये बात समझाई तो अब वो बिल्कुल टेंशन फ्री है। तो चलिए आज अपन ये देखेंगे कि हमारी बॉडी का टेम्परेचर कितना होना चाहिए, सेल्सियस में कितना होना चाहिए, फ़ारेनहाइट में कितना होना चाहिए, और अगर अपन केल्विन जो कि एब्सोल्यूट टेम्परेचर की वैल्यू देता है उसका वैल्यू कितना होना चाहिए।
तो जो अभी आपको मैंने बताया कि नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो है वो कितना होता है, वो आइडियली होता है 37 डिग्री सेल्सियस। ओके, तो भाई किस कंडीशन में हम ये कहते हैं कि हमें फीवर है, तो आप इन इमेजेस को ध्यान से देखिए। इन इमेजेस को आप देखेंगे तो आपको सबसे पहले दिख रहा है हाई फीवर, ठीक है। तो अगर आपकी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री सेल्सियस है, इसका मतलब आपको हाई टेम्परेचर है, आपको हाई फीवर है और इस कंडीशन में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। सेकंड, 39.39.9 डिग्री सेल्सियस अगर होता है, 39 से 39.9 डिग्री सेल्सियस, तो ये भी हाई कैटेगरी के अंदर आता है। अगर आप सोचे कि भाई चलो 40 नहीं आया, उससे कम आया है, तो मैं घर में ही कोई मेडिसिन ले लेता हूँ, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको तुरंत ही डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। फीवर की कंडीशन जो होती है वो होती है 37.5 से लेकर के 38.9 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अगर आपका जो बॉडी का टेम्परेचर है वो 37.5 से 38.9, ठीक है, के बीच में आ रहा है तो आपको फीवर है। अब आप देख सकते हो कि एक पॉइंट से ही हम हाई फीवर की कंडीशन में पहुंच जाते हैं। तो वेल, आपको फीवर है, इसका मतलब 37.5 से लेकर के 38.9 डिग्री सेल्सियस होगा। नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितना हो सकता है, जैसा पहली डर रही थी कि मेरा 37 नहीं आया तो उसका हो सकता है 37.3 आया हो या फिर 36.3 या 36.4 आया हो। तो जो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है वो कहाँ से कहाँ वेरी करता है, 36.3 से 37.4 डिग्री सेल्सियस। और अंडर कूलिंग टेम्परेचर क्या होता है, 35 डिग्री सेल्सियस से कम का टेम्परेचर जो है वो अंडर कूलिंग होता है, जो कि हमारे ह्यूमंस में बहुत ही रेयरली पॉसिबल है। क्लियर हो गया आपको? तो वही ये तो होता है हमारा ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर। तो आई होप आपको ये रेंज सारी क्लियर हो गई हो, लेकिन ये तो किस में है, सेल्सियस में। अब आप ये सोचेंगे कि जो थर्मामीटर है वो तो किसी भी तरीके से बन सकता है, केल्विन में भी बन सकता है या फ़ारेनहाइट में भी। तो अगर मुझे फ़ारेनहाइट की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो मैं क्या करूं? तो वेल, अगर आपको सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है, डिग्री सेल्सियस को डिग्री फ़ारेनहाइट में, तो कैसे करेंगे? तो देख लीजिए, अगर डिग्री सेल्सियस है तो आप अगर इसको डिग्री फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है? वेल, आपको क्या करना है, मान लीजिए आपने ली 36.5 डिग्री सेल्सियस, तो इसको फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या रखना पड़ेगा, 36.5 इंटू नाइन बाय फाइव प्लस 35। जब आप ये करेंगे तो आपको लगभग 100 डिग्री पॉइंट समथिंग की कोई वैल्यू मिलेगी। ये आप कैलकुलेट कर लेना, ये मैं आपको लगभग वैल्यूज बता रही हूँ। क्लियर है? तो ये वैल्यू आपको आइडेंटिफाई हो जाएगी। ठीक है, फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, तो ये फॉर्मूला जो है ये आपको याद रखना है। यहाँ पे क्या आएगा, वैल्यू जो कि सेल्सियस की है। ठीक है, वन सेकेंड, इन सेल्सियस, ठीक है। जो भी वैल्यू सेल्सियस की है जस्ट उसको यहाँ पर रखिए, उसके साथ नाइन बाय फाइव को मल्टीप्लाई करके प्लस थर्टी फाइव कर दीजिए, आपको किसमें वैल्यू मिल जाएगी, आपको मिल जाएगी डिग्री फ़ारेनहाइट में वैल्यू। क्लियर? तो ये तो फ़ारेनहाइट हो गया। अब कैल्विन में क्या करें, तो कैल्विन के लिए आपको सिंपल सा करना है, अगर आप डिग्री सेंटीग्रेड को, ठीक है, अब मैं आई होप आपने ये चीज़ देख ली होगी, मैं आपको यहाँ पे ही बता देती हूँ कि अगर आपको डिग्री सेंटीग्रेड को किस में कन्वर्ट करना है, कैल्विन में कन्वर्ट करना है, तो जो भी आपकी वैल्यू दी गई है डिग्री सेंटीग्रेड की, उसके साथ बस 273.15 को ऐड कर दो, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका कैल्विन में। ठीक है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो कैल्विन होता है उसमें हम डिग्री का यूज़ नहीं करते क्योंकि वो एब्सोल्यूट वैल्यू होती है। ठीक है, कैल्विन के लिए अपन सिर्फ क्या यूज़ करेंगे, कैल्विन के लिए सिर्फ कैल्विन लिखा जाता है। ठीक है, तो ये वैल्यू किसके लिए है, ये है आपके डिग्री सेंटीग्रेड से कैल्विन में चेंज करने के लिए, और ये है सेंटीग्रेड से डिग्री सेल्सियस से डिग्री फ़ारेनहाइट में चेंज करने के लिए। ओके, तो अगर आपके पास कोई भी स्केल हो तो आप उसका कन्वर्जन कर सकते हैं। ओके, सो वेल यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा कि आपका बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मली कितना होना चाहिए। ठीक है, वेल अगर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है तो वो 37 डिग्री सेल्सियस होगा, अगर फीवर है तो 39 अगर आपका है तो वो हाईएस्ट है, 37.5 से 38.9 ये हमारी फीवर की कंडीशन को बताता है। ठीक है, सो इसीलिए जो क्लिनिकल थर्मामीटर है हमारे, उनकी रेंज क्या होती है, इसलिए जो क्लिनिकल थर्मामीटर है उनकी रेंज जो है वो 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 42 डिग्री सेल्सियस तक की होती है। चलिए, तो अब वापस से आ जाते हैं टर्म हीट पर। तो हीट क्या होती है, मैंने आपको बताया कि हीट होती है ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, या फिर अपन ये कह सकते हैं it is the form of energy by which we can feel the warmth, जिसकी मदद से हमें वार्म महसूस होता है, वार्मथ महसूस होती है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम हीट एनर्जी कहते हैं। क्लियर? तो अब एनर्जी के बारे में कहा जाता है कि एनर्जी, एनर्जी जो है वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफ़र होती है, लेकिन ये कभी डिस्ट्रॉय नहीं होती। ये चीज़ मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। तो उसी तरीके से क्योंकि हीट भी एक एनर्जी का ही फॉर्म है, तो वो भी एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफ़र होती है। कैसे, चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। वेल, जब आप खाना बनाते हो तो आप यूटेंसिल का यूज़ करते हो। मान लीजिए आपने पैन का यूज़ किया, उस पैन के ऊपर आप अपना जो भी फूड पकाना चाहते हो वो आप रखते हो। आप क्या करते हो फिर उसको हीट कहाँ से देते हो, उसमें क्या करोगे आप, बर्नर को ऑन करोगे। बर्नर क्या करेगा, उसके अंदर जो भी हीट है उसको वो पैन तक पहुंचाएगा, और जो पैन है वो क्या करेगा, उस फूड को फिर पकाने का काम करेगा, और जिसको आप बड़े अच्छे तरीके से खा लेंगे। ठीक है, तो इसका मतलब कि जो हीट है वो एक स-, एक, एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में ट्रांसफर हो रही है। यहाँ एक ऑब्जेक्ट क्या था, आपका बर्नर, जिसके अंदर थी हीट, उसने वो दूसरे ऑब्जेक्ट मतलब जो आपका फूड था उस तक अपनी एनर्जी को पहुंचाया।
लेकिन बीच में क्या था? पैन। तो उसने वहां पर किसकी मदद ली? वहां पर उसने मदद ली मीडियम की, ठीक है। तो पैन वहां पर मीडियम कहलाएगा। तो एक जगह से दूसरी जगह पर जब मीडियम की मदद से एनर्जी फ्लो करती है, ठीक है, तो ये तो पहली चीज हो गई। अब ऐसी जगह जहां पर मीडियम ना हो, क्या कोई ऐसा एग्जाम्पल भी है जहां पर बिना मीडियम के heat transfer होती है? तो जी हाँ, ऐसा है सन और अर्थ के बीच में। तो सन की एनर्जी जो है वो हमारे तक बिना मीडियम के पहुंचती है, ठीक है। तो वेल ये जो कॉन्सेप्ट है ये मैं आपको थोड़े देर में समझाऊंगी कि बिना मीडियम का मतलब क्या है। फिलहाल हम आपको ले आते हैं वापस से मीडियम की तरफ। तो जब जो आपका हीट है वो एक मीडियम से या फिर एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट तक किसी मीडियम के थ्रू ट्रांसफर होती है तो हम उसे क्या कहते हैं? heat transfer, है ना। और अगर बीच में मीडियम ना हो तो भी अगर एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट जा रही है ना हीट, तो भी आप उसको heat transfer ही कहोगे। तो वेल जो हीट का ट्रांसफर है वो अकॉर्डिंग टू मीडियम अलग-अलग तरीके का हो सकता है। वेल, जब आप पैन को गर्म करते हो और उसके ऊपर फूड को, ऐसी कोई फूड को मान लीजिए फिश का ही एग्जाम्पल अपन लें, ठीक है, तो इसके पकने की या इसके प्रिपेयर होने की जो प्रोसेस है वो थोड़ी अलग है। अब पैन की जगह पर आपने कुछ और यूटेंसिल रख लिया जिसमें आपने पानी डाला, तो पानी जो है वो कुछ अलग तरीके से बॉईल होता है। तो हीट जो है वो एक जगह से दूसरी जगह तो ट्रांसफर हो रही है, लेकिन अलग-अलग तरीके से। तो मैं आपको बताऊंगी कि हीट का जो ट्रांसफर है वो किस-किस तरीके से होता है, ठीक है। तो एक तरीका होता है उसका कंडक्शन, एक तरीका होता है कन्वेक्शन और दूसरा तरीका होता है, थर्ड तरीका जो है वो होता है रेडिएशन। तो ये कंडक्शन क्या है, कन्वेक्शन क्या है और रेडिएशन क्या है, ये तो हम आगे डिस्कस करेंगे ही, लेकिन फिलहाल आपके लिए क्या जानना ज़रूरी है, आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि जो हीट है वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफ़र होती है। अब कुछ भी तरीका हो सकता है, कंडक्शन, कन्वेक्शन या फिर रेडिएशन। तो भाई एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होने का मतलब क्या है? तो एक बॉडी जो कि बहुत ज़्यादा गर्म है और दूसरी बॉडी जो कि थोड़ी ठंडी है, तो जो हीट है वो हमेशा कहाँ से कहाँ ट्रांसफ़र होती है? तो जो हीट है ना वो हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ, ठीक है, ट्रांसफ़र होती है। समझ में आया? हीट कहाँ से कहाँ ट्रांसफ़र होगी? हॉट से वन सेकेंड कोल्ड की तरफ, राइट। तो हीट का ट्रांसफर अगर अपन देखें तो अब मैं आपको यहाँ लिखकर बताती हूँ, हॉट टू कोल्ड। हमेशा जो हीट है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफर होगी। ये बात आपको बहुत अच्छे तरीके से याद रखनी है। कैसे समझेंगे इस पॉइंट को? तो चलिए इस पॉइंट को समझाती हूँ।
मान लीजिए कि आपके पास एक यूटेंसिल है जिसमें आपने मिल्क को गर्म करके रखा है, उसके पास मैंने एक ग्लास रख दिया जो कि बिल्कुल उससे चिपका हुआ रखा हुआ है, इस तरह से सटा हुआ रखा है। तो आप क्या देखते हो, थोड़ी देर बाद अगर आप ग्लास को छू करके देखोगे तो आपको ग्लास कैसा महसूस होगा, गर्म महसूस होगा। तो ग्लास जो कि ठंडा था उसको एनर्जी कहाँ से मिल गई, उसको हीट कहाँ से मिल गई, उस यूटेंसिल से जिसमें कि आपने मिल्क रखा हुआ था। दूसरा एग्जाम्पल, आपका ग्लास में आपने गर्म दूध रखा, अब आपने उसके अंदर स्पून को डिप करके रख दिया, तो क्या हो रहा है, आपको थोड़ी देर बाद क्या महसूस होगा कि जो आपका स्पून है वो भी गर्म हो गया है। तो इसका मतलब हीट जो है वो हमेशा गर्म से ठंडे की तरफ ट्रांसफर होती है, हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ। तो ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, क्लियर। तो वेल, ये जो पहेली है वो ये पूछना चाह रही है कि अब does it means that the heat will not be transferred if the temperature of the two object is the same? Well, वो ये पूछना चाह रही है तो क्या ये जो टेम्परेचर है ये अगर दोनों बॉडी का सेम होता है तो क्या उसमें कोई ट्रांसफर नहीं होगा? तो जी बिल्कुल भी नहीं। अगर दोनों बॉडी एक जैसे टेम्परेचर पर है तो फिर कोई भी हीट इधर से उधर ट्रांसफर नहीं होगी। इस पॉइंट को कैसे समझेंगे तो चलिए मैं बताती हूँ। मान लीजिए कि ये आपका बकेट है जो कि फुल भरा हुआ है यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक फुल भरा हुआ है, और एक जो दूसरा बकेट है वो थोड़ा सा कम भरा हुआ है, ठीक है, इस बकेट में पानी है। अब ये मान लीजिए कि ये जो आपका पानी है ना, ये आपका हीट है, ठीक है, क्या मानोगे आप कि ये जो पानी है वो हीट है। सो, अगर मैं बीच में यहाँ पर एक पाइप लगा दूं और अगर मैं यहाँ पे ये लिख दूं कि ये ए है और ये बी है, तो अगर बीच में पाइप है और यहाँ पे आपका एक और पानी का कंटेनर था जो कि फुल भरा हुआ है, तो पानी कहाँ से कहाँ बहेगा? ऑब्वियस सी बात है, जहाँ पानी ज़्यादा है वहाँ से कम पानी की तरफ बहेगा, ठीक है। और ये कब तक बहता रहेगा? ये तब तक बहता रहेगा, ठीक है, जब तक कि ये दोनों का जो लेवल है वो बराबर ना हो जाए। जैसे ही इन दोनों का लेवल बराबर हो जाएगा, पानी का जो फ्लो है वो भी स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके का जो कॉन्सेप्ट है ना वो हमारी हीट के साथ होता है। तो हीट का क्या बताया मैंने, हीट के लिए मैंने बताया था कि जो बॉडी आपकी ज़्यादा गर्म होती है, ज़्यादा गर्म बॉडी से ठंडी बॉडी की तरफ हीट हमेशा फ्लो करती है, और जब दोनों ही बॉडी का जो टेम्परेचर है वो बराबर हो जाएगा तो उन दोनों के बीच में फिर कोई भी heat transfer नहीं होता है, जैसा कि हमने अभी किसके साथ समझा, जैसा कि हमने अभी पानी के साथ समझा। ओके, तो आपको क्या चीज़ समझनी है, आपको ये चीज़ याद रखनी है कि heat will flow from hot object to cold object. Heat हमेशा हॉट ऑब्जेक्ट से कोल्ड ऑब्जेक्ट की तरफ फ्लो करती है। इसके ट्रांसफर होने के जो तरीके हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, जैसे कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन।
तो आपको ये पॉइंट जो है वो हमेशा याद रखना है, और ये जो मोड्स हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया है वो भी। तो मेरी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें मैं आपको समझाऊंगी कि कंडक्शन क्या होता है, ओके, heat transfer की, ठीक है। वेल, चैप्टर के स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कि जिस तरह से सुनने के लिए, ठीक है, हमें साउंड एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, हमें देखने के लिए लाइट एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरीके से हीट भी एक तरीके की एनर्जी है, ठीक है, जो कि हमें वामित का एहसास दिलाती है। ये सभी फीलिंग वाली एनर्जीज है जिनको आप फील कर सकते हैं, हम देख नहीं सकते लेकिन फील कर सकते हैं, ठीक है। अब कोई भी एनर्जी हो तो वो क्या करती है, वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होती है, ठीक है। जैसे खाना भी हमें एनर्जी देता है, हम उसे खाते हैं और हमें एनर्जी आती है, और ताकि हम क्या कर पाते हैं, हम दौड़ पाते हैं, चल पाते हैं, जो भी हम काम करते हैं वो एनर्जी से ही करते हैं, ठीक है। या फिर लाइट एनर्जी है तो लाइट एनर्जी की मदद से नॉर्मल तो हम देख पाते हैं, साथ ही साथ उस लाइट एनर्जी से हम इलेक्ट्रिक एनर्जी भी बना लेते हैं, ठीक है। और हाइड्रो पावर में भी ऐसी एनर्जी होती है जो कि आपको लाइट एनर्जी देती है, आपको इलेक्ट्रिक एनर्जी देती है, ठीक है। मतलब कि ये जो एनर्जी है ना वो कभी ख़त्म नहीं होती। जैसे अगर अपन प्लांट की बात करें, ठीक है, ये देखिए, वेल, इस सब पूरी प्रोसेस को समझना ज़रूरी है, तभी आपको heat transfer समझ में आएगा। वेल, देखिए, प्लांट जो है वो क्या करता है, अपनी एनर्जी कहाँ से लेता है, सन से लेता है। सन एक एनॉर्मस सोर्स ऑफ एनर्जी है, ठीक है, जो कि कभी ख़त्म नहीं होगा। तो वेल, सन क्या करता है, एनर्जी देता है किसको, प्लांट को। प्लांट ने वो एनर्जी ली, उस प्लांट को खा लिया किसी एनिमल ने, उस एनिमल को किसी और एनिमल ने, एनिमल ने, कार्निवर ने खाया। तो अब एनर्जी कहाँ से कहाँ गई, एनिमल से उस प्लांट ईटिंग एनिमल पे, और उस एनिमल को किसी और एनिमल ने खाया। और जब वो एनिमल ख़त्म हो गया तो उसमें बैक्टीरिया प्रोड्यूस हुए जिसने वापस से सॉइल में वो एनर्जी को ट्रांसफ़र कर दिया, और सॉइल से वापस एनर्जी कहाँ चली गई, आपके प्लांट में। तो आपने देखा कि ये जो एनर्जी है वो क्या हो रही है, एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र हो रही है। तो हीट एनर्जी भी ऐसे ही होती है, क्या होती है, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ये ट्रांसफ़र होती है। तो आज हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि हीट का ट्रांसफ़र किस तरह से होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि ये क्या बताना चाह रहे हैं। It is common phenomena and you all must have observe that when one end of, uh, one end of utensil is heated, soon the other end also becomes hot. Well, आपने घर में देखा होगा या आप कभी पिकनिक पे गए होंगे या कहीं पर भी जब आपने आग जला करके या बर्नर के ऊपर इस तरह से किसको रख दिया, पैन को रख दिया, तो धीरे-धीरे वो क्या होने लगता है, गर्म होने लगता है, ठीक है। You also must have observe that while boiling water we heat the utensil only at bottom but the water at the top also become hot, ठीक है। वेल, आपने यूटेंसिल पर कोई खाना बनाया तो उसकी सरफेस पे आप देखते हो कि वो पक चुका है, लेकिन ऊपर तक भी पक जाता है। साथ ही साथ क्या होता है, जब आप पानी को बॉईल करते हो तो उसके नीचे जो पानी रहता है वो तो गर्म होता ही है, जहाँ हीट होती है। जैसे कि ये पैन को देखिए, यहाँ पर हीट है तो यहाँ का हिस्सा तो गर्म हो ही रहा है, साथ ही साथ अगर पानी है तो पानी का ऊपर वाला हिस्सा भी, जैसे कि अगर ये पानी भरा हुआ है, यहाँ पर मैंने बर्नर लगा दिया, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ का ये पानी तो आपको गर्म मिलता ही है, साथ ही साथ थोड़ी देर बाद ऊपर का पानी भी आपको गर्म ही महसूस होता है या हीटअप ही लगता है, ठीक है। सो ऐसा कैसे हो जाता है, जो बर्नर जहाँ तक था, जहाँ तक उसकी आग आ रही थी, जो बर्नर का जो फ्लेम है जहाँ तक जा रही थी, सिर्फ उतना पोर्शन गर्म ना होकर के कैसे ये पूरा पोर्शन गर्म हो जाता है, ठीक है। साथ ही साथ another phenomena that may make you wonder is the transmission of heat from the sun to earth. अब दूसरी चीज कि जो सन है वो अर्थ तक कैसे अपनी हीट को पहुंचा दे रहा है, ठीक है, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन है। So it is a well known fact that sun is a far away from the earth, but still how can the heat travel such a huge distance and reach us, ठीक है। तो भाई ये जो सन है वो इतना बड़ा डिस्टेंस कैसे कवर कर लेता है और हम तक हीट कैसे पहुंच जाती है, ठीक है। So these are all due to some phenomena that transfers the heat from one end to another. ये सभी एक फिनोमेना के कारण होता है जो कि हीट को एक एंड से दूसरे एंड तक पहुंचा देते हैं, ठीक। सो पहेली क्या जानना चाह रही है, पहेली ask does it mean that heat will not be transferred if the two temperature of the two object is the same. Well पहेली थोड़ा सा वेट करो, पहले मैं अपने स्टूडेंट्स को कुछ समझाना चाहती हूँ, देन हम आगे बढ़ेंगे। चलिए, तो जो heat transfer है ना उसको आप तीन टाइप का समझ सकते हो, ठीक है। जैसे एक कंडक्शन, ठीक है, दूसरा रेडिएशन और तीसरा कन्वेक्शन, ठीक है। अब इस डायग्राम को आप ध्यान से देखिए, एक रॉड है जो कि डायरेक्टली फ्लेम के ऊपर है। अब रॉड कैसे गर्म होगी? अगर आपने फ्लेम के ऊपर रॉड को डायरेक्टली रख दिया तो आप देखेंगे कि कुछ देर तक आप उस रॉड को पकड़ सकते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद जहां से आपने उसको पकड़ा है वो पोर्शन भी गर्म हो जाएगा, लेकिन कब? कुछ देर के बाद। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है कंडक्शन की प्रोसेस के कारण। कंडक्शन की प्रोसेस क्या होती है मैं आपको आगे और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। अभी ये जानिए, हर एक बॉडी छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बनी हुई है। मान लीजिए कि ये जो रॉड है ये भी छोटे-छोटे इस तरीके के पार्टिकल से मिलकर के बनी हुई है। क्लियर? अब यहाँ से हीट आई, ये जो हीट है पहले इस पार्टिकल को गर्म करेगी, फिर अपनी हीट को आगे भेज देगी, दूसरा पार्टिकल गर्म होगा, फिर इस हीट ने आ, इस पार्टिकल के गर्म होने के बाद इससे जुड़ा हुआ जो दूसरा पार्टिकल था वो गर्म हो जाएगा, फिर इससे जुड़ा हुआ पार्टिकल गर्म होगा, और इस तरह से धीरे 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 हर एक पार्टिकल जो है वो अपनी हीट को ट्रांसफर कर रहा है अपने से जुड़े दूसरे पार्टिकल पर। तो ये कंडक्शन की प्रोसेस होती है और इस तरह से ये जो हीट है ना वो एक जगह से, ठीक है, यहाँ से कहाँ पहुंच गई, आपके दूसरे पॉइंट पर, ठीक है। जब पूरा टेम्परेचर बराबर हो जाएगा तो फिर फर्दर कंडक्शन नहीं होगा, ठीक है। वेल, अब ये तो हो गई कंडक्शन की बात। अब कन्वेक्शन क्या होता है, ठीक है, देखिए कन्वेक्शन मतलब दूर से हम क्या कर रहे हैं, जस्ट उसकी फ्लेम के ऊपर हमने हाथ रखा, ठीक है। सो कन्वेक्शन को समझने के लिए हम आ जाते हैं हमारे पानी के ऊपर। आपने यहाँ पर एक टब रखा है जो कि पानी से भरा हुआ है, ठीक है। अब नीचे आपने फ्लेम कर दिया ऑन, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ के जो मॉलिक्यूल थे क्योंकि वो डायरेक्ट कांटेक्ट में थे फ्लेम के, ठीक है, इसलिए वो गर्म हो जाएंगे, ठीक है। अब ये क्या होते हैं, ये गर्म होने के बाद कहाँ जाते हैं, ऊपर की तरफ, ठीक है। ये पहुंच जाएंगे कहाँ, ऊपर की तरफ, और इसके बाद का जो पानी का लेयर था अब वो गर्म होगा, फिर अगेन वो गर्म होने के बाद ऊपर चला जाएगा, फिर जो ऊपर वाले थे वो धीरे धीरे नीचे आएंगे, मतलब सर्कुलेशन होता है। नीचे वाले गर्म हुए ऊपर पहुंचे, जो उसके नीचे वाले थे फिर वो गर्म होकर ऊपर पहुंचे, और इस तरह से ये पूरा प्रोसेस चलता है, ठीक है। तो ऐसी प्रोसेस जिसमें जो पार्टिकल्स हैं वो अपने आप को गर्म करके पहले दूसरे पोजिशन पर पहुंचा देते हैं और फिर दूसरे पार्टिकल्स गर्म होते हैं, तो ये प्रोसेस आपकी क्या कहलाती है, कन्वेक्शन की, ठीक है। अब जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताऊं कि जब आप पानी का रॉड लगाते हो, पानी का इमर्शन रॉड होती है ना जिससे अपन पानी गर्म करते हैं, तो आप कभी-कभी ये महसूस करते होंगे कि आपने ऊपर बकेट लिया ये इस तरह से और ऊपर आपने वो रॉड को लगा दिया, ठीक है। ये बकेट है, दिख रहा होगा आपको ये रॉड, आपने यहाँ पर रॉड लगा दिया। अब आप क्या देखोगे कि नीचे का पानी तो ठंडा है लेकिन ऊपर का गर्म है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अगर आपने जल्दी बंद कर दिया तो ये जो कन्वेक्शन की प्रोसेस है ना वो पूरी नहीं हो पाएगी, जो पार्टिकल्स है वो अपनी ठंडी जगह पर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि क्या होता है गर्म चीज़ हमेशा ठंडे की तरफ जाती है, तो यहाँ नीचे का पानी ठंडा है, ऊपर का गर्म हो चुका है, तो ये गर्म नीचे आएगा और ये जो ठंडा है फिर गर्म होने के लिए ऊपर जाएगा, और ये जो प्रोसेस है इस तरह से चलती रहेगी और फिर पूरा पानी गर्म होगा। क्लियर हुआ? एक बार और अच्छे से समझिए इसको। देखिए मान लीजिए कि ये है आपका पानी का बकेट, ठीक है, ये पानी का बकेट है। वेल आगे आगे और कन्वेक्शन को समझेंगे, बस शॉर्ट में अपन फटाफट समझ लेते हैं। तो कन्वेक्शन में क्या होता है कि आपने यहाँ पर मान लीजिए रख दिया एक बर्नर, ठीक है, ये बर्नर ने इसको हीटअप किया, यहाँ पे पानी के जो मॉलिक्यूल्स थे वो गर्म हो गए। अब गर्म होने के बाद किस साइड पे चले गए, ये ऊपर की तरफ, ठीक है। अब यहाँ पे जो ठंडा जो ठंडे पार्टिकल्स थे अब वो आएंगे, फिर वो ऊपर की तरफ जाएंगे, ठीक है। मतलब अपन उल्टा भी कह सकते हैं कि अब नीचे क्योंकि गर्म हो चुका है, ठीक है, तो ये जो ठंडे पार्टिकल्स हैं वो नीचे की तरफ आएंगे, ठीक है, हॉट बॉडी की तरफ। अब हॉट टू कोल्ड जाता है तो ये इसलिए ये पूरा सर्कुलेशन होता जाएगा, और ये जो पूरा पानी है ना वो ये जो पूरा आपका पानी है वो धीरे धीरे से क्या होता रहेगा, गर्म होता रहेगा। चलिए, सो ये कन्वेक्शन की प्रोसेस और आगे मैं अच्छे से क्लियर करती हूँ। कन्वेक्शन मतलब सर्कुलेशन होना, ठीक है, पहले नीचे गर्म होगा, फिर वो ऊपर चला जाएगा, फिर नीचे गर्म हुआ, फिर मतलब पूरी प्रोसेस होगी और आपका पानी इस तरह से गर्म होता रहेगा, ठीक है। देन होती है रेडिएशन। रेडिएशन मतलब कि जिसमें आपको किसी मीडियम की जरूरत नहीं हो, जैसे कि यहाँ पे डायरेक्टली फ्लेम हमारे हाथ तक पहुँच रही है तो एक मीडियम हो गया। यहाँ पे रॉड है जो कि हीट को पहुँचा रही है, लेकिन यहाँ पे ना तो फ्लेम है ना ही कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है जिससे हम अपने हाथों को सेक रहे हैं दूर से, सिर्फ हमें रेडिएशन से क्या मिल रही है, एक आँच मिल रही है। तो यही कॉन्सेप्ट क्या होता है आपके सूर्य के साथ या सन के साथ होता है। जो रेडिएशन है वो हमारी अर्थ तक पहुँचता है, तो हमें अर्थ की जो डायरेक्ट फ्लेम है ना वो नहीं मिलती, हमें क्या मिलता है, सिर्फ उसका रेडिएशन मिलता है, ठीक है, क्योंकि अर्थ और जो आपका सन है उसके बीच में कोई भी मीडियम नहीं होता, तो डायरेक्ट रेडिएशन जो है वो हम तक पहुँच जाती है और हम उसको फील करते हैं। अर्थ में तो एटमॉस्फेयर है, लेकिन सन और अर्थ के बीच में कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, इसलिए सन का रेडिएशन हम तक आ जाता है। तो इस तरह से ये जो तीन चीजें हैं इनसे जो है हमारी heat transfer होती है। क्लियर? अब heat transfer कैसे हो रही है, मान लीजिए कि एक ऑब्जेक्ट कोल्ड है, ठीक है, और एक ऑब्जेक्ट आपका हॉट है, ठीक है। ये आपका कोल्ड को मैं ब्लू से रिप्रेजेंट कर दे रही हूँ और जो हॉट है उसको रेड से। अब आपने इन दोनों को बिल्कुल पास में रख दिया तो क्या होगा, मान लीजिए यहाँ पे जो टेम्परेचर था वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड था, ठीक है। अब धीरे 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 इसका टेम्परेचर जो पहले मान लीजिए कुछ भी नहीं रहा हो, अब वो धीरे धीरे कितना हो गया है, 35 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया है, ठीक है। अब हमने यहाँ पे बर्नर रख दिया, ठीक, इस बर्नर ने इसको गर्म किया। अब मान लीजिए कि इस ऑब्जेक्ट का जो टेम्परेचर है, ठीक है, वो बढ़ करके कितना हो गया, 38। तो फिर अब ये इसको 38 बना देगा। अब आपने क्या कर दिया, यहाँ से बर्नर को हटा दिया, ठीक। अब क्या मैं ये कह सकती हूँ, मतलब कि ये 38 डिग्री हो गया बर्नर से। अब मान लीजिए कि ये जो आपका ये वाला है वो 38 ना होकर के कितना होता, 37 डिग्री होता। अब आपने यहाँ से बर्नर को हटा दिया, ठीक है। तो अब ये 38 इस पर क्या पहुंचाएगा, 30, ये इसको और जब तक हीट अप देख करेगा जब तक ये 38 डिग्री ना हो जाए। इसके बाद क्या फर्दर ये heat transfer करेगा, यही आपकी जो पहेली वो पूछना चाह रही है। Does it mean the heat will not be transfer if the temperature of the two object is same? जी हाँ, अगर दो ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर बिल्कुल समान है, यहाँ पर भी 38 है, यहाँ पर भी 38 है, तो जो हीट है वो फिर ट्रांसफर नहीं होती, क्योंकि हीट हमेशा कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है, हॉट से कोल्ड की तरफ, ठीक है, हॉट बॉडी से कोल्ड की तरफ तब तक ट्रांसफर हो सक होती रहती है जब तक कि दोनों जगह जो हीट है वो समान ना हो जाए। इसको कैसे याद रखेंगे, इसके लिए मैंने आपको पहले भी बताया था, इसको आप पानी की बाल्टी से याद रखिए। एक बाल्टी है जिसमें फुल पानी भरा हुआ है, ठीक है, एक बाल्टी है जिसमें आधा पानी भरा हुआ है। अगर इसके बीच में मैं पाइप लगा दूं तो ये कब तक पानी को फ्लो करेगी, जब तक कि इन दोनों का जो लेवल है वो सेम ना हो जाए।
ठीक है, जैसे ही लेवल सेम हो जाएगा तो क्या पानी बहेगा? नहीं। उसी तरीके से हीट के साथ भी होता है। अगर दोनों बॉडी मिली हुई है, एक ठंडी है एक गर्म है, तो heat transfer तब तक होगी जब तक कि दोनों का टेम्परेचर बराबर नहीं हो जाए। जैसे ही टेम्परेचर बराबर होता है तो फिर, फिर हीट फर्दर ट्रांसमिट नहीं होती या ट्रांसफर नहीं होती, ट्रांसफर नहीं होती। ओके, करेक्ट वर्ड ट्रांसफर है। So heat always transfer from hotter end to the colder end. जैसे मैंने बताया हॉट से कोल्ड की तरफ आती है। There are the three modes through which the heat transfer from one end to another, namely conduction, convection and radiation. ये तीनों के नाम बिल्कुल याद रखिएगा। तीन मोड हैं जिससे heat transfer हो सकती है, कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कंडक्शन क्या होता है। ठीक है, तो आज हम किसको समझेंगे? कंडक्शन को। The process of transferring the of heat from the hotter end to the colder end of the object is known as conduction. Heat का एक hotter end से colder end तक पहुंचना क्या कहलाता है? कंडक्शन कहलाता है। Whenever a utensil is kept on flame, it become hot and the heat travel from the base of the utensil to its handle. ठीक है, वेल, देखिए अगर यूटेंसिल इस तरीके का बना हुआ है कि उसमें अपन ने, अ, कंडक्टिंग मटेरियल उसके हैंडल तक लगा के रखा हुआ है, कंडक्टिंग मतलब जो कि हीट को आसानी से कंडक्ट करें, ठीक है, तो क्या होगा अगर आपने यहाँ बर्नर लगा दिया तो धीरे-धीरे हीट कहाँ तक पहुंच जाएगी, उसके हीट, अ, हैंडल तक पहुंच जाएंगी। ऐसा क्यों होता है? This is due to the transfer of heat from the hotter base of the utensil to the cold, cold, uh, cold handle. ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो यूटेंसिल है उसमें जो हीट है वो उसके हॉट एरिया से लेकर के कोल्ड पॉइंट तक धीरे-धीरे पहुंचती है। When this pan is removed from the flame and keep aside, soon the utensil cools down. अब क्या होता है, जैसे ही आप इस पैन को क्या करते हो, आ, बर्नर से हटा देते हो तो धीरे-धीरे ठंडा होने लगता है। This is again due to the transfer of heat from the hot utensil to the cold surrounding. ये क्यों हो रहा है ऐसा? कंडक्शन। कंडक्शन होता है हॉट यूटेंसिल से लेकर के, हॉट पॉइंट से लेकर के कोल्ड पॉइंट तक, मतलब जो हीट है वो हॉट से लेकर के क्योंकि कोल्ड में ट्रांसफर हो रही है इसीलिए। Generally the heat is transferred in solids by the process of conduction. ये पॉइंट याद रखिएगा कि जो कंडक्शन की प्रोसेस है वो जनरली सॉलिड्स में होती है। ठीक है, it is the most important mode of heat transfer in solids than in liquid and gases. जो सॉलिड्स होते हैं उसमें सभी में हीट का ट्रांसफर कैसे होता है? कंडक्शन की प्रोसेस से होता है। ठीक है, but it is not necessary that all solids will conduct heat because there are many solids that are the poor conductor of heat. अब जरूरी नहीं है कि सारे ही सॉलिड्स जो है वो, आ, आपके हीट को कंडक्ट करें। कुछ ऐसे सॉलिड्स भी होते हैं जो कि पुअर कंडक्टर होते हैं, जैसे इलेक्ट्रिसिटी के साथ भी होता है, सभी में से करंट नहीं जा सकता, उसी तरीके से सभी से हीट नहीं जा सकती।
Material that allow heat to pass through them easily are known as the conductor of heat. For instance, all metals like aluminium, iron and copper are the conductor of heat. ठीक है, ये सारे एल्यूमिनियम, आयरन और जो कॉपर हैं वो सभी कंडक्टर हैं। किसके? ये सभी हीट के कंडक्टर हैं, याद रखिएगा, चाहे तो आप इसको शॉर्ट ले लीजिए। ठीक है, चलो ये हो गया। देन उसके बाद whereas those materials which do not allow the heat to pass through them easily are known as a poor conductor, like plastic, wood, water and air. ठीक है, ये सभी क्या है? बैड कंडक्टर हैं किसके? हीट के। ठीक है, इसलिए इसमें कंडक्शन की प्रोसेस नहीं हो सकती। They are also termed as insulator, इसलिए आप इसको हीट इंसुलेटर्स भी कह सकते हैं। कौन कौन से? Plastic, wood, water and air, they are the bad conductor of, uh, conductor. ठीक है, कंडक्शन की प्रोसेस इसमें नहीं हो सकती। Therefore, the concept of conduction is applicable to solids, that to only those solids which are good conductor of heat. इसीलिए जो हीट का कंडक्शन है वो सिर्फ कुछ ही सॉलिड्स में हो सकता है जो कि हीट के अच्छे कंडक्टर होते हैं। Clear? There is another term called the thermal conductivity which refers to the ability of conducting heat. अब थर्मल कंडक्टिविटी क्या होती है? The ability of conducting the heat. कोई मटेरियल कितना किसी मटेरियल को हीटअप कर पा रहा है, हीट को कंडक्ट कर रहा है, उसे हम कहते हैं उसकी थर्मल कंडक्टिविटी। याद रखिएगा थर्मल कंडक्टिविटी, ठीक है, ability to, uh, of conducting heat. It is a maximum in solids that are good conductor than liquids, which in turn has the greater thermal conductivity than gases, that is solid, liquid and gases. Well, thermal conductivity जो होती है वो solids में सबसे ज़्यादा होती है, फिर होती है liquid में और आखिर में होती है गैस में। मतलब कि थर्मल, अ, जो कंडक्टिविटी है, जो कंडक्शन है, वो सिर्फ सॉलिड्स में होता है। ठीक है, चलिए, तो अब ये तो अपन ने सॉलिड्स के बारे में बात कर ली। अब हम इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं कंडक्टिविटी को समझने के लिए कि कैसे कंडक्शन, कंडक्शन होता है। वेल, ये डायग्राम को ध्यान से देखिए। इस डायग्राम को आप क्या देख रहे हैं कि जो पार्ट बर्नर के पास में है वो सबसे पहले गर्म हो रहा है, फिर उसके बाद ये कहाँ पास हो रहा है, आगे की तरफ। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कंडक्शन में यही होता है। पार्टिकल जो कि हमारे बर्नर के पास है वो पहले गर्म होता है, फिर वो अपनी हीट एनर्जी जो है वो दूसरे पार्टिकल को ट्रांसफर करता है, वो पार्टिकल किसी और को ट्रांसफर करेगा। इस तरह से ट्रांसफर होते होते ये जो हीट है वो ए पॉइंट से बी पॉइंट तक पहुँच जाती है और इसी को हम कंडक्शन की प्रोसेस कहते हैं। वेल, अगर आप इसको और बेहतर तरीके से देखना चाहते हैं तो आप एक एक्टिविटी करके देखिएगा जो मैं आगे डिस्कस करूंगी। आपको कैंडल लेना है और एक, अ, मेटल का पार्ट लेना है और उसको इस तरह से आप देखेंगे तो मतलब केयरफुली आप उसको चेक करिएगा, धीरे-धीरे वो गर्म होगी, एकदम से नहीं होती। तो ये सिर्फ पार्टिकल क्योंकि हीट एक दूसरे के पास ट्रांसफ़र करने में टाइम लगाते हैं, इसलिए कोई भी ऑब्जेक्ट तुरंत गर्म नहीं होता। इसी को ही कंडक्शन की प्रोसेस कहते हैं। इसको समझने के लिए एक प्रैक्टिकल है, चलिए, एक कैंडल ली, एक अपन ने रॉड ले लिया है, एक साइड को अपन ने पॉइंट ए मान लिया और एक साइड को अपन ने पॉइंट बी मान लिया। इनिशियली जैसे ही आप कैंडल के ऊपर इस रॉड को रखोगे तो यहाँ का जो टेम्परेचर है और यहाँ का जो टेम्परेचर है, इन दोनों में डिफरेंस होगा। कैंडल के ऊपर वाले पॉइंट का टेम्परेचर ज़्यादा होगा और इधर जो एंड हमारे हाथ में है उसका टेम्परेचर कम होगा। Okay, then there is a temperature difference between, uh, TA and TB. Obviously बात है, TA का ज़्यादा, TB का कम। So in this the heat transfer will take place from A to B. ठीक है, अब यहाँ पर इसका मतलब ट्रांसफर कहाँ से कहाँ होगा? अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको रॉड में बताना है कि ट्रांसफर कहाँ से कहाँ हो रही होगी हीट, तो क्योंकि हॉटर एरिया ये है और कोल्डर एरिया ये है, तो हीट टी ए पॉइंट से टी बी पॉइंट तक जा रही होगी। Heat from, uh, side A starts losing heat and side B will be gaining heat. ठीक है, अब क्या होगा, अगर आपने कैंडल को हटा दिया, ठीक है, तो कैंडल को हटा देने के बाद अगर आपने तुरंत इस कैंडल को, अ, स्टार्ट कर दिया, ये पॉइंट गर्म हो गया, बाकी पूरी रॉड गर्म नहीं हुई और आपने कैंडल को अगर हटा दिया, तो ये जो पॉइंट जो कि आपका हीट, अ, जहाँ पर ज़्यादा थी वो धीरे-धीरे आगे की तरफ ट्रांसफ़र होती जाएगी। पॉइंट ए जो है वो धीरे-धीरे क्या होने लगेगा, अपनी हीट को लूज करता जाएगा और जो पॉइंट बी है वो हीट को गेन करता जाएगा। ठीक है, और क्या होगा कि पूरी रॉड में एक समान टेम्परेचर फिर मेंटेन हो जाएगा। Clear? So temperature at side A will decreases and the on side it will be increases because it's gaining the heat. But after some time the temperature will become equal on both side. मैंने आपको बताया क्यों, क्योंकि भाई टेम्परेचर अगर दोनों साइड पर, मान लीजिए यहाँ पर जितना टेम्परेचर है उतना धीरे धीरे अगर पूरी बॉडी में फैल जाता है, मतलब कि हर जगह अगर समान टेम्परेचर हो जाता है, तो फिर फर्दर कोई भी heat transfer नहीं होता और हर जगह एक जैसा टेम्परेचर महसूस होता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जब एक बार कोई ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर के बराबर टेम्परेचर कर लेता है तो फिर कोई heat transfer नहीं होता। This situation is called the steady state. ठीक है, इस सिचुएशन को क्या कहा जाता है? इस सिचुएशन को स्टडी स्टेट सिचुएशन कहा जाता है, मतलब कांस्टेंट। ठीक है, and after this no transfer of heat will take place because conduction comes into act only if there is a temperature difference. ठीक है, और इसके बाद कोई भी कंडक्शन नहीं होगा स्टडी स्टेट कंडीशन के बाद, क्योंकि कंडक्शन सिर्फ कब होता है? कंडक्शन सिर्फ तब होता है जब दो पॉइंट के बीच में टेम्परेचर का डिफरेंस हो। क्लियर हुआ कंडक्शन क्या है? चलिए, वेल, अब कन्वेक्शन प्रोसेस क्या होती है पहले मैं आपको ये समझाती हूँ, फिर मैं आपको आपके रियल लाइफ एग्जांपल्स बताऊँगी कि किस तरह से कन्वेक्शन की मेथड के थ्रू कोई भी चीज़ हीट अप होती है। ला-, ठीक है, लास्ट क्लास में हमने कौन सी मेथड सीखी थी? लास्ट क्लास में हमने सीखा था कंडक्शन के बारे में। ओके, सो कंडक्शन के बारे में हमने आपको क्या बताया था कि conduction is the process of heating of the element, ठीक है, by the process of conduction. ठीक है, इसमें क्या होता है, heat is conducted from one point to another point. अब इस कंडक्टेड वर्ड का मतलब आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा। कंडक्टेड का एक बार और मैं आपको अगर मतलब समझाऊं तो कंडक्टेड का मतलब होता है कि मान लीजिए कि एक एलिमेंट है जो कि गर्म होने वाला है, तो हीट कैसे ट्रांसफर होगी इस एलिमेंट में? मान लीजिए ये जो, अ, डॉट्स मैंने बनाए हैं ये उसके पार्टिकल है, तो हीट कैसे ट्रांसफर हो रही थी वहां पर? heat transfer हो रही थी एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल पर, फिर तीसरे, फिर चौथे, और इस तरह से ये पूरे के पूरे ऑब्जेक्ट पर फैलना शुरू हो जाती है और पूरा ऑब्जेक्ट गर्म हो जाता है। ठीक है, आया समझ में? इसीलिए क्या होता है कि अगर इनिशियली आप देखोगे तो यहाँ की हीट और इस पॉइंट की हीट में डिफरेंस होता है, क्योंकि कंडक्शन के प्रोसेस में हीट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ ट्रांसफर होती है। क्लियर? तो ये हमने आपको पहले वीडियो में बता दिया है। अब जो दूसरी मेथड है या फिर जो दूसरा इफेक्ट है हीट का, वो होता है कन्वेक्शन। ठीक है, तो पहले देख लेते हैं कि यहाँ डेफिनेशन क्या दी हुई है कन्वेक्शन की, ताकि आपको एग्जाम में लिखने के लिए प्रॉपर वर्ड्स मिल जाएं। उसके बाद मैं आपको समझाऊंगी कि आ, ताकि आपको लॉन्ग टर्म याद रहे। ठीक है, चलिए, the method of transferring heat by the movement of particle of substance, ठीक है, away from the source of heat is known as convection. ठीक है, क्या बोल रहे हैं ये? The method of transferring heat, ठीक है, हीट को ट्रांसफर करने की मेथड किसके, अ, किसके बा-, किसके द्वारा? By the movement of particle of substance. ठीक है, जितने भी हमारे पार्टिकल्स हैं ऑब्जेक्ट के, उनके मूवमेंट के कारण। ठीक है, अब देखिए जो कंडक्शन प्रोसेस थी, कंडक्शन प्रोसेस जो है वो सॉलिड मटेरियल में होती है। ठीक है, सॉलिड मटेरियल में होने की वजह से जब आप उसके एक एंड को गर्म करते हो तो हीट धीरे-धीरे उसके दूसरे एंड तक ट्रांसफर हो जाती है। अब जो कन्वेक्शन की प्रोसेस है ना, ये जो कन्वेक्शन की प्रोसेस है वो लिक्विड और एयर पार्टिकल्स में ज्यादा होती है। ठीक है, या आप ये कह सकते हैं कि जो कन्वेक्शन की मेथड है वो या तो लिक्विड में होगी या गैस में होगी। ठीक है, सो भाई अगर अपन लिक्विड की बात करें, ठीक है, तो लिक्विड के फ-, अ, में क्या होता है कि मान लीजिए कि ये आपका कंटेनर है, ठीक है, ये लिक्विड के पार्टिकल्स हैं जो कि यहाँ वहां इस तरह से फैले हुए हैं। अब डेफिनेशन क्या कह रही है, transferring of heat by the movement of particle. ठीक है, अब जब मैंने आपको कंडक्शन समझाया था तो पार्टिकल का मूवमेंट नहीं हो रहा था, पार्टिकल अपनी जगह पर ही था। ठीक है, सिर्फ ये क्या कर रहे थे, एक दूसरे से जुड़े हुए पार्टिकल्स को, मतलब मान लीजिए इस तरह से एक दूसरे से कनेक्टेड है, तो पहले हीट यहाँ गई, फिर इससे हीट इसको गई, मतलब एक दूसरे से सटे हुए हैं पार्टिकल्स इसके, तो वो एक दूसरे से क्योंकि, अ, अटैच है इसलिए इनकी heat transfer हो रही है। अब यहाँ पे पार्टिकल के मूवमेंट की वजह से, किसकी वजह से, due to the movement of particles of substance, ठीक है, किसी भी सब्सटेंस के पार्टिकल के मूवमेंट की वजह से, मतलब अब यहाँ पे पार्टिकल ही हीट को लेने के लिए मूव करेगा। Okay, away from the source of heat, ठीक है, away from the source of heat का मतलब क्या, क्या है ये अभी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। Away from the source of heat is known as convection. जब भी किसी सब्सटेंस के पार्टिकल मूवमेंट करते हुए हीट सोर्स से दूर जाते हुए अपना पूरे बॉडी को हीटअप कर लेते हैं तो हम उसके क्या कहते हैं, उसे कन्वेक्शन की मेथड कहते हैं। It take place only in liquid and gases. ये सिर्फ किस में होता है, ये पॉइंट्स बिल्कुल ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये सिर्फ लिक्विड में होता है और गैस में होता है, ठीक है। डेफिनेशन पर भी मैं इतना ज्यादा जोर इसलिए दे रही हूं ताकि आपको याद रहे, ठीक है। Transferring of heat by the movement of particles away from the source, ठीक है, away from the source of heat, ये बिल्कुल दिमाग में आपको बैठाना है। अभी जब आपको मैं और क्लियर करूंगी तो ज्यादा अच्छे से ये डेफिनेशन आपके दिमाग में और बैठ जाएगी, ठीक है। On heating the water the part of its inner the flame gets heated up and expands, due to which it becomes less dense and consequently rises up. चलिए इस पॉइंट को समझने से पहले मैं आपको कुछ अलग तरीके से और बेहतर तरीके से समझाती हूँ। मान लीजिए कि एक इस तरीके का, वन सेकेंड, एक इस तरीके का बीकर है या फिर आ, कंटेनर है जिसमें कि क्या भरा हुआ है, जिसमें कि पानी भरा हुआ है, ठीक है। चलिए पानी को अपन किसी और कलर से डिनोट कर देते हैं ताकि आपको चीजें ज्यादा क्लियर हो, ओके। अब यहाँ पे हमने नीचे एक फ्लेम लगा के रखी हुई है, ओके। अब देखिए कन्वेक्शन की प्रोसेस में मैंने आपको क्या बताया कि कन्वेक्शन की जो प्रोसेस है वो या तो लिक्विड में होती है, ठीक है, या फिर गैस में होती है। तो अभी हम एक लिक्विड का एग्जांपल लेके समझ रहे हैं, ठीक है। सो, अब यहाँ पे मैंने गैस फ्लेम को ऑन किया। अब यहाँ पे जो नीचे की तरफ पानी के पार्टिकल्स हैं, ठीक है, ये सबसे पहले क्या होंगे, इससे कांटेक्ट में आएंगे, ठीक है। अब पानी के लिए एक बात बता दूं कि जो पानी है या जो वाटर है वो हीट का बैड कंडक्टर होता है, ठीक है। वाटर इज बैड, या आप इसको पुअर भी लिख सकते हैं, पुअर कंडक्टर ऑफ हीट, ठीक है। अब पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है, इसके कारण क्या होता है कि ये जो हीट है उसे तुरंत ही अपने पूरे पार्ट में जाने नहीं देता। मतलब कि जो भी हीट यहां से निकल के आएगी ना, वो इस तरह से पूरे पानी में नहीं जा पाती, ठीक है। सो क्या होता है फिर, कैसे पानी गर्म होता है जब हीट नहीं जा पाती तो? तो वेल, हर एक जो सब्सटेंस है, चाहे हम लिक्विड की बात करें या वो गैस की बात करें, वो सभी पार्टिकल्स से मिलके बने हुए हैं। अगर पानी की बात करें तो उसमें भी कुछ इस तरह के छोटे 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 से पार्टिकल्स होंगे, ठीक है। तो वो पार्टिकल जो कि फ्लेम के या फिर जो आपकी हीट है उससे जस्ट कैसे होंगे, उससे जस्ट सरफेस से मिले हुए होंगे। मतलब सरफेस पर प्रेजेंट जो पार्टिकल है, सबसे पहले वो क्या करेंगे, सबसे पहले वो यहाँ से आने वाली हीट को लेना शुरू कर देंगे, ठीक है। आगे भले ही पास ना होने दो। गुड कंडक्टर कब होता, जब वो अपने बॉडी से पूरे हीट को जाने देता, लेकिन यहाँ पे वो क्योंकि बैड कंडक्टर है इसलिए क्या होगा कि धीरे धीरे ये हीटअप होगा और आगे तुरंत ये अपनी हीट को पास नहीं होने देगा। तो अब यहाँ के जो पार्टिकल्स हैं ना, ये क्या करेंगे, यहाँ से आने वाली हीट को धीरे धीरे लेना शुरू कर देंगे, ठीक है। On heating the water the part of it near the flame gets heated up and expands due to which it becomes less dense, ठीक है। क्या होता है कि ये जो पार्ट फ्लेम के बिल्कुल पास में है वो धीरे-धीरे गर्म होगा और फिर वो धीरे-धीरे एक्सपांड होने लगेंगे, ठीक है, जिसकी वजह से वो थोड़े कम डेंस हो जाएँगे, उनकी जो डेंसिटी है वो कम हो जाएगी, ठीक है। या आप इसे ये समझ सकते हैं कि ये थोड़े से कम डेंस होने की वजह से हल्के हो जाएँगे और ये कहाँ पर पहुँच जाएँगे, एक्सपांड होकर के ऊपर की तरफ, ठीक है। तो अब क्या हुआ, ये वाले जो पार्टिकल्स थे अब ये क्या हो गए हैं, अब ये हीटेड अप हो गए हैं। हीट अप होने की वजह से क्या हो जाएँगे, एक्सपांड हो जाएँगे, तो थोड़े सा हल्के हो जाएँगे, जिसकी वजह से ये कहाँ पहुँच जाएँगे अब, ऊपर की तरफ, ठीक है। तो ये पार्टिकल कहाँ चले गए, ये जो पार्टिकल्स थे ये पहुँच गए हीट अप होकर के ऊपर, ठीक है। अब इसके बाद भी एक ना एक पानी की लेयर होगी, ठीक है। तो मान लीजिए ये जो लेयर थी जो कि यहाँ पे थी, ठीक है, अब ये यहाँ से जा चुकी है, तो अब यहाँ पे कौन सी लेयर आ जाएगी, यहाँ पे इसकी दूसरी लेयर आ जाएगी, ठीक है। अब ये दूसरी लेयर फिर क्या होगी, फिर ये दूसरी लेयर हीट अप होगी और फिर ये भी हल्की होकर के ऊपर की तरफ पहुँच जाएगी। कब, हीट अप होने के बाद। हीट अप होने के बाद क्या होता है, पार्टिकल एक्सपांड होता है और उसकी डेंसिटी वो लेस डेंस हो जाता है और फिर वो ऊपर की तरफ चला जाता है। क्या याद रखना है आपको, पार्टिकल एक्सपांड होगा, लेस डेंस होगा और अपने पोजीशन से ऊपर की तरफ राइस अप हो जाएगा, ऊपर की तरफ चला जाएगा, ठीक है। तो अब ये जो नेक्स्ट लेयर थी वो भी ऊपर चली गई, ठीक है। अब उसके बाद मान लीजिए एक और कोई लेयर है, ठीक है, ये वाली लेयर, तो अब ये लेयर नीचे की तरफ आ जाएगी, ठीक। मतलब समझ रहे हैं आप कि एक लेयर के एक बाद एक लेयर गर्म हुई, फिर वो ऊपर चली गई, फिर दूसरी लेयर हुई, फिर वो, मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद ये पूरा पानी जो है वो धीरे धीरे इसी तरीके से क्या हो जाएगा, इसी तरीके से जो पूरा पानी है वो हीट अप हो जाएगा, ठीक है।
समझ में आया क्या होता है लेयर टू लेयर? ठीक है, एक पार्टिकल की लेयर गर्म हुई, फिर वो ऊपर चली गई, फिर उसके जस्ट ऊपर जो थी, मान लीजिए एक लेयर ये है, एक लेयर ये, ये गर्म हुई, ये ऊपर पहुँच गई, तो ये नीचे वाली गर्म होगी, फिर ये ऊपर चली जाएगी, फिर इनके बीच में जो होगी, तो इस तरह से ये जो कन्वेक्शन की पूरी प्रोसेस है ये यहाँ पे कंप्लीट होती है, एक सर्कुलर मोशन की तरह, सर्कुलर मूवमेंट की तरह। ठीक है, ये पूरा पानी जो है वो धीरे धीरे गर्म होता है। अब ये जो सर्कुलेट सर्कुलेशन है ये कब तक चलता रहता है? जब तक कि आपका पूरा जो पानी है इसके अंदर वो गर्म ना हो जाए। जब एक बार पूरा सर्कुलेट होकर के ये पूरे पूरा इसकी जो लेयर्स हैं, सारे पार्टिकल्स जब इसके आ, गर्म होकर के मूवमेंट करना शुरू कर देंगे, तो एक पॉइंट के बाद एक टेम्परेचर पर जब सब गर्म हो चुके हैं तो फिर उसके बाद उनका बॉयल होना शुरू हो जाता है। समझ में आया? तो यही होती है कन्वेक्शन की प्रोसेस, जिसमें layer to layer heat up होकर के राइस अप होती है, फिर दूसरी लेयर होती है और फिर तीसरी लेयर, और इस तरह से पूरा सर्कुलेटिंग मोशन जो है वो चलता रहता है और ये जो पार्टिकल है वो पूरी तरीके से हीट अप होते रहते हैं। क्लियर? यही चीज किसमें होती है? यही चीज एयर में भी होती है। एयर भी क्या करती है, जैसे कि सोर्स ऑफ हीट है, ठीक है, तो सोर्स ऑफ हीट के पास वाली जितनी भी एयर होगी वो गर्म हो जाएगी, ठीक है, उसके बाद उसके पीछे वाली, उसके पीछे वाली, और इस तरह से जो एयर है वो गर्म होती रहती है। अब डिपेंड करता है कि सोर्स ऑफ हीट कितना बड़ा है। अगर ज्यादा बड़ा है तो फिर भाई आ, जो आपका हीट है वो ज्यादा एयर में पहुंचेगी, लेकिन छोटी सी कैंडल की अगर बात करोगे तो जस्ट उसके ऊपर वाली एयर जो है, या जो उसके ऊपर वाला हिस्सा है जहां पर कुछ एयर होगी, बस वही गर्म होगी। ठीक है, तो अगर अपन कन्वेक्शन के और लिक्विड कन्वेक्शन की या या गैस कन्वेक्शन की बात करें कि मतलब ऐसे कौन-कौन से एग्जाम्पल्स हैं जिसमें कि कन्वेक्शन होता है, तो जब भी आप किसी चीज को गर्म करते हो, जैसे अगर आप कॉफी मग को स्टीम अप करते हो या फिर आप पानी को बॉईल करते हो, तो इन सभी में क्या लगता है, इन सभी में कन्वेक्शन की प्रोसेस होती है। तो आज आप जब ये वीडियो को देख लें तो उसके बाद आप जब पानी आपका गर्म हो रहा हो तो उसको ध्यान से देखिएगा, पार्टिकल्स आपको ऐसे बबल्स के फॉर्म में दिखेंगे, फिर उसके बाद वो अपने स्पेस को छोड़ते हैं और पूरा सर्कुलेशन होता रहता है। ठीक है, इसी तरीके से जब आप दूध गर्म करते हैं या चाय गर्म करते हैं, ठीक है, तो इन सभी जगह पर क्या होता है, सभी जगह पर कन्वेक्शन की प्रोसेस ही होती है। एयर की बात करें तो जो आपका एयर में अगर आप सी सर्कुलेशन को देखोगे, ठीक है, सी वाटर को देखोगे तो वहां पर आपको हवाओं में सब, आ, ये फर्क समझ में आएगा। ठीक है, या फिर आप अपने घर में आ, जैसे अगर आपने आग जला के रखी है, ठीक है, बड़े से एरिया में, एक कमरे के अंदर, ठीक है, तो क्या होता है कि तुरंत जैसे आप आग जलाते हो तो पूरा कर-, कमरा जो है आपको गर्म महसूस नहीं होता, लेकिन आप जब उसके पास जाते हो तो गर्म लगता है। लेकिन अगर आपने एक घंटे के लिए उस आग को जला के छोड़ दिया तो आप ये महसूस करोगे कि कमरा पूरा गर्म है। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो एयर उसके पास में है पहले वो गर्म हो रही है, फिर वो दूर जा रही है, फिर दूसरी आ रही है। इस तरह से ये जो एयर है वो सोर्स के पास आती हुई गर्म होती हुई पूरे रूम में फैल जाती है। I hope ये चीज क्लियर हुई होगी। तो ये जो कन्वेक्शन है ना वो किसके साथ होता है? लिक्विड के साथ होता है और गैस के साथ होता है। तो सॉलिड कैसे हीटअप होते हैं तो हमने पहले ही पढ़ चुके हैं। सॉलिड्स जो हैं वो कंडक्शन की प्रोसेस से हीटअप होते हैं। क्लियर? कन्वेक्शन अभी इतना समझ में आया? चलिए, so this creates a vacuum and the, uh, cold water from the side slides down to occupy the space near the flame. ठीक है, ये वही बता रहे हैं कि एक तरीके का वैक्यूम क्रिएट हो जाता है। वैक्यूम क्रिएट होने से जो आपका, अ, गर्म पानी है वो ऐसे वैक्यूम के फॉर्म में ऊपर जाएगा। आप इसको आँखों से भी देख सकते हो, जब आप पानी को बॉईल करोगे तो आपको ऐसे बबल, बड़े-बड़े बबल भी, अ, दिखते हैं। ठीक है, so this creates a vacuum and the cold water from the side slides down to occupy the space near the flame. ठीक है, तो आप अपने वर्ड्स में आई होप अब ये समझा पाएँगे पूरा कन्वेक्शन की process. So this water also gets heated up and rise. Again the cold water slides down. So it's a cycle that continues again and again until the until and unless the entire water is heated up. जैसा मैंने आपको बताया कि ये कंटिन्यू प्रोसेस कब तक चलती रहती है, जब तक कि आपका जो कंटेनर है या जिसमें भी आप पानी को बॉईल कर रहे हैं पूरा पानी जब तक गर्म नहीं हो जाएगा ये पूरी प्रोसेस चलती रहती है। ठीक है, so the air too gets heated up by this process. जैसे मैंने आपको बताया कि ये देखिए कन्वेक्शन की प्रोसेस ये नीचे यहाँ पर समझा रहे हैं आपको। ठीक है, मैं अभी आपको और समझा देती हूँ उसको। तो अभी अपन पहले एयर की बात कर लें। So the air gets too gets heated up by this process. The air near the heat source gets heated up and rises. ठीक है, जैसे कि पानी जो है सोर्स के पास का पानी पहले वो गर्म होता है और ऊपर की तरफ चला जाता है। ठीक है, उसी तरीके से हीट के साथ भी यही होता है। हीट के साथ क्या होता है, सॉरी, उसी तरह से एयर के साथ भी यही होता है कि पहले सोर्स के पास जो एयर है वो गर्म होती है, फिर वो ऊपर उठ जाती है, फिर उसके बाद वाली जो एयर है वो गर्म होती है, फिर वो ऊपर उठ जाती है। ठीक है, the cold air from the side slides to occupy the space. ठीक है, अब ये जो कोल्ड एयर है जब गर्म एयर अपनी जगह छोड़ देती है तो फिर कोल्ड एयर आकर उसकी जगह ले लेती है और ये सर्कुलेशन चलता रहता है। In this way the air gets heated, और इसी तरीके से जो एयर होती है वो हीट हो, हीट अप होती है। Due to this reason the air just above the flame of candle is hotter than the air at the side. ठीक है, अब देखिए जस्ट फ्लेम के ऊपर वाले अगर आपने कैंडल को जलाया ठीक है, तो यहाँ पे मौजूद जो एयर होगी ना वो ज्यादा हीटेड अप होगी एज कंपेयर टू इसके, क्योंकि पहले ये वाली जो एयर है, ठीक है, जो फ्लेम के जस्ट ऊपर है, तो अकॉर्डिंग टू कन्वेक्शन रूल पहले ये गर्म होती है, फिर ये कहाँ जाती है, इस डायरेक्शन में, उसके बाद ये वाली यहाँ पहुंचेगी। समझ में आया? जब ये गर्म हो जाएगी तो इसके बाद वाली जो होगी वो पहुंचेगी। तो इस तरह से ये जो पूरी प्रोसेस है वो चलती रहती है। और अगर मान लीजिए इतना हिस्सा है तो ये पूरे के पूरे हिस्से में मौजूद जितनी भी एयर है वो हीटअप होती जाएगी। ठीक है, तो आपको दोनों ही केसेस में याद रखना है कन्वेक्शन के, चाहे आप गैस की बात करें चाहे आप लिक्विड की बात करें, सोर्स के जस्ट ऊपर की सरफेस सबसे पहले हीटअप होती है, उसके बाद वो ऊपर की तरफ उठ जाती है ताकि जो दूसरी लेयर है, चाहे वो पानी की लेयर की बात कर रहे हो चाहे वो एयर की बात कर रहे हो, वो गर्म हो जाए। ठीक है, आया समझ में, क्लियर हुआ? चलो, सो यहाँ पर अपन ने कन्वेक्शन को समझा है। मैं आपको एक और एग्जांपल को के थ्रू कन्वेक्शन कंडक्शन दोनों को समझाती हूँ और रेडिएशन तो मैं आगे आपको पढ़ाऊंगी ही। चलिए, तो सबसे पहले अभी आप रेडिएशन को ना भी समझ, समझना चाहें तो पर आपको कन्वेक्शन और कंडक्शन समझ में कैसे आएगा। वेल, आपको क्या करना है, गैस ऑन करके आप क्या करिए, एक एस, इस तरीके के कंटेनर को अपने गैस बर्नर पर रखिए जिसका जो हैंडल है ना वो भी कैसा हो, वो भी मेटल के मटेरियल का हो, ठीक है, ताकि जो हीट वगैरह है वो हमें महसूस हो सके। वेल, अपन ने क्या किया, यहाँ पे पानी को भर के रख दिया। अब आप ये देखिए पानी कैसे गर्म होगा, सबसे पहले ये लेयर गर्म होगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर ये जो ऊपर की जो ठंडी लेयर है वो नीचे आएगी। आप एरो से देखिए ध्यान से, गर्म वाले ऊपर जा रहे हैं और ठंडे वाले नीचे। ये पूरी प्रोसेस चलते चलते सारी चीज गर्म हो गई और ये यहाँ पे हो जाता है बॉइलिंग वाटर आपका कन्वेक्शन का एग्जाम्पल। ठीक है, पानी जो गर्म होता है वो कन्वेक्शन का एग्जाम्पल है। कंडक्शन का एग्जाम्पल उसी जो आपका कंटेनर है उससे आप कैसे समझेंगे, तो उसी से आप ऐसे समझेंगे कि जो हैंडल होता है वो धीरे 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 धीरे, अब ये हैंडल जो है वो इससे कनेक्टेड है, ठीक है, अब ये जो पतीला है या फिर ये जो आपका कंटेनर है ये गर्म हो रहा है, मतलब इसमें भी हीट आ रही है। ठीक है, अब ये जो हीट है वो कैसे कहाँ ट्रांसफर हो जाएगी, इस हैंडल में। किस लॉ से, कंडक्शन के लॉ से, क्योंकि कंडक्शन का लॉ क्या कहता है, जब एक पार्टिकल अगर हीटेड अप है तो उसकी जो हीट है वो उसी से जुड़े दूसरे पार्टिकल में क्या होती है, ट्रांसफर होती है। तो ये हीट इससे निकल करके इस पार्टिकल में चली जाएगी। तो उसी तरीके से ये जो हीट है वो कहाँ चली जाएगी, अब ये जो हीट है वो इस हैंडल में चली जाएगी और धीरे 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 आप ये देखोगे कि पहले इतना हिस्सा, फिर उसके बाद का हिस्सा और आखिरी में आपको पूरा, अगर आप बहुत देर तक उस कंटेनर को इस पर रखते हैं तो ये आपको गर्म लगेगा। ठीक है, वेल अगर आप ये सब एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो आप अपने बड़े, अपने साथ अपने मम्मा को या पापा को ही रखें, अकेले में ये बिल्कुल भी ना करें क्योंकि आपका हाथ भी जल सकता है। ठीक है, कल ही मैंने आपको बताया था कि कितने टेम्परेचर पर हमारा जो हाथ है वो जल सकता है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्रीवियस वीडियो में देखें।
तो ये यहाँ से हमें कन्वेक्शन भी समझ में आ रहा है और कंडक्शन भी समझ में आ रहा है। तो आई होप दोनों ही आपको याद रहेंगे। कन्वेक्शन के लिए याद रखिएगा, सिर्फ लिक्विड और गैस में होता है। कंडक्शन की जो प्रोसेस है वो सॉलिड्स में होती है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्लास में या जो नेक्स्ट वीडियो हमारा होगा वो होगा बेस्ड ऑन रेडिएशन, कि रेडिएशन की प्रोसेस क्या होती है, ठीक है। टिल देन आपको क्या करना है, आपको कन्वेक्शन के और एग्जाम्पल देखना है। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर मैं लिक्विड की बात करूं तो लिक्विड में हम पानी को बॉईल करते हैं, चाय को बॉईल करते हैं, ये सभी कन्वेक्शन के एग्जाम्पल्स हैं। और अगर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। एयर में कन्वेक्शन को भी आप मुझे बताएं कि आपने कहाँ कहाँ इस तरीके का देख एग्जाम्पल देखा है जहाँ पे एयर हमारी जो है वो हीटअप होती है, ठीक है। जैसे हॉट एयर बलून जो है वो भी इसका एग्जाम्पल है, ठीक। और एग्जाम्पल आप निकालिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अब ऐसी जगह जहां पर कोई भी मीडियम ना हो, मीडियम मतलब जैसे एयर भी एक मीडियम है, वाटर भी एक मीडियम है और सॉलिड वगैरह, तो ये सब मीडियम्स है ही, मतलब जिसके थ्रू होते हुए जो हीट के पार्टिकल्स है, जो हीट है वो ट्रांसफर हो जाए, ठीक है। अब अगर हम बात करें सन की और हमारी अर्थ की, ठीक है, तो सन और अर्थ के बीच में कोई मीडियम नहीं है, ठीक है। अर्थ पर आकर के उसे ज़रूर मीडियम मिल जाता है, एटमॉस्फेयर जो है हमारा एक मीडियम का काम करता है। लेकिन अगर अपन स्पेस की बात करें तो स्पेस में जैसा आप डायग्राम में देख पा रहे हो कोई भी मीडियम नहीं होता है। तो ऐसे कंडीशन में किस तरह से जो सन की एनर्जी है वो हम तक पहुंचती होगी? तो वेल, आपने कभी आग जलाई होगी, ठीक है। अब जब आप आग जलाते हैं तो जस्ट उसके ऊपर आप क्या करते हैं, मान लीजिए कि आपको कोई भी चीज़ खाना है, जैसे जनरली लोग क्या करते हैं, पिकनिक बनाते हैं और उसके ऊपर या तो चाय गरम करते हैं या फिर टोमेटो को ऐसे सेकते हैं या पोटैटोज़ को ऊपर से ऐसे सेकते हैं। किस तरह से, अगर मैं आपको बताऊं, मान लीजिए कि ये आपने फ्लेम जलाई हुई, ये लकड़ियाँ है, ठीक है, और यहाँ पे फ्लेम जल रही है, ठीक है। अब देखिए, आपको कोई भी चीज़ पकानी है तो आप कौन सी मेथड यहाँ पर यूज़ करोगे, आप करोगे यहाँ पर कन्वेक्शन की प्रोसेस, ठीक है। कन्वेक्शन की प्रोसेस में क्या होगा, इसके ऊपर अगर आपने कोई भी ऑब्जेक्ट को ऐसे फंसा करके रख दिया तो वो धीरे धीरे क्या होगा, हीटअप होगा, ठीक है। और कंडक्शन मतलब बिल्कुल आप उस फ्लेम पर जाकर के कुछ चीज़ रख दो, जैसे अगर आपने एक रॉड को रख दिया तो ये जो है वो कन्वेक्शन कंडक्शन के थ्रू धीरे धीरे हीटअप हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट के थोड़े से ऊपर क्या करती हूँ, फ्लेम के जस्ट ऊपर जहाँ पर हीट ऑलरेडी रहती है वहाँ पे मैंने क्या कर दिया, एक मेरा ऑब्जेक्ट रख दिया जिसको मैं क्या करना चाहती हूँ, पकाना चाहती हूँ, तो मैं उसके ऊपर रख दूंगी। तो यहाँ से हो जाएगा ये कंडक्शन, ठीक है, ये हो जाएगा आपका कन्वेक्शन, है ना। अब आती है बारी रेडिएशन की। तो आप बैठे हैं यहाँ, ठीक है, इतनी दूरी पर, है ना, और ये हीट जो है वो कहाँ पर, कहाँ जा रही है, डायरेक्ट इसकी जो फ्लेम है वो ऑब्जेक्ट पर जा रही है और इस फ्लेम के ऊपर हमने एक रॉड को रखा हुआ है तो ये भी गर्म हो रही है। अब लेकिन आप जब दूर पर बैठते हो तो आपको फिर भी क्या होती है, हीट महसूस होती है, गर्मी महसूस होती है। तो ये किसकी वजह से होता है, तो ये वजह होती है रेडिएशन की, ठीक है। तो सन भी जो है, ठीक है, इसी तरीके से कोई भी जो हॉट ऑब्जेक्ट होता है उससे निकलती है अल्ट्रावायलेट रेज, या फिर आप ये कह सकते हो ऐसी रेज जिसको हम देख नहीं सकते, ठीक है, तो वो उन रेज को हम रेडिएशन कहते हैं और उसी रेडिएशन की वजह से क्या होता है, हमें हीट महसूस होती है। और यही जो फिनोमिना है वो हमारे सन के साथ होता है, ठीक है। सन को भी कोई मीडियम नहीं मिलता कि जिसके थ्रू वो, जैसे अगर एयर होती तो पहले वो एयर को वार्म अप करता, वो एयर जो है वो हम तक आती और हमें गर्मी फील होती, लेकिन यहाँ तो मीडियम है ही नहीं। लेकिन आपको तो पता है कि आप सन को एक आग का गोला भी कह सकते हैं, ठीक है। तो सन जो है वो हमारी अर्थ से कितना ज़्यादा बड़ा है कि उसमें कई सारी, ठीक है, हंड्रेड से ज़्यादा, मतलब कई लाखों उसमें धरतियाँ अपनी जो है, अपनी जो अर्थ है वो आ सकती हैं, ठीक है, इतना बड़ा है आपका जो सन है, ठीक है। सो, ये जो सन है, जो आग का गोला है, जो कि हमसे काफ़ी दूर है, ठीक है, वो क्योंकि एक गर्म ऑब्जेक्ट है तो उससे निकलने वाली जो रेडिएशन है वो हम तक आती है, ठीक है। आप ये सोचें कि सूर्य की जो किरणें हैं वो आ, क्या आ रही हैं, सूर्य से निकलने वाला कुछ आ, आग है या समथिंग है, तो वो ये सब नहीं होता है, वो सब क्या है, रेडिएशन है, ठीक है। ये तो बस जल रहा है और ये जो लाइंस आ रही है ना, ये उसके रेडिएशन है। रेडिएशन को समझने के लिए क्या बताया मैंने कि जब आप आग के पास बैठते हो और आप आग से दूर हो और आग से कुछ निकल के आपके पास आ भी नहीं रहा है, लेकिन फिर भी आपको गर्मी महसूस होती है ना, तो वही कॉन्सेप्ट जो है, वही रेडिएशन जो है वो क्या होता है, वो सन का होता है। तो जो सन की एनर्जी है वो रेडिएशन के फॉर्म में हम हमारी अर्थ तक पहुंचती है। अब अर्थ में आकर के क्या होता है, अर्थ में आकर के क्योंकि एटमॉस्फेयर होता है तो उसमें फिर कन्वेक्शन की जो प्रोसेस है वो हो सकती है एयर के साथ में और अपना जो भी पानी है अपने अर्थ के ऊपर अवेलेबल उनके साथ में, ठीक है। तो ये मेथड है आपकी रेडिएशन की method. So the heat given off from the sun cannot reach us by the process of conduction or convection, क्योंकि जो हीट है हमारे सन की वो हम तक कंडक्शन से या फिर कन्वेक्शन से नहीं पहुंच पाती है, because both the process require a medium to transfer the heat, but due to the absence of medium such as air in maximum layer of space between the earth and the sun, the process cannot transfer the heat to the earth. Okay, so क्या होता है, हीट जो है अर्थ तक किसी वैक्यूम के ना होने की वजह से कन्वेक्शन और कंडक्शन के थ्रू नहीं आती है, इसलिए वो किसके थ्रू आती है, रेडिएशन के थ्रू।
At this moment, the another process called the radiation comes into the act to transfer the heat radiated by the sun to the earth. Okay? तो सन से आने वाली जो भी अपनी हीट है वो रेडिएशन के थ्रू हमारी अर्थ तक पहुँचती है। Clear? So this heat transferring process does not require any medium. ये जो रेडिएशन की प्रोसेस होती है इसके दो तीन पॉइंट आपको याद रखना है। पहली चीज तो ये कि सन की जो एनर्जी है या जो सन की जो हीट है वो हम तक कन्वेक्शन या कंडक्शन के थ्रू नहीं पहुँच सकती, तो क्योंकि उस दोनों ही प्रोसेस में मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है और हमारी अर्थ और सन के बीच में कोई भी मीडियम नहीं होता है, इसलिए तीसरी प्रोसेस रेडिएशन के थ्रू सन की जो हीट है वो हमारी अर्थ तक पहुँचती है। वेल, इस रेडिएशन के प्रोसेस में हमें किसी भी तरीके का मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। These are the form of electromagnetic wave, क्योंकि ये एक्चुअल में क्या होती हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होती है ये अभी आप इस क्लास में तो नहीं, लेकिन जब आप नाइन्थ क्लास में जाएँगे तो जरूर पढ़ेंगे। तो फिलहाल आपको सिर्फ ये टर्म याद रखनी है कि ये जो रेज हैं वो कौन सी रेज होती हैं, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं। Their characteristics is that they can travel through the vacuum and travel with the speed of light. ठीक है, ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है ना, ये वैक्यूम में जहाँ पे कोई मीडियम नहीं है वहाँ पर ट्रेवल करती हैं और इसकी स्पीड कितनी होती है, इनकी स्पीड लाइट की स्पीड के बराबर होती है। और आपको पता होना चाहिए कि लाइट की स्पीड क्या होती है। लाइट की स्पीड होती है three into ten to the power eight metre per second. एक सेकेंड के अंदर वो थ्री इंटू एट मीटर्स को कवर कर लेता है। आया समझ में? एक सेकेंड के अंदर सोचिए। तो यही स्पीड जो है वो किसकी होती है, इन रेडिएशन से आने वाली वेव्स की, जिसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कहते हैं। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स क्या हैं, ये वैक्यूम में आसानी से ट्रेवल कर लेती हैं और इनकी स्पीड किसके बराबर होती है, लाइट के जैसी। So this propagation of heat from sun to earth involve both electric field represented by E and magnetic field represented by B. Well, ये जो हीट का हमारी सन, हमारे हीट से सन से, सन से निकल के अर्थ तक पहुँचने के लिए जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं ये मैग्नेटिक फील्ड को और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों को इन्वॉल्व करती है। अब आपको ये मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है ये आगे की क्लास में बेहतर तरीके से समझ में आएगा। ठीक है, बस आपको लेकिन मैं जब आप एक चैप्टर पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक सर्किट, ठीक है, जिसमें आपको इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में समझ में आ जाएगा। ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड के लिए अभी आपको थोड़ा सा और इंतजार करना है। बस आप ये समझ लीजिए कि अगर किसी मैट या कंडक्टर के थ्रू अगर करंट जा रहा है तो उसके आसपास ना एक फील्ड बन जाती है जिसको इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। इसी तरीके से मैग्नेट के आसपास भी एक एरिया होता है जिसको मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं, जिसकी वजह से वो क्या करती हैं, दूसरी चीजों को अपनी तरफ अट्रैक्ट, दूसरी चीजों मतलब या फिर मेटल जो है उसको उस अट्रैक्ट करती है जिससे वो मूव हो जाता है। बस इतना अभी काफी है। तो वेल, आपको समझ में आया कि रेडिएशन की मेथड कहाँ होती है। रेडिएशन की जो प्रोसेस है वो है सन और अर्थ के बीच में।
अगर हमारी हीट डायरेक्टली किसी मीडियम से नहीं पहुंच पा रही है तो वो रेडिएशन, रेडिएशन तक पहुंचती है। ये जो रेडिएशन के थ्रू आने वाली लाइट, ये जो वेव्स हैं, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों इन्वॉल्व होती हैं। ये वैक्यूम में ट्रेवल कर सकती हैं और इनकी स्पीड कितनी होती है, three into ten to the power eight metre per second. याद रहेगा, याद रखना ही है, ठीक है। तो भाई ये थी आपकी रेडिएशन की प्रोसेस, ठीक है। अगर हम रेडिएशन के कुछ और एग्जाम्पल्स देखें तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि आपका माइक्रोवेव। माइक्रोवेव में भी क्या होता है, आप कोई अलग से फ्लेम तो जलाते नहीं हो, बर्नर तो जलाते नहीं हो, लेकिन क्या होता है, आप जब ऑब्जेक्ट को माइक्रोवेव के अंदर रखते हो तो रेडिएशन के थ्रू वो जो ऑब्जेक्ट है वो धीरे धीरे हीटअप हो जाता है और पक जाता है। उसी तरीके से सोलर एनर्जी जो है वो भी रेडिएशन के थ्रू ही हमें मिलती है। तो आपने सोलर कुकर्स देखे होंगे जो अपन धूप में रखते हैं और आपका खाना पक जाता है, ठीक है। तो वहां पर भी क्या होता है, सन की रेडिएशन की वजह से ही उसमें सारी प्रोसेस होती है, जितनी भी उसमें प्रोसेस होती है, और उसी रेडिएशन की वजह से, सन की एनर्जी की वजह से आपका सोलर कुकर का जो खाना है सोलर वो पक जाता है। इसके अलावा और रेडिएशन के एग्जांपल्स, हीटर, जो जो कि रॉड वाले हीटर्स होते हैं, एयर ब्लोअर की बात नहीं कर रही हूँ। एयर ब्लोअर तो क्या करेगा, जैसे मैंने आपको पहली क्लास में भी समझाया था कि एयर जो आपका हीटर का एयर ब्लोअर होता है वो एयर में कौन सी प्रोसेस करेगा, कन्वेक्शन की। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर आपने सिर्फ अगर रॉड वाले हीटर की बात करो तो जो रॉड वाला हीटर है वो धीरे धीरे कौन सी प्रोसेस करता है, रेडिएशन की। उसमें से आती है रेडिएशन, और रेडिएशन की वजह से आपको पूरा जो है हीट महसूस होने लग जाती है, ठीक है। सो अगर वैसे ही रूम में कहीं से हवा आ रही है फिर, ठीक है, अगर कोई मीडियम आ गया तो फिर उसमें कन्वेक्शन होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि लास्ट क्लास में मैंने आपको एक एग्जांपल बताया था कि भाई आग जल रही है और आपका कमरा धीरे धीरे गर्म हो जाता है, तो वो कैसे, क्योंकि एयर कहीं ना कहीं से पास हो रही है। लेकिन अगर एयर नहीं है फिर भी आपको रेडिएशन महसूस हो रहा है, आंच लग रही है, दैट मीन्स कि वो रेडिएशन है। क्लियर? सो आपको ये जान के हैरानी होगी कि हमारी जो बॉडी है वो भी एक क्या है, रेडिएटिंग क्या है, बॉडी या रेडिएटिंग सब्सटेंस है। कैसे? हमारी बॉडी से भी हीट निकलती है। कैसे समझ में आएगा? वेल, आप देखते होंगे कि आप जब एक कमरे में अकेले हैं, ठीक है, तो आपको इतनी गर्मी का एहसास नहीं होता। लेकिन अगर उसी कमरे में, ठीक है, बहुत सारे लोग हैं और आप अचानक से कहीं बाहर से आओ तो आपको क्या लगता है कि बहुत ज्यादा यहाँ पे ह्यूमिडिटी हो रही है, बहुत ज्यादा क्या लगता है आपको, सफोकेशन लगता है। तो वो किस वजह से लगता है? वो इसलिए लगता है क्योंकि ह्यूमन बॉडी भी क्या करती है, हीट को रिलीज करती है, वो भी हीट को रेडिएट करती है। वो जो हीट है वो किसी ऑब्जेक्ट पर जाकर के पड़ती है, कुछ ऑब्जेक्ट उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं या फिर रेडिएट कर, या फिर उसे ट्रांसफर कर देते हैं। क्लियर हुआ? तो यही जो हीट है वो हमारी बॉडी से भी रेडिएट होती है। तो ह्यूमन बॉडी भी एक एग्जाम्पल है रेडिएशन का। चलिए ये क्या कह रहे हैं समझ लेते हैं। Not only sun but all the hot bodies radiate the heat. जितनी भी गर्म बॉडीज हैं वो सभी हीट को रेडिएट करती हैं, चाहे वो गर्म रॉड हो, चाहे वो कोई गर्म चीज़ हो, चाहे आपका जब आप किसी गैस स्टोव के ऊपर कोई कंटेनर को रखते हैं आप, जब उसको भी गर्म करते हैं तो वो भी एक हॉट बॉडी होती है और उसके आसपास भी आपको क्या फील होता है, उसके आसपास भी आपको गर्माहट या रेडिएशन फील होते हैं। That can be propagate through the medium और इवन इन द वैक्यूम। अब ये मीडियम के थ्रू भी आपको रेडिएशन, अब आप ये सोचेंगे कि भाई हमारे अर्थ पे तो वैक्यूम है, मैम ने तो अभी आ, हमारी अर्थ पे तो मीडियम है, लेकिन अभी मैम ने कहा कि भाई सन और अर्थ के बीच में कोई भी मीडियम नहीं था इसलिए रेडिएशन होता है, तो ऐसा नहीं। देखिए रेडिएशन मतलब कि कोई डायरेक्ट चीज आपके ऊपर नहीं आ रही लेकिन फिर भी आप उसको फील कर रहे हैं, तो मतलब उसमें से कुछ वेव्स निकल रही है जो आप तक पहुँच रही हैं, जो कि मीडियम में भी हो सकता है और वैक्यूम में भी हो सकता है। सन के एग्जाम्पल को जब हमने समझाया तो हमने आपको बताया कि वहाँ पर कोई मीडियम नहीं था, लेकिन जब अपन हीटर की बात करते हैं तो भाई हम अर्थ पे ही है, इसका मतलब हमारे आसपास एयर एटमॉस्फेयर तो एयर तो है ही एटमॉस्फेयर पे, लेकिन फिर भी हमें दोनों तरीके से हवा मिल सकती है। गर्म हवा जो है वो रेडिएशन से भी हो सकती है और कन्वेक्शन से भी हो सकती है। Clear? Heating of room by a room heater, heating up of the utensil kept over flame and then cooling down when kept away from the heat are all due to the radiation. Well, ये जितने भी एग्जाम्पल मैं आपको अभी बता रही हूँ, चाहे वो रूम हीटर का हो, चाहे किसी यूटेंसिल्स को गर्म करने से उससे निकलने वाली हीट हो और उसके बाद उसका ठंडा हो जाना, ठीक है, कोई भी चीज गर्म है और उसके बाद ठंडी क्यों होती है? क्योंकि वो रेडिएट करके अपनी सारी एनर्जी को रिलीज कर देती है, इसीलिए वो ठंडी हो जाती है। ठीक है, कोई भी चीज आपने हीटअप करके रखी हुई है, वो हॉट है, गर्म है, उससे आपको थोड़ी देर तक तो रेडिएशन मिलता है, लेकिन रेडिएशन मतलब क्या हो रहा है, वो अपनी एनर्जी को बाहर कर रहा है। लेकिन सन के साथ ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि उसमें कंटिन्यूसली ये जो हीट है वो बनती रहती है। लेकिन यूटेंसिल्स की बात करें तो आप जब उसको एक बार हीट अप कर देते हो तो उसके बाद रेडिएशन जब उसमें होता है तो वो धीरे-धीरे अपनी एनर्जी को रिलीज कर रहा होता है, इसलिए वो धीरे-धीरे ठंडा भी हो जाता है। Human body releases the heat to the surrounding and receives the heat from it by the process of radiation. हमारी जो बॉडी है वो हीट को रिलीज भी करती है और एब्जॉर्ब भी करती है। आप तो, आपको महसूस तो होता ही है कि कोई कमरा ठंडा है या फिर कोई कमरा गर्म है। ऐसा क्यों? क्योंकि ह्यूमन की जो बॉडी है, हमारी जो बॉडी है, वो हीट को बाहर भी करती है और एब्जॉर्ब भी करती है। This can be proved using a simple example, जैसा मैंने आपको भी बताया था, you feel quite comfortable in a room with one person, but if the room has many people, you feel hot due to the radiation of heat from the human body. जैसे आप अकेले हैं तो आपको कमरा इतना गर्म नहीं लगता, लेकिन जब बहुत सारे लोग होते हैं तो बहुत गर्म लगता है। क्यों? क्योंकि हर एक ह्यूमन की बॉडी से heat transfer हो रही होती है। All hot, hot bodies radiated heat which falls on the nearby object. जैसे कि क्या बोल रहे हैं ये कि सारी हॉट बॉडीज से रेडिएशन होता है, ठीक है, जो कि दूसरे ऑब्जेक्ट पर जाकर के मिलता है या दूसरे ऑब्जेक्ट पर जाकर के पड़ता है। तो भाई दूसरा ऑब्जेक्ट हम भी हो सकते हैं और जिससे हीट आ रही, मान लीजिए वो हीटर है, तो हीटर से निकल के वो कौन से ऑब्जेक्ट पे आया, आप तक आया, मतलब आपकी बॉडी तक वो हीट आई। The object absorbs some part of heat, reflects some part of heat and transmits some of part of the uh, heat falling on them. कोई भी ऑब्जेक्ट है जब उस पर हीट आती है तो वो कुछ पार्ट को तो एब्जॉर्ब कर लेता है, कुछ को क्या कर देता है, कुछ को रिफ्लेक्ट कर देता है आते साथ ही, और कुछ को ट्रांसमिट कर देता है अपने से किसी और पर। ठीक है, the temperature of the object increases due to the absorb part of the heat. अगर कोई भी चीज जैसे धूप में रखी हुई है तो उसका टेम्परेचर क्यों बढ़ता है, क्योंकि वो हीट को, सन से आने वाली हीट को क्या कर लेता है, धीरे धीरे एब्जॉर्ब करता जाता है। ठीक है, तो ऐसे ही जब अपन भी किसी फ्लेम के पास या हीटर के पास रहते हैं तो हमारी बॉडी हमें गर्म सी महसूस होती है। तो वो गर्म सी क्यों महसूस होती है, क्योंकि आपकी जो बॉडी है वो एक्स्ट्रा हीट को एब्जॉर्ब कर ले रही है, इसीलिए। ठीक है, sea breeze and land breeze. ठीक है, कि सी ब्रीज और लैंड ब्रीज एक्चुअल में होता क्या है और ये पढ़ना क्यों जरूरी है हीट चैप्टर में। वेल, एक चीज जो आपको ध्यान में रखनी है कि जो पानी है, ठीक है, पानी जो है वो बहुत देरी से हीट अप होता है और ठंडा भी बहुत देर में होता है। ठीक है, और जो आपका लैंड है वो क्या होता है, जल्दी गर्म हो जाएगा और जल्दी से ही ठंडा हो जाता है। ठीक, लैंड में भी अगर अपन रेत की बात करें जहां सैंड होती है, ठीक है, तो वो क्या होती है, बहुत जल्दी गर्म हो जाती है लेकिन ठंडी भी बहुत ही जल्दी हो जाती है। ठीक है, तो इसी कारण जो भी आपके रेगिस्तान वगैरह होते हैं, ठीक है, ऐसे एरियाज होते हैं जहां पर सैंड ज़्यादा होती है, तो वहाँ पे दिन का समय बहुत ज़्यादा गर्म होता है और रात का समय बहुत ज़्यादा ठंडा होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि जो सरफेस है या जो लैंड एरिया होता है वो बहुत जल्दी ठंडा या बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। उसमें भी अगर सैंड है तो वो उससे भी जल्दी गर्म और बहुत जल्दी ठंडी हो जाएगी। ठीक है, लेकिन पानी के साथ क्या होता है, पानी धीरे धीरे गर्म होता है और ठंडा भी धीरे धीरे होता है। तो इसलिए कभी कभी देखते हो कि बाहर ठंड है लेकिन जब आप पानी को छू करके देखोगे, जो कि आप बाहर के किसी पानी को, तो वो थोड़ा सा गर्म लगता है। ठीक है, अगर बाहर गर्म है तो पानी आपको थोड़ा ठंडा मिलता है, थोड़ा अपोजिट सा चलता है पानी। क्योंकि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जब वो एक बार गर्म होता है ना, ठीक है, तो उसको ठंडा होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ठीक है, जब तक ठंडा होता है फिर से गर्म हो जाता है, या जब तक गर्म होता है फिर से ठंडा हो जाता है। तो इस वजह से बाहर की तौर पर आप एटमॉस्फेयर के कंपैरिजन के अगर उसमें देखें तो जो पानी है वो बाहर से थोड़ा ज़्यादा गर्म या थोड़ा ज़्यादा ठंडा आपको महसूस होगा। क्लियर है? चलिए अब आते हैं हम सैंड ब्रीज या फिर लैंड ब्रीज क्या होता है।
The land gets heated up by the heat radiated by the sun much faster than the water during the daytime. ठीक है, मान लीजिए कि कुछ ऐसी जगह है जहां पर लैंड्स भी हैं और पानी भी है। ठीक है, अब जब सन की रेडिएशन आएगी, सन से रेडिएशन होकर के ही हमें सनलाइट मिलती है, ठीक है, सन की एनर्जी मिलती है। सो वेल जब सन की जो रेज है वो हमारे लैंड तक आती है रेडिएट होकर के, तो लैंड जो है वो जल्दी गर्म हो जाता है और पानी जो है डे के टाइम पर थोड़ा धीरे धीरे गर्म होता है। ठीक है, दोनों के बीच में कंपैरिजन देखेंगे तो जो लैंड एरिया है, ठीक है, जो लैंड एरिया है आपका वो थोड़ा फास्ट क्या हो जाएगा, हीट अप हो जाएगा। ठीक है, और अगर अपन पानी की बात करें तो वो थोड़ा स्लो हीट होगा। ओके, तो अपन ये कह सकते हैं कि दिन के टाइम में आपका जो जमीन है या जो लैंड है वो गर्म होता है और जो पानी है वो थोड़ा ठंडा होता है। This heats up the air over the land. ठीक है, अब जब एक बार लैंड यहाँ पर क्या हो चुका है, हीट अप हो चुका है, तो जो लैंड के ऊपर चलने वाली हवा है, ठीक है, लैंड के ऊपर वाल, बहने वाली ये जो हवा है वो भी धीरे धीरे क्या हो जाएगी, इसकी वजह से हीट अप होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, and hence hot air rises up and create a vacuum. ठीक है, अब इस तरह से क्या होता है, लैंड में मौजूद या फिर लैंड की जो ऊपर की जो एयर होती है वो यहाँ से उठ करके कहाँ चली जाएगी, ऊपर। ठीक है, लैंड के ऊपर क्या थी, हवा थी, वो गर्म हो गई लैंड से और ऊपर चली गई। अब जब ये ऊपर चली गई तो यहाँ पे एक वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। क्या क्रिएट हो जाएगा, वैक्यूम, एक स्पेस क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से हवा चली गई, अब यहाँ पे वैक्यूम है, खाली है, तो इस खाली जगह को भरने के लिए क्या होता है, सी से आने वाली जो ठंडी हवाएं हैं अब उस एक जो जो बची हुई जगह थी, जो वैक्यूम था, वहां आकर उसकी जगह को ले लेंगी। ठीक है, so the cool air from the sea occupy the space left by the hot air. जो हॉट एयर ने स्पेस बनाया हुआ था वहां आकर के वो अपनी उस जगह को कवर कर लेंगी। ठीक है, then the warm air from the land moves towards the sea to complete the cycle. ठीक है, अब क्या होता है, जो गर्म एयर होगी, ठीक है, अब वो किस साइड जाएगी, वो धीरे धीरे जैसे जैसे आपकी सन की एनर्जी कम होती जाएगी, ये जो वार्म एयर है वो किस तरफ चली जाती है, अब आपके सी की तरफ चली जाएगी, और इस तरह से ये साइकिल जो है वो कंप्लीट होता जाएगा। ठीक है, गर्म हवा लैंड से उठ करके ऊपर की तरफ गई, फिर वो सी तरफ गई तो फिर ठंडी हुई, फिर यहाँ से फिर गर्म एयर ऊपर गई तो वो जो ठंडी हवा थी फिर उस वैक्यूम में जाएगी, और ये जो पूरा साइकिल है ना वो चलता जाएगा। The air from the sea is called the sea breeze. ठीक है, सी से आने वाली जो हवा है वो उसे हम सी ब्रीज कहते हैं। ठीक है, but the reverse process take place at the night. लेकिन नाइट के समय पर क्या होता है, उल्टी प्रोसेस होती है। The land cools down quickly and sea water remains hot. क्योंकि क्या होता है, जो लैंड है वो जैसे ही सन चला जाएगा तो जल्दी से ठंडा हो जाएगा, लेकिन जो पानी है वो अब एज कंपेयर टू लैंड थोड़ा गर्म हो जाएगा। तो अब क्या होगा, सी से आने वाली जो गर्म हवा है ठीक है, वो किस साइड पर जाएंगी, मतलब जो आपकी ठंडी हवा है जो कि आपके लैंड से कहाँ पर जाएंगी, अब सी की तरफ जाएंगी। ठीक है, आया समझ में? सी की जो एयर्स है वो ऊपर उठ जाएंगी और वहां पे वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा और लैंड से आने वाली हवा जो है वो उस तरफ चली जाएगी। चलिए इस चीज को और बेहतर तरीके से समझते हैं। ठीक है, वेल देखिए, जनरली जो कोस्टल एरियाज होते हैं, कोस्टल एरियाज मतलब जहाँ पर सी एरियाज होते हैं, वहाँ पे जनरली जो लोग अपना घर बनाते हैं ना, वो कैसा बनाते हैं, वो अपना घर कुछ इस तरह से बनाते हैं। मान लीजिए कि ये एरिया है, ठीक है, वन एक सेकेंड ना, चलिए, तो मान लीजिए ये घर है, तो ये अपनी विंडो किस साइड बनाते हैं, ये अपनी विंडो बनाते हैं टुवर्ड्स द सी, ठीक है, सी की तरफ फेस करते हुए। अब क्या होता है, दिन के टाइम पर गर्म हवा आई, गर्म हवा, मतलब आपका सन की एनर्जी आई, सन की उस रेडिएशन की वजह से जो आपका सरफेस था वो गर्म हो गया। सरफेस गर्म होने की वजह से उसके ऊपर जो हवा थी वो चली गई ऊपर की तरफ। कौन सी हवा? वार्म एयर, यहाँ लिखा हुआ दिख रहा है आपको वार्म एयर, वार्म एयर ऊपर की तरफ चली गई। अब यहाँ पे जगह बची, तो यहाँ पर जगह को फिल करने के लिए, उस वैक्यूम को फिल करने के लिए सी की जो ठंडी ठंडी हवा थी वो कहाँ की तरफ आएगी, वो आ जाएगी आपके उस वैक्यूम में। अब जब हमारे घर की विंडो किस साइड पर है, सी की तरफ है, तो दिन के टाइम में क्या होगा, दिन के टाइम में जो ठंडी हवा है फिर हमारे घर में भी आएगी। क्लियर हुआ? क्योंकि लैंड का जो सरफेस है वो वैक्यूम की तरह क्रिएट हो जाएगा, उसकी हवा तो ऊपर चली जाएगी, ठीक है, और जो ठंडी हवा है वो कहाँ चली जाएगी, आपके वैक्यूम की फिल करने के लिए। और अगर उसी डायरेक्शन में आपकी विंडो है तो ये जो हवा है जो यहाँ से आ रही है वो धीरे-धीरे हमारे घर के विंडो से होते हुए हमारे घर में भी आ जाएगी। तो इसलिए कोस्टल एरियाज में ऐसा होता है। तो जो हवा हमारे आ, सी से आती है, ठीक है, सी से लैंड की तरफ आती है, उसे हम क्या कहते हैं, सी ब्रीज। ठीक है, अब देखिए ये तो दिन की बात हो गई, अब आ गई रात की बात। अब रात में क्या हुआ, जब आपका सन चला गया, रेडिएशन कम हो गई, हीट, हीट एनर्जी सन से मिलने वाली वो चली गई, तो अब क्या हो गया यहाँ पे अंधेरे के टाइम पर जो लैंड है वो क्योंकि जल्दी से ठंडा हो जाता है, तो अब वो क्या हो गया, ठंडा हो गया है। तो उसके पास कैसी एयर है, अब ठंडी ठंडी हवाएं हैं, कहाँ पर, हमारे लैंड पर। ठीक है, अब लैंड में हमारे घर भी बने हुए हैं, तो अभी हमें इतना फर्क नहीं पड़ेगा कि हमारे घर में कहीं और से एक्स्ट्रा ठंडी हवा आए। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर अब ठंडी हवा है। अब क्या होता है कि जैसा मैंने आपको बताया कि पानी जो है वो जल्दी गर्म नहीं होता, ना जल्दी ठंडा होता है। अब पानी भी जो है वो थोड़ा सा एज कंपेयर टू दिन के थोड़ा सा क्या हो चुका होगा, अब तक गर्म हो चुका होगा, और ठंडा होने में क्योंकि उसको टाइम लगेगा, तो लैंड के कंपैरिजन में थोड़ा सा गर्म है। तो इसलिए अब क्या होगा कि लैंड इस पानी के ऊपर जो एयर होगी अब वो क्या होगी, गर्म होकर के ऊपर की तरफ जाएगी। ठीक है, और ये जो गर्म एयर, एयर है जब ये ऊपर की तरफ जाएगी तो हमारी जो लैंड सरफेस है, ये जो सरफेस है, इस पे बहने वाली हवा अब इस वैक्यूम को फिल करने के लिए लैंड से सी की तरफ आएगी, ठीक है। तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं लैंड ब्रीज, ठीक है। ऐसा इसलिए क्यों होता है ये, क्योंकि आपकी पानी की प्रॉपर्टी की वजह से, पानी की स्पेसिफिक हीट खुद की बहुत ज़्यादा होती है, इसकी वजह से वो ठंडा या गर्म थोड़ी देरी से होता है। आई होप आपको सी ब्रीज और लैंड ब्रीज का मतलब समझ में आ गया होगा। जब जो ठंडी हवाएं हैं वो सी से हमारे लैंड की तरफ आए तो हम उसे सी ब्रीज कह रहे हैं। अब क्यों हो रहा है ये भी मैं आपको समझा चुकी हूँ। लैंड ब्रीज मतलब जब ठंडी हवा जो है वो सरफेस से आपके सी की तरफ जाती है तो आप उसे लैंड ब्रीज कहते हैं। क्लियर? चलिए, सो एक second. These heats up the air over the sea and it expand and hence the hot air rises up and creates a vacuum. ठीक है, अब जो भी हॉट एयर है वो ऊपर की तरफ जाती है तो एक वैक्यूम नीचे क्रिएट हो जाता है, चाहे वो किसका केस हो, चाहे वो लैंड का केस हो, चाहे सी का केयर हो, ठीक है। The cool air from the land occupy the space left by the hot air. ये सी के केस की बात कर रहे हैं कि जब सी में क्या होता है, हॉट एयर ऊपर जाती है तो कूल एयर कहाँ पर आ जाती है, लैंड की तरफ आ जाती है। Hence the cool air moves from the land to the sea and it is known as the land breeze, ठीक है। तो आई होप ये जो आपका टॉपिक था sea breeze and land breeze, ये आपको समझ में आया होगा। बस आपको एक पॉइंट याद रखना है कि जो लैंड है वो क्या होते हैं, जल्दी गर्म और जल्दी ठंडे होते हैं, इसलिए दिन में जब वो ज़्यादा गर्म हो जाते हैं तो उनकी एयर ऊपर जाती है और जो ठंडी हवा सी से लैंड की तरफ आती है। और क्योंकि पानी जो है वो देरी से ठंडा या गर्म होता है तो रात के समय वो लैंड, रात के समय में वो लैंड के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा गर्म होता है, तो इसकी वजह से उसकी जो एयर है, उसके ऊपर बहने वाली जो एयर है वो लैंड की एयर से ज़्यादा गर्म होती है, तो वो अब ऊपर उठेगी और वहाँ वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। और अब हवा कहाँ जाएगी, ठंडी हवा लैंड से कहाँ आ जाएगी, सी की तरफ आ जाएगी। तो ये होता है सी ब्रीज, ये होता है लैंड ब्रीज, ठीक है। दिन के समय में सी जो है वो ज्यादा ठंडा होगा और रात के समय में लैंड जो है वो ज्यादा ठंडा होगा, ठीक। क्या है कि why we wear light colour in summers, हम समर्स में लाइट कलर्स क्यों पहनते हैं? चलिए तो एक बात बता दें, जो लाइट एनर्जी होती है, लाइट एनर्जी जो कि आपको सन से मिलती है, ठीक है, लाइट एनर्जी जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, ये वो एनर्जी है जिसकी वजह से हम देख पाते हैं। फिर हम वही चीज़ें देख पाते हैं जो रिफ्लेक्ट होकर के ना हमारी आंखों तक आती है। ये चीज़ आप अपने लाइट चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। किसी भी ऑब्जेक्ट पर जब लाइट पड़ती है तो वो रिफ्लेक्ट होकर के हमारी आंखों तक आती है। अब जितने, अगर आपको कोई व्हाइट कलर दिख रहा है ना, इसका मतलब कि क्या हो रहा है कि वो सारे कलर्स का मिक्सचर है और सारे कलर्स उससे रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, इसलिए वो व्हाइट दिख रहा है, ठीक है। अब जो ब्लैक बॉडीज होती हैं वो ब्लैक इसलिए दिखती हैं क्योंकि वो रिफ्लेक्शन कम करती हैं, तो उनके कॉम्बिनेशन से सभी कलर्स के आपको ब्लैक कलर दिखता है, ठीक है। अब कोई भी अगर डार्क बॉडी है जो कि लाइट को क्या कर रही है, जो कि आपको रेडिएशन के फॉर्म में मिलती जा रही है, उसको एब्जॉर्ब करती जा रही है, तो ऑब्वियस सी बात है जो डार्क होगा वो क्या करेगा, ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है, तो इसकी वजह से वो ज़्यादा हीटअप होगा, ठीक है। लाइट क्या कर रहा है, वाइट कलर क्यों दिखता है, क्योंकि जितनी भी लाइट एनर्जी आती है या जितनी भी रेडिएशन से कलर्स आते हैं वो वापस रिफ्लेक्ट हो जाते हैं, तो वो जो बॉडी है वो वाइट दिखने लग जाती है। तो यही कारण है कि गर्मियों के टाइम पर अगर आप डार्क कलर पहनोगे, जैसे अगर मैंने ब्लैक पहन लिया तो क्या होगा, ये ज़्यादा एनर्जी को, जो ज़्यादा रेडिएशन से आने वाली सन की लाइट है उसको एब्जॉर्ब करेगा, सन की एनर्जी को ये एब्जॉर्ब करेगा, तो उसकी वजह से क्या होगा कि मुझे ज़्यादा गर्मी का एहसास होगा। लेकिन वहीं अगर मैं वाइट कलर पहनती हूँ तो क्योंकि वो क्या करता है, एब्जॉर्ब नहीं करता, रिफ्लेक्ट कर देता है, इसकी वजह से हीट जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं होगी। ज़्यादा क्योंकि उसने रेडिएशन को एब्जॉर्ब नहीं किया तो ज़्यादा हीट भी प्रोड्यूस नहीं हुई और हमें गर्मी भी कम लगेगी, तो यही कारण है। चलिए देखते हैं कि हमारी बुक क्या कहती है। रीजन टू वियर व्हाइट और light colour cloth in summer and dark colour and woollen cloth in winter. Well, light colour are the best reflectors of heat following falling, ठीक है। ये जो लाइट कलर्स होते हैं वो क्या होते हैं, बेस्ट रिफ्लेक्टर। रिफ्लेक्टर का मतलब कोई भी चीज़ किसी चीज़ पर पड़ती है जब लाइट, और अगर वो रिफ्लेक्ट हो जाए, मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसके ऊपर कोई रे आई और ये वापस चली गई, ठीक है, तो इसको कहते हैं रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो वेल, जो व्हाइट कलर्स होते हैं वो बेस्ट रिफ्लेक्टर्स होते हैं जो भी हीट उनके ऊपर पड़ती है, ठीक है। हीट अगर जब व्हाइट के ऊपर पड़ेगी तो वो जल्दी क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी। And as a result light colour cloth reflect maximum amount of heat. तो इसी तरीके से जो व्हाइट कलर क्लोथ्स होते हैं वो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट को क्या कर देते हैं, वो हीट को रिफ्लेक्ट कर देते हैं, बाहर कर देते हैं, ठीक है। So hence we feel more comfortable wearing them in the summer. आ गया ना समझ में, क्योंकि हीट जो है जब भी किसी वाइट कपड़े पर पड़ती है तो वो उसे ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर देते हैं, मैक्सिमम पोर्शन जो है रिफ्लेक्ट, वो एज अ रिफ्लेक्शन बाहर चला जाता है। इसी वजह से क्या होता है कि जब वाइट कपड़े आप पहनते हो, लाइट कलर पहनते हो, तो आपको ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है, आपको कम गर्मी लगती है। Okay, so but on the other hand dark colour are good absorbs, uh, absorbers of the heat following on them. As a result, the dark color cloth absorb maximum amount of heat they receive and make us feel warm and comfortable during the winter. Well, अगर डार्क कलर आपने गर्मियों में पहन लिया तो आपको ज़्यादा गर्मी लगेगी, लेकिन वही अगर डार्क कलर आप ठंडियों में पहनते हैं तो आपको थोड़ा ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस होगा, क्योंकि डार्क कलर जो है वो अपने ऊपर आने वाली जितनी भी हीट है, जो भी हीट, हीट उसके ऊपर फॉल होती है, वो उसके मैक्सिमम पोर्शन को एब्जॉर्ब कर लेता है। जब ये हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा, जब ये रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेगा तो ज़्यादा हीट वहाँ पर प्रोड्यूस होगी और उस वजह से हमें गर्म या वार्म महसूस होगा।
Winter season are also accompanied with the woollen clothes. Well, ये जो विंटर सीजन होते हैं उसमें आप वुलन वियर्स को भी पहनते हैं, क्योंकि वुलन वियर भी क्या करते हैं, अगर आप डार्क कलर का वुलन वियर पहन रहे हैं तो वो भी एब्जॉर्ब करेंगे किसको, लाइट एनर्जी को या फिर आपका जो रेडिएशन आ रहे हैं उन्हें, ठीक है। तो भाई यही कारण था कि आप रीज़न कि आप जो काले कपड़े हैं या डार्क कलर के कपड़े हैं वो आप ठंडियों में पहनते हैं और वाइट कलर के कपड़े आप समर्स में पहनते हैं। ये डायग्राम आप देखोगे तो आपको ये हमेशा याद रहेगा, ब्लैक एब्जॉर्ब कर रहा है और वाइट जो है वो रिफ्लेक्ट कर दे रहा है, ठीक है। This is due to the reason that wool being a poor conductor of heat traps the air in between the woollen fibre. The trapped air prevents the flow of heat from the body to cool surrounding and vice versa. They are making us feel warm. ठीक है। वेल, वुलन के बारे में तो मैं आपको ऑलरेडी ही डिस्कस कर चुकी हूँ। यहाँ पे हम एक नॉर्मल कलर की बात कर रहे हैं, तो कलर के केस में यही दोनों चीज़ें होती हैं। क्लियर? चलिए, तो वेल, यहाँ पर इस टॉपिक के साथ में हमारा जो चैप्टर का मेन मेन टॉपिक डिस्क्रिप्शन था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। हम कहाँ पर क्या पढ़े थे इसका एक रिकैप मैं आपको बता देती हूँ, एक रिवीजन शॉर्ट ऑफ कि हमने क्या क्या पढ़ा है। टॉपिक से रिलेटेड जितने भी एक्टिविटीज है वो फिर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करूंगी। क्लियर है? चलिए तो रिकैप देख लेते हैं। Our sense of touch is not always a reliable guide to the degree of hotness of an object. Well, अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को छू करके देखते हो तो उससे आप ये नहीं बता पाओगे कि वो कितना गर्म है। आप दो लोगों के बीच में, दो ऑब्जेक्ट के बीच में कंपैरिजन तो बता सकते हो कि कोई कितना गर्म कोई कितना ठंडा है, लेकिन एग्जैक्ट क्या उसकी वैल्यू है ये हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं। तो temperature is measured of the degree of the hotness of object. इसीलिए फिर हम किसी भी बॉडी का या किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर लेते हैं। टेम्परेचर क्या होता है? The measure of the degree of the hotness of an object. कोई ऑब्जेक्ट कितना ज्यादा गर्म है इसका मेजरमेंट करना टेम्परेचर कहलाता है। Thermometer is a device used for measuring the temperature. Thermometer वो डिवाइस है जो कि टेम्परेचर को मेजर करने का काम करता है। वेल, क्लिनिकल थर्मामीटर के बारे में भी मैंने आपको समझाया था। क्लिनिकल थर्मामीटर जो कि आपके बॉडी टेम्परेचर को मेजर करते हैं, okay, is used to measure our body temperature. The range of this thermometer is 35 to 42 degree centigrade. ठीक है, हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर है वो नॉर्मल टेम्परेचर 37 होता है, ठीक है, और जो हाईएस्ट टेम्परेचर है वो 40 होता है। इसलिए जो थर्मामीटर है उनकी जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ होती है, 35 से 42 डिग्री सेल्सियस तक होती है। For the other purpose we use the laboratory thermometer. हमने आपको बताया था क्लिनिकल थर्मामीटर की मदद से आप किसी केमिकल के टेम्परेचर को नहीं मेजर कर सकते, तो इसलिए क्या जरूरी होता है, लेबोरेटरी थर्मामीटर। तो we use laboratory thermometer for the, uh, Temperature which is higher than 100 centigrade या 100 degree Celsius. The range of the thermometer is usually from minus ten degree Celsius to 110 degree Celsius. जो नॉर्मल आपका लेबोरेटरी थर्मामीटर होता है उसकी रेंज की अगर अपन बात करें तो उसका यूज़ हम लोग कितना कोई चीज़ ठंडी है कि उसका मतलब टेम्परेचर ठंडे के लिए और गर्म के लिए दोनों के लिए निकालते हैं, तो इसलिए इसकी रेंज कहाँ से कहाँ होती है, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक। ठीक है, ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है। The normal temperature of human body is 37 degree Celsius. जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है किसी भी ह्यूमन बॉडी का वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। इसको आप केल्विन और फ़ारेनहाइट दोनों में कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे? वेल, प्रीवियस वीडियोस में मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ठीक है, आपको क्या करना है, अगर केल्विन में करना है तो आपको बस 273.15 ऐड कर देना है, और अगर आप इसको फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके साथ आपको थ्री इंटू फाइव प्लस थर्टी फाइव करना होगा, तो आपको क्या मिल जाएगा, nine, nine upon five multiply करना होगा, प्लस थर्टी फाइव कर दीजिएगा, आपको फ़ारेनहाइट में आंसर मिल जाएगा। ठीक है, ये जो वीडियो है वो आप देख सकते हैं जब मैंने आपको बॉडी टेम्परेचर पढ़ाया है। ठीक है, चलिए, The heat flow from a body at higher temperature to a body at lower temperature. Well, जो हीट है वो हमेशा कहाँ से कहाँ फ्लो करती है? हीट हमेशा हॉट से कोल्ड की तरफ जाती है, हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ जाती है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसका एग्जाम्पल कहाँ पर समझा अपन ने, सी ब्रीज और लैंड ब्रीज को देखिए। ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल है कि हमेशा जो वो एयर है वो हॉट से कोल्ड की तरफ जाती है। ठीक है, और कब तक कोई चीज़ ये जो सर्कुलेशन है वो होता रहता है, जब तक कि दोनों ही बॉडी का टेम्परेचर एक जैसा ना हो जाए। There are the three way in which heat can flow from one object to another object. Well, ये जो आपका हीट है वो कैसे ट्रांसफर हो सकती है, तीन तरीकों, तीन तरीकों से, जैसे कि conduction, convection and radiation. Conduction, convection, radiation, इन तीनों के अलग-अलग सेपरेट वीडियोस बने हुए हैं, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर जाकर के। ठीक है, in solids generally the heat is transfer by the conduction. Solids में हमेशा हीट किस तरह से ट्रांसफर होगी, कंडक्शन की प्रोसेस से। In liquid and gas, gas the heat is transferred by the convection. ठीक है, दोनों में थोड़ा सा ही डिफरेंस है स्पेलिंग का, इसलिए ध्यान से देखिए। कंडक्शन मतलब कंडक्ट होना, एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल में हीट का जाना। कन्वेक्शन मतलब पूरी एक लेयर होने के बाद उसका सर्कुलेशन होना दूसरी लेयर का, और एक सर्कुलेशन के साथ साथ जब कोई लिक्विड गर्म होता है या गैस गर्म होती है तो वो कन्वेक्शन होता है। कन्वेक्शन किस में होता है? कन्वेक्शन जो है वो लिक्विड और गैस में होता है। अब उसके बाद है रेडिएशन। रेडिएशन के थ्रू कोई भी चीज़ हाँ, गर्म हो सकती है। रेडिएशन के लिए हमें किसी भी तरीके की मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ओके, चलिए, तो इस रेडिएशन का कन्वेक्शन और, अ, कंडक्शन तीनों चीज़ों का जो वीडियो है सेपरेट, वो आपको वीडियो देखने को मिल सकता है। चलिए, the material which allow the heat to pass through them easily are conductors of heat. ठीक है, कंडक्टर ऑफ हीट मतलब, कंडक्टर ऑफ हीट मतलब जो कि आसानी से अपनी बॉडी से हीट को प्रोड्यूस, अ, फ्लो करने दे, उसे अपन कंडक्टर ऑफ हीट कहते हैं। ठीक है, कंडक्टर का मतलब ही यही होता है कि अपने एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जब कोई चीज आसानी से फ्लो कर जाए तो उसे आप कंडक्टर ऑफ हीट कहते हैं। क्लियर? चलिए, the material which does not allow the heat to pass through them easily are called the insulators. ठीक है, अगर हीट के सेंस में बात करें तो वो con-, अ, मटेरियल्स जो कि हीट को अपने पार्ट से जाने नहीं देते, अपनी बॉडी से आसानी से फ्लो नहीं करने देते, उन्हें हम इंसुलेटर्स कहते हैं। Dark coloured objects absorb more heat than the light colour object. ये पॉइंट है आपको याद रखना है कि जो डार्क कलर के ऑब्जेक्ट रहते हैं वो ज़्यादा हीट को ऑब्जर्व करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, और जो लाइट कलर क्लोथ्स होते हैं वो कम लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं। That is the reason we feel more comfortable in light color clothes in the summer. इसलिए हमें समर्स में लाइट कलर क्लोथ्स पहनने को कहा जाता है और हमें वो अच्छे भी लगते हैं। Woolen clothes keep us warm during the winter. It is so because the wool is a poor conductor of heat and it has air trapped in between the fibers. Well, wool जो होता है वो क्या करता है, अपने हमारी बॉडी की जो हीट है उसको बाहर नहीं आने देता क्योंकि वो पुअर कंडक्टर है, और एयर को भी क्या कर लेता है, एयर के लिए भी पुअर कंडक्टर है, मतलब कि बाहर की एयर को भी हमारी बॉडी में नहीं आने देता। ठीक है, तो इसलिए इसको पुअर कंडक्टर कहते हैं क्योंकि ना तो ये हीट को अंदर बाहर जाने दे रहा है, ना ही ठंडी हवा को अंदर आने दे रहा है। इसलिए क्या बोल रहे हो आप इसको, इसलिए कह रहे हो ये एयर का भी पुअर कंडक्टर है और ये हीट का भी पुअर कंडक्टर है। ठीक है, hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favourite educational channel Magnet Brains. Well, हम चैप्टर नंबर 4 पढ़ रहे हैं जिसके टॉपिक और सब टॉपिक सब कुछ हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आपने अगर नहीं देखे हैं तो कैसे देख सकते हैं, w w w dot magnet brains dot com पर जाकर के। वेल, अब बारी आती है एक्टिविटीज़ की। इन एक्टिविटीज़ को करके आपको समझ में आएगा कि किस तरह से जो हीट है वो बॉडी टू बॉडी ट्रांसफ़र होती है, या फिर आपको कन्वेक्शन क्या होता है, कंडक्शन क्या होता है, ये सारी चीज़ें इस एक्टिविटी से समझ में आ जाएंगी। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहली एक्टिविटी से, जो कि है एक्टिविटी नंबर 4.1। वेल, ये एक्टिविटी हम क्यों कर रहे हैं? To show heat flow from a body at a higher temperature to one at the lower temperature. ठीक है, आपको क्या करना है ये समझना है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो हीट है वो कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है, हॉट से कोल्ड की तरफ, हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ। ठीक है, तो अब इस चीज़ को अपन एक एक्सपेरिमेंट करके समझ लेते हैं। वेल, कैसे करेंगे, आपको क्या करना है, take some hot water in a tumbler. ठीक है, ये ग्लास में या किसी में भी क्या करना है, आपको एक गर्म पानी लेना है। ठीक है, dip a metal spoon in this water for some time. अब आपको क्या करना है, इसमें एक मेटल की स्पून को थोड़ी देर के लिए रख देना है।
How long does it take for the spoon to become hot for you to feel uncomfortable to hold it and in any more? Okay, अब आपको क्या करना है, इस तरह से गर्म पानी के अंदर एक मेटल की स्पून को डाल देना है, ठीक है, और उसको पकड़ के रखना है, ठीक है। अब आपको क्या करते रहना है, उस मेटल को की स्पून को पकड़े रह-, रखना है। अब आपको ये देखना है कि कितनी देर बाद आप उस मेटल की जो स्पून है उसको आप अनकंफर्टेबल आपको लग रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म लगने लग जाएगी तो आप छोड़ देंगे, तो वो इंस्टेंट कब आता है ये सारा टाइम आप रिकॉर्ड करिएगा, ठीक है। अब this shows that the heat is transferred from the hot water in the tumbler to the spoon and then to your hand, ठीक है। देखिए क्या हुआ, आपने एक ग्लास वाटर लिया, ठीक है, जिसमें आपने बहुत गर्म पानी लिया, ठीक है, उसमें आपने स्पून को डाल दिया, ठीक है। अब ये जब स्पून पर आप डालते हैं तो थोड़ी देर बाद आपको क्या लगता है कि स्पून इतनी तेज़ गर्म हो चुकी है कि आप उसको छोड़ देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? वेल, क्या होता है कि जब आप पानी के हीट, पानी में किसी स्पून को डालोगे तो स्पून ठंडी रहेगी, ठीक है। पानी क्या है? हॉट बॉडी है, तो ये हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी मतलब स्पून तक पहुंचेगी, ठीक है। जब स्पून पूरा हॉट बॉडी में कन्वर्ट हो गया, मतलब इतना टेम्परेचर जितना कि आपका पानी का टेम्परेचर, टेम्परेचर था, लगभग जब इसके पास इतना टेम्परेचर हो जाता है और आप अपना हाथ लगा देते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, एकदम से या तो आपको गर्म लगेगा या फिर अगर आप पकड़े हुए रहेंगे तो ये धीरे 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 अपनी हीट जो है वो आपके हाथ तक पहुंचाएगा। और जब इसकी हीट बढ़ जाएगी तो आप अपने हाथ को आपको हटाना पड़ेगा, क्योंकि हम तो सेंस कर सकते हैं ना, अगर कोई ऑब्जेक्ट आप रखेंगे तो वो गर्म हो जाएगा, लेकिन क्योंकि हम सेंस करते हैं तो हम उसे हटा देंगे। तो इसका मतलब क्या, पानी से स्पून और फिर स्पून से क्या हो रहा है, आपके हाथ तक जो है heat transfer हो रही है। Well, leave the tumbler with the water in it for the 10 to 15 minutes. Feel the water now. Has it cooled down and why? Well, क्या हुआ? अब ये एक्सपेरिमेंट आपने कर लिया, इससे आपको क्या समझ में आया? इससे आपको ये समझ में आया कि भाई हाँ, हीट जो है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफर होती है। अब आपको क्या समझना है कि जो हीट है वो कब, आ, आपके हॉट बॉडी मतलब आपका पानी से कोल्ड बॉडी मतलब सराउंडिंग की तरफ जा रही है, है ना। अब जो एटमॉस्फेयर है वो तो ठंडा है, तो कैसे जो हीट है वो ठंडे में जा रही है। तो जब आपने पानी जो कि आपका गर्म था ग्लास में रखा हुआ था, कुछ टाइम बाद वो ठंडा हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो पानी है वो हॉट बॉडी है, तो इससे निकलने वाली जो एयर है, जो इसके जो टेम्परेचर है या जिसका, अ, हॉट एयर है, वो किस तरफ जाएगी? सराउंडिंग की तरफ जाएगी। जो हीट है वो सराउंडिंग में ट्रांसफ़र हो जाएगी, तो इसलिए हीट वहाँ जब ट्रांसफ़र हो जाएगी तो आपका ग्लास जो है वो कुछ समय बाद आपको ठंडा महसूस होता है। क्लियर हुआ? तो ये एक्सपेरिमेंट से हमें समझ में आया कि जो हीट है वो हमेशा हॉट बॉडी से, अ, कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफर होती है। चलिए, तो यहाँ तो हमने एक्टिविटी नंबर 4.1 को देख लिया। अब देखते हैं एक्टिविटी नंबर 4.2। एक्टिविटी नंबर 4.2 हमसे क्या कह रही है? Well, to show the process of conduction. Conduction की प्रोसेस समझने के लिए तो फिर से याद दिला दूं, कंडक्शन मतलब क्या होता है? जब जो हीट है वो पार्टिकल टू पार्टिकल ट्रांसफर होती है तो हम उसे कंडक्शन कहते हैं।
ठीक है, तो इसी वजह से अगर इनिशियली जो एंड आपका सोर्स ऑफ हीट के पास रहता है वो जल्दी गर्म रहता है और जो आ, दूसरी तरफ का पॉइंट रहता है वो देर से गर्म होता है। क्या कह रहे हैं, चलिए समझते हैं एक्टिविटी के through. Well, take an iron rod about 25 centimetre long. आपको एक आयरन की रॉड, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इतनी लंबी एक रॉड लेना है। Fix thumb tack takes along the length of the rod using wax heat one end of the rod. ठीक है, अब आपको क्या करना है कि इस रॉड के ऊपर कहीं कहीं वैक्स लगा देना है। ठीक है, आपको और आसान तरीका बताती हूँ। एक रॉड लीजिए, 25 सेंटीमीटर लगभग उसकी लेंथ होनी चाहिए। ठीक है, अब क्या करना है आपको, बीच बीच में आपको यहाँ पे वैक्स रख देना है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरीके से फिक्स कर लीजिए। एक तरफ से हम उसको फ्लेम देंगे, आप कैंडल का हेल्प ले सकते हैं, और दूसरी तरफ से उसको अटैच कर दीजिए। ठीक है, अब क्या करना है, जैसे जैसे आप फ्लेम बढ़ाते जाओगे, मतलब जैसे जैसे यहाँ पर फ्लेम आती जाएगी पॉइंट ए पर, ठीक है, तो कंडक्शन का मतलब क्या होता है, कंडक्शन का मतलब होता है जब हीट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर पहुंचे। तो वेल, जब यहाँ से हीट आई तो ये पोर्शन गर्म हुआ, धीरे धीरे जो हीट है, ठीक है, वो इस पोर्शन से होती हुई कहाँ की तरफ जाएगी, आगे की तरफ जाएगी। ठीक है, तो वेल जब यहाँ आई तो ये जो पोर्शन है जब वो गर्म होना शुरू हो जाएगा तो यहाँ पे जो वैक्स आपने रखा है वो धीरे धीरे क्या होने लगेगा, वो धीरे धीरे जो है वो पिघलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि ये थोड़ा सा मेल्ट होगा, ठीक है, क्योंकि क्या हो चुकी है, अब ये जो हीट है वो आगे बढ़ेगी। ठीक है, जब वो यहाँ पहुंचेगी तो इतना हिस्सा और गर्म हो जाएगा, और जाएगी तो ज़्यादा गर्म हो जाएगा। जैसे ही हीट है जब यहाँ पहुंचती है तो अब क्या होगा कि ये मेल्ट होना शुरू हो जाएगा और ज़्यादा हीट बढ़ती जाएगी। ठीक है, जैसे जैसे हीट बढ़ती जाएगी तो आप क्या देखेंगे कि ये वाले पॉइंट पर रखा हुआ जो वैक्स है फिर वो भी पिघलना शुरू हो जाएगा और एंड में ये जो बी पॉइंट तक पहुंच जाएगा। ठीक है, जब आप स्टार्टिंग में देखोगे ना तो रॉड आपको कहाँ लगेगी, अगर अपन स्टार्ट की बात करें, ठीक है, अगर अपन स्टार्ट की बात करें तो स्टार्टिंग में क्या होगा, पॉइंट ए जो है, ठीक है, पॉइंट ए जो है वो ज्यादा गर्म होगा as compare to point B. ठीक है, थोड़ी देर बाद मिडिल कंडीशन में आप देखिएगा, ठीक है, मिडिल पॉइंट पर तो क्या लगेगा आपको कि दोनों लगभग लगभग क्या है, थोड़े बहुत ही इसमें या बराबर भी हो सकते हैं ये, ठीक है। और थोड़ी लास्ट में आप ये देखिएगा एक पॉइंट आपको ऐसा मिलेगा जब दोनों का जो टेम्परेचर है वो बराबर हो जाएगा। ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जो हीट है वो एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल की तरफ ट्रांसफर हो रही है, जैसा कि हमने वैक्स के साथ में देखा, जब यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हुई तो ये वैक्स क्लियर हुआ, जब यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हुई तो ये वैक्स पिघला, जब यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हुई तो ये थर्ड वाला वैक्स आपका पिघल करके नीचे आ गया। तो इससे हमें ये समझ में आएगा कि भाई हाँ, कंडक्शन की जो प्रोसेस है वो होती है। As the rod gets heated the wax melts and the thumb takes fall off, ठीक है, और जो आपका थंब है वो पूरी की पूरे नीचे आ जाएंगे। You will find that the thumb tack nearest to the end being heated falls off first, the farthest thumb back falls off last. Obvious सी बात है, जब रॉड में आपने इस तरह से क्या करे हुए हैं, जगह जगह पर वैक्स लगाया हुआ है, ठीक है, तो जो कैंडल के पास ज़्यादा है ना, जहाँ से हीट पहले जनरेट हो रही है, तो वो वाला पहले फॉल होगा, ठीक है, और उसके बाद वाला फिर उसके सेकंड और लास्ट में ये वाला बाद में फॉल होगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, क्योंकि ये आपकी कैंडल, ठीक है, कैंडल और खूबसूरत सी बनाने की कोशिश वैसे मैं करती हूँ, ठीक है, क्योंकि ये आपकी कैंडल से काफ़ी दूर है, ठीक है, इस वजह से क्या होगा कि इस रॉड का जो वैक्स है वो यहाँ का सबसे लास्ट में जाएगा। और इसी से हमें क्या समझ में आ रहा है कि इसमें कंडक्शन की प्रोसेस हो रही है, तभी तो पहले वाला ये हुआ फिर ये हुआ, अगर एकदम से पूरे में हीट चली जाती तो सब एक साथ पिघल जाते, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ से तो हमें कंडक्शन की प्रोसेस समझ में आ गई। आगे चलेंगे और देखेंगे कि नेक्स्ट एक्टिविटी हमें क्या बताना चाह रही है। तो वेल, नेक्स्ट एक्टिविटी से आपको क्या पता चलेगा, to show that some material are conductor of heat and some are the insulator. आपको ये बताना है कि आपको कुछ, अ, अ, जो मटेरियल्स हैं वो कंडक्टर होते हैं और जो कुछ मटेरियल हैं वो इंसुलेटर्स होते हैं। तो take some hot water in a tumbler as an activity 4.1। एक टम्बलर के अंदर काफी अच्छा गर्म पानी लीजिए। Take a steel spoon, glass rod, plastic scale, wooden stick, stick and a piece of thick copper wire. Dip one end of each of these in the hot water. Wait for the 2 to 3 minutes, then touch the other end of the article with, um, uh, with your fingers. Particle, sorry, particle with your fingers. Which one become hot and which one does not? Well, क्या क्या लेना है आपको? स्टील का spoon, glass rod, plastic, wood और कॉपर वायर। अब चलिए एक बात समझते हैं, जितने भी आपका स्पून है या ग्लास रॉड है या फिर आपका कॉपर वायर है ना, ये सभी कंडक्टर होते हैं हीट के। लेकिन अगर वुड की या क्लोथ की या वुडन की बात करें तो ये सभी क्या है, ये या प्लास्टिक की बात करें तो ये सभी इंसुलेटर्स हैं। तो जब आप, अ, स्पून को डाल के रखोगे तो आप देखोगे कि थोड़ी देर बाद जो पूरा स्पून है वो आपको गर्म महसूस होगा, वायर भी और आपका, अ, ग्लास का ट्यूब भी या फिर जो ग्लास की रॉड है वो भी। लेकिन वुडन और प्लास्टिक ये आपको दूसरे एंड से गर्म महसूस नहीं होंगे क्योंकि ये सभी क्या हैं, ये सभी इंसुलेटर्स हैं। तो बिल्कुल ये सही थ्योरी है कि जो, आ, इंसुलेटर्स हैं वो हम अपने बॉडी से हीट को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ट्रांसफ़र नहीं होने देते हैं और जो कंडक्टर्स होते हैं वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हीट को आसानी से फ्लो होने देते हैं। ठीक है, तो इस एक्टिविटी से आपको इंसुलेटर और कंडक्टर का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा।
चलिए आगे चलते हैं। To show the convection current in water, ठीक है, आपको समझाना है कि कन्वेक्शन होता है पानी के अंदर। वेल, कन्वेक्शन मतलब फिर से याद दिला दूं, नीचे की लेयर गर्म होकर के ऊपर जाएगी, जो ठंडी है वो उसकी जगह पर आ जाएगी, फिर गर्म होगी और फिर जो दूसरी ठंडी है वो आएगी, और इस तरह से ये जो पूरी प्रोसेस है वो चलती जाती है। ठीक है, चलिए तो drop a large potash, potassium permanganate crystal in a beaker containing a little water. ये जो पोटेशियम परमैंगनेट होता है, परमानेंट होता है, ये क्या होता है, एक तरीके का ब्लैक कलर का आप मार्केट से परचेस कर, करके आएंगे तो पाउडर काइंड ऑफ होता है, थोड़ा सा सेमी पाउडर जिसमें थोड़े से सॉलिड्स भी आपको दिखेंगे। ठीक है, आपको क्या करना है, एक कंटेनर के अंदर उसको डाल देना है तो वो नीचे जाकर के बैठ जाएगा। ठीक है, जैसे ही आप इसको डालोगे ना, ठीक है, जैसे आपने पाउडर डाला तो जैसे ये पानी है, ठीक है, जैसे आपका पानी है तो क्या होगा, ये जो आपका पोटेशियम आपने डाला हुआ है यहाँ पे आ जाएगा, हल्का हल्का सा कलर जो है वो स्लाइटली स्लाइटली यहाँ पर फैलना शुरू होगा। ठीक है, अब आपने किया, अब इसमें और पानी आप भरते जाइए। ठीक है, पहले डाल दीजिए, या पहले तो डालना ही पड़ेगा, फिर उसके ऊपर से पानी डालेंगे तो ये आप आसानी से ठहरा हुआ रहेगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, जब पानी पूरा भर जाएगा आपके बीकर में तो अब आपको नीचे से लगा देनी है फ्लेम। क्या लगा देंगे आप? Flame. Heat the water using a very small flame just below the crystal. अब क्रिस्टल के जस्ट नीचे ही आपको यहाँ पर एक फ्लेम जला देनी है, मतलब आपका कैंडल का भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपने एक फ्लेम रख दी और यहाँ पे आपने एक फ्लेम रख दी। ठीक है, you will observe that the coloured water rises from the place where the heat is supplied. अब आप ये देखोगे कि जैसे ही हीट आएगी ना तो ये हीटअप होगा और यहाँ से कलर जो पानी है, ठीक है, जो कलर पानी है वो मतलब जो कलर का मिक्सचर है वो जल्दी होगा और ये जो कलर है वो धीरे धीरे सबसे पहले ऊपर जाएगा। ठीक है, कहाँ चला जाएगा? ऊपर के डायरेक्शन की तरफ। ठीक है, after moving up some distance it spreads out and come down along the side of the beaker. ठीक है, अब देखिए जैसे जैसे आप इसको गर्म करेंगे तो ये ऊपर जाएगा, जब ये ऊपर जाएगा तो बाकी का पानी जो ठंडा पानी है वो नीचे आएगा, तो फिर वो कलर हो जाएगा, फिर वो ऊपर जाएगा, फिर ठंडा पानी नीचे आया और कलर होकर के गर्म होकर के ऊपर जाएगा, फिर ठंडा पानी नीचे आएगा, फिर कलर होके ऊपर आएगा। और इस तरह से थोड़ी देर बाद आप क्या देखोगे कि जो पूरा आपका बीकर है वो साइड से भी जहाँ से आपने इसको नहीं डाला था वहां पर भी आपको पूरा का पूरा बीकर जो है वो पिंकिश कलर का दिखना शुरू हो जाएगा। तो इससे हमें क्या समझ में आ रहा है? वेल, इससे हमें ये समझ में आ रहा है कि कन्वेक्शन के प्रोसेस में जो हॉट बॉडीज हैं, जो पानी के जो हॉट पार्ट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो गर्म होकर के एक्सपांड होकर के ऊपर की तरफ चले जाते हैं, तो नीचे वैक्यूम होकर क्रिएट हो जाता है। तो जो ठंडे पार्टिकल्स हैं, जो ठंडे मॉलिक्यूल्स हैं वो नीचे आते हैं, फिर वो हीटअप होते हैं तो ऊपर पहुंच जाते हैं और इस तरह से ये पूरा सर्कुलेशन होते होते पूरा पानी जो है वो गर्म हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर इस एक्टिविटी से आपको कन्वेक्शन की प्रोसेस समझ में आई।
अब चलते हैं और देखते हैं कि हमने एक और टॉपिक पढ़ा था कि जो ब्लैक बॉडीज होती हैं वो ज़्यादा हीट को एब्जॉर्ब करती हैं और जो वाइट बॉडीज होती हैं वो कम। तो इसको कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। To show the dark coloured object absorb and the light colour radiant the heat more quickly the and lose the radiant heat more quickly than the light colour object. चलिए, तो आपको क्या करना है, take two identical tin cans, ठीक है, दो केन लेना है टिन मटेरियल के। Paint one of them black and the other one is white. एक को ब्लैक पेंट करिए, एक को व्हाइट पेंट कर लीजिए। क्लियर है? एक टिन कैसा है, वाइट ब्लैक है और एक व्हाइट है। Half fill both of them with the cold water, दोनों को पानी से भर दीजिए आधा आधा। Cover them with the cardboard lids and insert the thermometer through the lids. ठीक है, आपको थर्मामीटर उसकी जो uh, एक लिड बनाना है उससे थर्मामीटर उस कंटेनर में इंसर्ट कर देना है। ठीक है, अब आप उसको रख दीजिए बाहर सनलाइट में। Place both the cans in the sun, sun के सामने रख दीजिए। नोट द थर्मामीटर रीडिंग, आप थर्मामीटर की रीडिंग पहले ही नोट डाउन कर लीजिएगा कि कितनी थी। After 15 minutes note the reading again, फिर रीडिंग अगेन 15 मिनट बाद देखिए। Now heat both the cans to the same temperature and keep them in a shade. ठीक है, अब आपको क्या करना है, आ, वहां से उसको हटा करके शेड में ला के रख देना है और उसके बाद टेम्परेचर को फिर से आपको आ, हर मिनट का टेम्परेचर क्या करना है, नोट डाउन करते जाना है। Which can cool down the faster, और आपको बताना है कि कौन सबसे पहले क्या हुआ है, ठंडा हुआ है। चलिए तो बताते हैं। वेल, ब्लैक कलर का केन में जो पानी है, ठीक है, वो क्या होगा, सबसे पहले तो जल्दी गर्म हो जाएगा as compare to white colour के केन। अब जब दोनों पानी जब दोनों हीटअप हो जाते हैं, ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपकी दोनों की रीडिंग अलग-अलग लेनी है और आपको ये देखना है कि कौन जल्दी ठंडा होता है। ठीक है, तो आप क्या देखोगे, आप ये देखोगे कि जो ब्लैक कलर वाला पानी है वो देरी से ठंडा हो रहा है, जो व्हाइट कलर वाला है वो जल्दी ठंडा हो गया। ठीक है, तो इससे हमें ये समझ में आता है कि भाई जो ब्लैक कलर है ना वो अब्जॉर्ब भी करता है और आ, मतलब हीट को जल्दी अब्जॉर्ब करता है और उसे बाहर या रेडिएट थोड़ी देरी से करता है। ठीक है, चलिए, तो इन एक्टिविटीज से आपको कन्वेक्शन, कंडक्शन और ब्लैक कलर वाइट कलर का रेडिएशन और एब्जॉर्प्शन का कॉन्सेप्ट समझ में आया। और हमने आपको क्या समझाया, और हमने आपको समझाया कि किस तरह से जो हीट है वो एक ठंडी बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ जाती है। ठीक है, चलिए NCERT solution of chapter number 4 की, कि चैप्टर नंबर 4 का NCERT सॉल्यूशन क्या है। वेल, मैं आपको क्वेश्चंस बताऊंगी, क्वेश्चंस के साथ क्या सॉल्यूशन उसका देना चाहिए, क्या आंसर देना चाहिए, ये आपको स्क्रीन पर दिखता जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं NCERT, NCERT सॉल्यूशन की। तो सबसे पहले थे question number first. Question number first क्या कह रहा है, State similarity and difference between the laboratory thermometer and the clinical thermometer. आपको सिमिलैरिटीज बतानी है और डिफरेंस बताना है किसके बीच में, क्लिनिकल और लेबोरेटरी थर्मामीटर के बीच में। ओके, चलिए तो सबसे पहले क्यों ना हम एक बार जो सिमिलैरिटीज है उनको डिस्कस कर लें। तो both the thermometer consist of long uniform glass tube. अब आपने क्लिनिकल थर्मामीटर को तो अपने घर में देखा ही होगा, ठीक है, जब भी आपको फीवर आता है तो आप थर्मामीटर का यूज करते हैं। तो जो उसके ऊपर ग्लास ट्यूब होता है वो दोनों में कॉमन होता है। जैसा ग्लास ट्यूब क्लिनिकल थर्मामीटर में होता है वैसा ही लेबोरेटरी थर्मामीटर में भी होता है। Both have a bulb at one end, दोनों के ही एक एंड पर बल्ब लगा होता है, ठीक है। एक जो आपको सिल्वरी स्ट्रक्चर दिखता है ना आपके क्लिनिकल थर्मामीटर में, जो आप अपने टेम्परेचर को नापने के लिए करते हैं, वैसा ही बल्ब लेबोरेटरी थर्मामीटर में भी होता है। Both contain mercury in bulb, bulb के अंदर मर्क्यूरी होता है जो कि टेम्परेचर पड़ने पर एक्सपांड होता है। तो दोनों ही जो थर्मामीटर होते हैं उनके बल्ब के अंदर मर्क्यूरी होता है। Both use Celsius scale on the glass tube, ठीक है, जो दोनों ही आपके ग्लास ट्यूब है वो सेल्सियस को यूज करते हैं, ठीक है। मतलब कि फ़ारेनहाइट ज़रूरी नहीं है कि दोनों ही आपके सेल्सियस को यूज़ करें, ज़रूरी ये भी हो सकता है कि फ़ारेनहाइट पर भी स्केल बन सकता है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो हमारा टेम्परेचर है इसकी यूनिट जो है वो सेल्सियस होती है, फ़ारेनहाइट होती है और केल्विन होती है। हमारे इंडिया में हम जनरली सेल्सियस पर काम करते हैं, इसलिए जो थर्मामीटर्स आपको मिलेंगे वो या तो सेल्सियस के मिलेंगे या फिर फ़ारेनहाइट के भी मिल सकते हैं। क्लियर? चलिए, तो भाई यहाँ से तो हमें सिमिलैरिटीज समझ में आ गई कि इन दोनों ही थर्मामीटर के बीच में क्या-क्या सिमिलैरिटीज हैं। आगे चलते हैं और अब देखते हैं कि इनमें दोनों में डिफरेंस कौन-कौन से हैं। A clinical thermometer read temperature 35 to 45 while the range of laboratory thermometer is minus 10 degree to 100 degree Celsius. ठीक है, देखिए इसमें क्लिनिकल थर्मामीटर की जो रेंज है ये कैसे याद रखेंगे, तो इसको इस तरह से याद रखिएगा कि हमारी बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो होता है 37 डिग्री सेल्सियस। ओके, तो इस आ, अब 37 डिग्री सेल्सियस हर बॉडी का हो ये ज़रूरी नहीं है, ये वेरी कर सकता है। ठीक है, 37 से कुछ कम 36.9 भी हो सकता है या थोड़ा बहुत इधर उधर चल सकता है। इसीलिए इसकी जो रेंज है वो कहाँ से शुरू करी जाती है, 35 से। ठीक है, कि भाई सभी के बॉडी टेम्परेचर पता चल सके। तो 35 से लेकर के 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक वो स्केल होता है। और जो 40 सेंटी, डिग्री सेल्सियस जो आपका टेम्परेचर होता है, कितना? 40 डिग्री सेल्सियस, ये हमारी बॉडी का मैक्सिमम टेम्परेचर होता है जिस पर यह कहा जाता है कि किसी भी इंसान को हाईएस्ट फीवर है। क्लियर है? तो इसलिए जो स्केल है वो कहाँ से कहाँ रखी जाती है? 35 से 45। अब बारी आती है आपके लेबोरेटरी थर्मामीटर की। तो जो लेबोरेटरी थर्मामीटर होते हैं उनकी रेंज कहाँ से कहाँ होती है? माइनस टेन से वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक। ठीक है, अब देखिए कि भाई लेबोरेटरी है, लेबोरेटरी में तो आप बहुत सारे लिक्विड्स पर काम करेंगे। ठीक है, तो जो अपन बॉइलिंग वाटर का अगर टेम्परेचर देखें तो वो होता है 100 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, उससे भी ज़्यादा कुछ लिक्विड हो सकते हैं। तो भाई इसीलिए जो हमारी रेंज है ना वो हमने मैक्सिमम कितनी ली है, 110 डिग्री सेल्सियस। अब ये जो माइनस वर्ड है ये किस लिए यूज़ किया जा रहा है, जहां पर अपने को कोल्डेस्ट टेम्परेचर को चेक करना हो। ओके, तो इसीलिए ये माइनस टेन डिग्री सेल्सियस है। यहाँ पर से, अ, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर के 110 डिग्री सेल्सियस ये हमारा लेबोरेटरी थर्मामीटर की रेंज होती है। आई होप क्लियर हो गया होगा। ओके, तो पहला डिफरेंस तो ये है कि इन दोनों की ही जो रेंज है वो काफी अलग-अलग होती है। दूसरा, clinical thermometer has a kink near the bulb while there is no kink in the laboratory thermometer. अब देखिए क्लिनिकल थर्मामीटर में मैंने आपको बताया है कि बल्ब के पास एक किंक होती है। ये जो किंक होती है वो क्या करती है, मर्क्यूरी को एक्सपांड करने में और उसे वापस उसकी जगह पर लाने में हेल्प करती है। लेकिन ये जो किंक है ये लेबोरेटरी थर्मामीटर में नहीं होता। तो दूसरा पॉइंट किंक से रिलेटेड आप याद रखिएगा। पहला पॉइंट क्या याद रखना है, उनकी रेंज के बारे में। ठीक है, और जो रेंज है इसके बारे में आपको याद रखना है कि डिफरेंस। और थर्ड क्या है, due to kinking mercury does not fall down on its own in clinical thermometer. Well, इस जो क्लिनिकल थर्मामीटर में वही किंक के बारे में मैंने जो अभी आपको बताया यहाँ पर वही लिखा हुआ है। तो ये जो डिफरेंसेस हैं और ये जो सिमिलैरिटीज हैं वो याद कैसे रखेंगे, एक बार और बता दूं। देखिए दिखने में दोनों एक जैसे हैं, क्लियर है, उसमें भी ग्लास ट्यूब होता है, इसमें भी ग्लास ट्यूब है, इसके एक एंड पर बल्ब होता है तो उसके दूसरे एंड पर भी बल्ब होता है, इसमें मर्क्यूरी होता है तो उसमें भी मर्क्यूरी होता है। दोनों ही जो है वो सेल्सियस स्केल पर बने होते हैं। क्लियर, ये तो अपन को नॉर्मल जो अपने को पता है ये सिमिलैरिटी हो गई। अब डिफरेंस क्या होता है, सिर्फ रेंज में इनकी डिफरेंस होता है और दूसरी चीज इसमें किंक नहीं होता, ये जरूर आपको याद रखना है। ठीक है, तो ये होता है आपका क्वेश्चन नंबर 1। आई होप आपको क्लियर होगा कि ये आप आंसर मतलब इस तरह से क्लियर हो गया होगा कि आप इसका परफेक्ट तरीके से आंसर दे पाए। क्लियर है? चलें अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फटाफट से देख लेते हैं कि हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है। <clears throat> चलिए, अब आपसे कहा गया है कि give two example each of conductors and insulators of heat. अब इसको सॉल्व करने से पहले अगर किसी बच्चे ने पुराना वीडियो नहीं देखा है, खैर वो बाद में देख लेंगे, मैं बता देती हूँ कि कंडक्टर्स किस ऑफ हीट क्या होंगे, जिनके थ्रू आसानी से जो है हीट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुँच जाए। ओके, इंसुलेटर्स क्या होते हैं? वो बॉडीज या वो ऑब्जेक्ट्स जिससे हीट पास नहीं हो पाती, उनको हम इंसुलेटर कहते हैं। तो चलिए कंडक्टर्स की अगर बात करें तो एल्यूमिनियम, आयरन, ये आपके इन कंडक्टर्स हैं। इंसुलेटर्स क्या कौन से हैं? प्लास्टिक और वुड। इन्होंने दो नाम पूछे थे इसलिए हमने दो नाम बता दिए। ठीक है, कंडक्टर्स कौन कौन से होंगे? एल्यूमिनियम और आयरन। मतलब अगर आप एल्यूमिनियम की कोई रॉड लेंगे और अगर उसको आप एक साइड से हीट करोगे तो आप क्या देखोगे कि दूसरे साइड भी धीरे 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 वो हीट पहुँच जाएगी और कुछ समय के बाद, कुछ टाइम के बाद क्या होगा, पूरी की पूरी जो एल्यूमिनियम की रॉड है वो पूरी तरीके से गर्म हो चुकी होगी। क्लियर? चलिए, आयरन के साथ भी ऐसा ही होता है। ठीक है, अब अगर अपन प्लास्टिक की बात करें या वुड की बात करें तो प्लास्टिक को अगर आप किसी आग के ऊपर रखेंगे या हीट के पास रखेंगे, ठीक है, तो क्या होगा, बस आपको हल्की हल्की सी गर्म महसूस होगी, लेकिन उसकी पूरी बॉडी में हीट फैल जाए ये जरूरी नहीं। हो सकता है कि जो प्लास्टिक है अगर आप डायरेक्टली उसको बर्न कर दें तो वो पिघल जाएगी, लेकिन वो कंडक्ट नहीं करेगी, वो अपना फॉर्म चेंज कर लेगी लेकिन वो कंडक्ट नहीं होगी। ठीक है, तो जब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक कोई heat transfer होती है ना, तो उसी को ही हम फिर उसका कंडक्टर समझते हैं। वुड के साथ भी ऐसा ही है, अगर आपने एक हिस्से को आग में लगा दिया, ठीक है, उसे बर्न किया उसके एक हिस्से को, तो क्या होगा, एक हिस्सा जलता जाएगा जलता जाएगा, लेकिन क्या heat transfer होगी? हीट क्या आपके जिस हाथ से आपने वुड को पकड़ा हुआ है वहाँ तक आपको हीट महसूस होती है क्या? नहीं होती ना। तो इसलिए जो वुड है वो क्या रहता है, वो इंसुलेटर रहता है। और प्लास्टिक भी क्या होता है, इंसुलेटर, क्योंकि अगर उसके साथ भी अगर आपको एक प्लास्टिक का लंबा सा कुछ आ, लंबा सा आपको एक स्टिक टाइप अगर प्लास्टिक की मिले तो अगर आप उसको आग के पास लेकर के जाएँगे तो वो पिघलती जाएगी, लेकिन दूसरी तरफ उसकी हीट नहीं पहुंचेगी। लेकिन एल्यूमिनियम और आयरन में क्या होता है, एल्यूमिनियम और आयरन में ये होता है कि हीट जो है वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, मगर अगर, अगर मैं एल्यूमिनियम की कोई स्टिक को आग में इस तरह से लगा के रखी हुई हूँ तो क्या होगा, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हीट आएगी और थोड़ी देर बाद मेरा हाथ भी जलने लग जाएगा, क्योंकि वो पूरी एल्यूमिनियम की रॉड में हीट आ गई है, इसका मतलब उसका टेम्परेचर बढ़ चुका है। क्लियर हुआ क्यों हम इसको कंडक्टर और क्यों इसको इंसुलेटर कहते हैं? चलिए, तो आई होप आपको ये लॉन्ग टर्म तक याद रहेगा कि कंडक्टर्स कौन-कौन से होते हैं हीट के और इंसुलेटर कौन-कौन से होते हैं हीट के। क्लियर? यहाँ पर हम इसको कर देते हैं क्लियर और आगे बढ़ते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन की तरफ।
चलो अब ये जो थर्ड क्वेश्चन है वो fill in the blanks type है। आपको बताना है कि इस वेकेंट स्पेस में क्या सही वर्ड आना चाहिए। The hotness of an object is determined by its. चलिए किसी भी ऑब्जेक्ट का हॉटनेस आपको निकालना है। हॉटनेस का मतलब क्या होता है कि वो कितना गर्म है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है। तो हॉटनेस कैसे मेजर करी जाती है या फिर उस टर्म को क्या बोलते हैं? The hotness of an object is determined by its. किसी भी ऑब्जेक्ट की हॉटनेस उसके टेम्परेचर से हम डिटरमाइन करते हैं। तो यहाँ पर क्या आना चाहिए? वेल, यहाँ पर आना चाहिए टेम्परेचर। क्लियर? ओके, चलिए सेकेंड देख लेते हैं। Temperature of boiling water can not be measured by a dash thermometer. Boiling water जो है, ठीक है, उसका टेम्परेचर किससे मेजर नहीं किया जा सकता? वेल, अब आपको याद रहना चाहिए इस, इस दौरान आपके दोनों ही थर्मामीटर की रेंज। हमारे जो थर्मामीटर होता है, जो हम क्लिनिकल थर्मामीटर की अगर बात करते हैं तो क्लिनिकल थर्मामीटर की रेंज कहाँ से कहाँ तक होती है? वो होती है 35 से लेकर के 42 डिग्री सेल्सियस तक। ओके, क्योंकि हमारी ह्यूमन बॉडी का जो टेम्परेचर है वो 37 नॉर्मल होता है और 40 हाईएस्ट होता है। क्लियर? आप लेबोरेटरी थर्मामीटर की अगर बात करें तो लेबोरेटरी थर्मामीटर की रेंज होती है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर के 110 डिग्री सेल्सियस। क्लियर? अब बॉइलिंग वाटर क्या होता है? वही बॉइलिंग वाटर जिसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस हो, तो क्या 100 डिग्री सेल्सियस आप क्लिनिकल थर्मामीटर से मेजर कर पाएंगे? जी नहीं, इसके लिए आपको लेबोरेटरी थर्मामीटर का यूज करना पड़ता है। इसलिए यहाँ पे अगर टेम्परेचर ऑफ बॉइलिंग वाटर के लिए बोला गया है कि किससे हम नहीं मेजर कर सकते, कैन नॉट बी मेजर्ड, तो इसकी जगह पर क्या आएगा? यहाँ पर आएगा लेबोरेटरी क्लिनिकल थर्मामीटर। ठीक है, तो clinical thermometer is the right answer. चलो next, temperature is measured in degree. Temperature जो है वो किस डिग्री में मेजर किया जाता है? वेल, अब आपको डिग्री बोला गया है, ठीक है, तो हमारे इंडिया में डिग्री में सेल्सियस को ही यूज किया जाता है। कैल्विन के साथ हम डिग्री को नहीं लगाते हैं और फ़ारेनहाइट के साथ तो लगा सकते हैं। ओके, सो लेकिन क्योंकि हम इंडिया में हैं तो ज़्यादातर टेम्परेचर जो है वो सेल्सियस में ही मेजर किया जाता है, इसलिए यहाँ का जो आंसर है temperature is measured in degree Celsius आएगा। क्या आएगा? सेल्सियस। ओके, भाई पहले फ़ारेनहाइट ज़्यादा यूज़ होता था लेकिन अब सेल्सियस ज़्यादातर यूज़ होता है। ये आपको पॉइंट याद रखना है, नहीं तो बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे कि मैम ने तो डिग्री फ़ारेनहाइट भी बताया था। तो डिग्री फ़ारेनहाइट इसलिए नहीं क्योंकि वो पहले ज़्यादातर यूज़ होते थे। अभी भी कहीं-कहीं आपको क्लिनिकल थर्मामीटर ज़रूर मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप लेबॉरेटरी थर्मामीटर की बात करोगे तो वहाँ पे आपको सेल्सियस में ही सारे स्केल्स देखने को मिलेंगे।
क्लियर है? आगे बढ़े। Okay, so question number D क्या बोल रहा है? No medium is required for transfer of heat by the process of dash. ठीक है, अब भाई मीडियम का मतलब क्या होता है? जिसके थ्रू जो हीट है वो पास हो रही है। अब देखिए मीडियम क्या क्या होती है। मीडियम का मतलब होता है जिसके थ्रू कोई चीज जाए, ये मैंने बताया अभी आपको, जैसे कि एयर, एयर भी क्या है, एक मीडियम है। वाटर, वाटर भी एक मीडियम है, और बाकी ऑब्जेक्ट जिनसे आप हीट को पास करा रहे हो वो तो मीडियम है ही, जैसे एल्यूमिनियम है, आयरन है, ठीक है, जिसके थ्रू आप किसी चीज को पहुँचा रहे हो। हमारा एटमॉस्फेयर भी एक मीडियम है क्योंकि इसमें क्या है, एयर। एटमॉस्फेयर का मतलब क्या, हमारे आसपास का जो, हमारी अर्थ के अंदर का जो पूरा हिस्सा है वो एयर से भरा हुआ है, ठीक है। अब लेकिन हमारा सन कहाँ है, स्पेस में, ठीक है। अब स्पेस में कोई मीडियम नहीं होता, कोई हवा नहीं होती, क्लियर। तो इस स्पेस में आपका सन है और आपकी अर्थ तक पहुँचने के लिए फिर उसकी जो हीट है वो कैसे पहुँचती होगी, तो मैंने आपको बताया था रेडिएशन के थ्रू। रेडिएशन का एग्जाम्पल याद रखिएगा कि जब आपके सामने कहीं आग जल रही होती है, मान लीजिए यहाँ आग जल रही हो, मैं इतनी दूरी पर खड़ी हूँ तो भी मुझे हीट महसूस होती है, तो वो किसकी वजह से, रेडिएशन की वजह से। तो भाई no medium is required for transfer of heat by the process of radiation. Okay, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर आ जाएगा रेडिएशन, याद रखिएगा इसे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ई क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a cold steel spoon is dipped in a cup of hot milk. एक ठंडी स्पून है, ओके, उसको आपने गर्म दूध के, गर्म हॉट मिल्क के कप में डाल दिया, डिप कर दिया। It transfer heat to its other end by the process of, well, अब ये जो, आ, मिल्क की जो हीट थी, जो कप में आपका मिल्क रखा हुआ है, आपने उसमें स्पून को रख दिया, अब ये स्पून है वो गर्म हो गई, तो इसमें हीट किस मेथड से या किस प्रोसेस से ट्रांसफर हुई है, कंडक्शन, कन्वेक्शन या फिर रेडिएशन। तो आपको मैं याद दिला दूँ, रेडिएशन तो मैंने जस्ट अभी समझाया, कन्वेक्शन जो होता है वो लिक्विड में और गैसेस में होता है, लेकिन स्टील की स्पून क्या है, एक मेटल है, तो मतलब एक सॉलिड है, तो इसमें किसके थ्रू आपकी heat transfer होगी, कंडक्शन के थ्रू, क्योंकि कंडक्शन में धीरे-धीरे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जो है heat transfer होती है, तो इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा आपका वो आ जाएगा कंडक्शन। ठीक है, तो भाई आप जब भी दूध पीते हैं या मिल्क के कप में, गर्म मिल्क के कप में स्पून को डालते हैं, तो डाल के अगर छोड़ देते हैं तो आप देखते हैं कि आपका स्पून भी गर्म हो जाता है, क्योंकि उसमें heat transfer हो गई है। किसके कारण, कंडक्शन के कारण। तो जब भी आप, आप ये, आ, जब भी आप अपना मिल्क पीते हैं तो ज़रूर देखिएगा कि ये प्रोसेस किस तरह से होती है। वैसे आपने कई बार महसूस किया होगा, लेकिन अब आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि ये जो है हीट कंडक्शन के कारण आ रही है। क्लियर? चलिए Clothes of dash colour absorb heat better than clothes of light colour. Well, कैसे क्लोथ जो है वो डार्क कलर, चलिए आंसर तो मैंने बोल ही दिया डार्क, कैसे क्लोथ्स हैं जो कि ज़्यादा हीट को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। तो डार्क कलर के जो क्लोथ्स होते हैं वो क्या करते हैं, ज़्यादा हीट को एब्जॉर्ब करते हैं। इसका रीज़न जो है वो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, फिर भी एक बार अगर नहीं पता है तो बता देते हैं। लाइट कलर जो होता है वो रिफ्लेक्ट ज़्यादा करता है, किसको, जो भी उसके ऊपर हीट एनर्जी या जो भी लाइट एनर्जी आती है। डार्क कलर क्या करता है, उसे एब्जॉर्ब करता है। एब्जॉर्ब करने की वजह से क्या होता है कि उस डार्क कलर के जो क्लोथ है उसमें हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, इस वजह से अपन को ज़्यादा गर्मी महसूस होती है। तो इसीलिए cloth of dark colour absorb heat better than the clothes of light colour. ठीक, चलो यहाँ पे आई होप आपने क्वेश्चन नंबर थर्ड जो कि था फिल इन द ब्लैंक्स उसे अच्छी तरीके से समझ लिया होगा। आंसर क्यों ऐसे दिए हुए हैं हमने ये भी आपको क्लियर हो चुका होगा। अब चलती हूँ मैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है क्वेश्चन नंबर फोर। चल, well match the following. Land breeze blows during, sea breeze blows during. ठीक है, अब भाई बताइए लैंड ब्रीज कब आ, बहती है, सी ब्रीज कब बहती है। ठीक है, सी ब्रीज का मतलब सी से आने वाली हवा, लैंड ब्रीज का मतलब लैंड से आने वाली हवा। ओके, सो भाई जो लैंड ब्रीज होता है वो रात के समय में होता है। ठीक है, ओके, रात के समय में क्या होता है, लैंड ब्रीज, क्योंकि वहां से अब ये पूरा जो इसका फिनोमिना था वो मैं ऑल दो कवर कर चुकी हूँ। ठीक है, आप पुराने वीडियोस में देख सकते हैं, क्योंकि इसको समझना थोड़ा सा लेंदी है। अगर अभी अपन टाइम लगाएंगे ना तो आपका ये वीडियो और लेंदी हो जाएगा। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आप क्या कर सकते हैं कि land breeze and sea breeze पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप वहाँ पर जाएं और उसको देख लें। ठीक है, तो ये नाइट में मैंने इसमें ऑप्शन क्यों बताया ये समझ में आ जाएगा। ठीक है, पर आप याद रखिएगा कि लैंड ब्रीज जो है मतलब ज़मीन से, आपकी लैंड से सी की तरफ चलने वाली जो हवा है वो कब बहती है, रात के समय में। सी ब्रीज कब होता है, दिन के समय में। इसलिए जनरली जो कोस्टल एरियाज होते हैं वहाँ पे जो घर बने होते हैं वो इस तरह से होते हैं कि उनकी जो विंडो है वो सी की तरफ हो। ठीक है, ताकि जो ठंडी हवा सी ब्रीज से आ रही है वो सीधे दिन के टाइम पर उनके घर में आ सके। ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, इसका ऑप्शन हो जाएगा नाइट और सी ब्रीज का ऑप्शन हो जाएगा day. Okay, dark colour clothes are preferred during. अब डार्क कलर के क्लोथ्स आप कब पहनते हैं, आपको कब कहा जाता है कि डार्क कलर बियर करें, तो आपको बोला जाता है कि आप ठंडियों के टाइम में करें ताकि आपके शरीर में, आपकी बॉडी में हीट मेंटेन या फिर आपको वार्म महसूस होता रहे। ठीक है, सो यहाँ पर आपको क्या बताना है, winter. Light colour clothes are preferred during.
लाइट कलर के जो क्लोथ्स होते हैं वो हम कब प्रेफर करते हैं? तो वेल, ये हम प्रेफर करते हैं समर में, ताकि हमारी बॉडी में थोड़ी ठंडक बनी रहे, हमें गर्मी थोड़ी कम लगे। क्लियर हुआ? चलिए, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ हम करते हैं कंप्लीट, जिसका मैच द कॉलम आप देख ही सकते हैं। काफी इजी था, आपको ऑलरेडी इसके आंसर्स पता थे। ठीक है, चले आगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। तो मैं कर देती हूँ भाई इसको क्लियर यहाँ से और आगे चलती हूँ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। चलिए, discuss why wearing more layers of clothing during winter keep us warmer than the wearing just one thick piece of clothing. चलिए, अब हम क्या करते हैं, जब ठंडी का टाइम आता है तो हम एक अंदर इनर पहन लेते हैं, फिर एक थर्मोकॉट पहन लेते हैं, फिर ऊपर से टी शर्ट डाल लेते हैं, और कभी-कभी बहुत ठंड होती है तो क्या करते हैं और जैकेट्स पहन लेते हैं। इतनी सारी लेयर क्यों पहनते हैं? वेल, क्या होता है कि जितनी ज़्यादा आप लेयर रखोगे विंटर के टाइम पे, उतना ज़्यादा आप अपने आप को गर्म महसूस करोगे। ठीक है, क्योंकि क्या होता है कि स्पेस बिल्कुल भी नहीं बचेगा कहाँ एयर को पास होने के लिए। एयर आई, ठीक है, और जब इतनी सारी लेयर्स होगी तो वो वहीं पर कहीं पर क्या हो जाएगी, स्टक हो जाएगी, रुक जाएगी और आपकी बॉडी तक नहीं पहुंच पाएगी। तो एयर जो है वो ट्रैप हो जाती है ज़्यादा लेयर्स के कारण। Air is a bad conductor, it does not allow the body heat to escape out. ठीक है, एयर जो होती है, ठीक है, जो हमारे क्लोथ्स जो इतनी सारी लेयर्स होती हैं वो एयर के लिए बैड कंडक्टर का काम करते हैं, मतलब एयर को हमारी बॉडी तक नहीं पहुंचने देते हैं, जिसकी वजह से हम हमारी बॉडी की जो हीट है वो बाहर नहीं जा पाती। क्लियर हुआ? तो भाई अगर आप बहुत सारी लेयर्स को पहन लेंगे तो जो एयर है वो हमारी बॉडी तक पास नहीं हो पाएगी, मतलब बॉडी तक नहीं आ पाएगी, जिसकी वजह से हमारी बॉडी जो है वो हीट महसूस अंदर से करती रहेगी। ठीक है, इसलिए विंटर में क्या किया जाता है, इसलिए विंटर में हम ज़्यादातर लेयर्स को पहनते हैं, मतलब बहुत सारे कपड़े पहन लेते हैं ताकि हम वार्म महसूस करें। क्लियर? चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। चलिए, look at the figure, mark where the heat is being transferred by the conduction, by convection and radiation. चलिए, तो भाई आपको मुझे बताना है वेल, आ, कि कंडक्शन कहाँ हो रहा है, कन्वेक्शन कहाँ हो रहा है। तो आप इन अगर एरोस को ध्यान से देख पा रहे हो तो आपको दिख रहा होगा कि कंडक्शन कहाँ है, कन्वेक्शन कहाँ है और रेडिएशन कहाँ है। ठीक है भाई, आपको एरो देखने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने पुराने वीडियो को मेरे अच्छे तरीके से देखा है। आप ऑलरेडी समझ जाएंगे कि भाई रेडिएशन कहाँ पर है, कंडक्शन कहाँ पर है एंड कन्वेक्शन कहाँ पर है। चलिए तो फिर से एक बार बता देती हूँ। ये है आपका बर्नर, मतलब जिससे हीट निकल रही है। ये बर्नर जो है वो ये जो आपका गैस बर्नर है वो डायरेक्टली आपके यूटेंसिल को टच कर रहा है। इसका मतलब हीट जो है वो इस पर ट्रांसफ़र हो रही है। तो जब हीट के डायरेक्ट टच से कोई चीज़ आपकी हीट एक बॉडी से, ये एक बॉडी है, ठीक है, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जब heat transfer होती है तो आप उसे क्या कहते हैं, या एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल में जब heat transfer होती है तो हम उसे कहते हैं कंडक्शन। पहली चीज़ तो ये कि ये कंडक्शन क्यों है। दूसरी चीज़ कि ये मेटल है, वो कि एक सॉलिड मटेरियल है, तो सॉलिड में कंडक्शन ही होता है, इसलिए यहाँ पर क्या हो रहा होगा, यहाँ पे हो रहा है आपका कंडक्शन। ठीक है, समझ में आया, यहाँ पर क्या हो रहा है, कंडक्शन हो रहा है। ठीक है, अब पानी है इसके अंदर, क्या है, पानी। तो पानी किस प्रोसेस से आपका गर्म होता है, कन्वेक्शन की प्रोसेस से। पहले नीचे के पार्टिकल गर्म होते हैं, फिर वो ऊपर उठ जाते हैं, फिर जो दूसरे ठंडे पार्टिकल होते हैं वो आते हैं, फिर वो गर्म होते हैं, फिर वो ऊपर उठ जाते हैं, फिर बाकी के बचे हुए ठंडे पार्टिकल जाते हैं, और इस तरह से ये जो प्रोसेस है वो चलती जाती है। इसलिए इसको आप क्या कहोगे, अंदर के पानी को कन्वेक्शन। ठीक है, अब रेडिएशन कहाँ होगा, पहले तो हॉट बॉडी से, कोई भी हॉट बॉडी हो उससे आपको जो हीट महसूस होती है उसे रेडिएशन कहते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पे ये जो आपका पॉट है या फिर ये जो आपका यूटेंसिल है ये गर्म हो चुका है, गर्म हो चुका है इसका मतलब हॉट बॉडी बन गया है, हॉट बॉडी बन गया है, इसलिए हमें रेडिएशन महसूस होंगे। किसी भी गर्म चीज़ से दूर से ही हमें गर्माहट सी लगने लग जाती है, तो उसका मतलब वहाँ रेडिएशन है। तो यहाँ पे रेडिएशंस हैं, यहाँ रेडिएशंस हैं, और दूसरी चीज़ बर्नर के आसपास भी यहाँ और यहाँ पर रेडिएशन होगा। क्लियर हो गया कि कहाँ पर रेडिएशन होगा, कहाँ कंडक्शन और कहाँ कन्वेक्शन। चलिए, तो यहाँ होता है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। चलिए, in place of hot climate it is advised that the outer walls of house be paint white, explain. चलिए, अब क्या किया जाता है, ऐसी गर्म जगह जहाँ पर आ, घर बने होते हैं वहाँ कहा जाता है कि भाई आउटर वॉल जो है ना आपकी, उसे वाइट पेंट का करें। तो इसका कारण मेरे साथ मेरे आई आई होप मेरे सभी स्टूडेंट्स को पता होगा इसका कारण क्या है। वेल, अगर आप घर को वाइट कलर से पेंट करते हैं बाहर से, या आप इंडिया में देखिए, हमारे इंडिया का वेदर वेदर कैसा होता है कि यहाँ पे सारे हमें आ, मौसम मिलते हैं और गर्मी थोड़ी ज़्यादा ही लगती है, ठीक है ना। तो ज़्यादातर आप देखते हो कि लोग जो है बाहर अपने कैसा पेंट करते हैं, थोड़ा सा लाइट पेंट करते हैं। लाइट का क्या इफेक्ट होता है, वेल देखिए, लाइट कलर जो है ना वो जब भी उस पर कोई रेडिएशन आता है या हीट आती है या लाइट आती है तो वो उसको क्या कर देती है, रिफ्लेक्ट कर देती है, बाहर की तरफ भेज देती है। क्लियर। अब जब बाहर की तरफ भेज देगी तो क्या होगा, वो उस हीट को या उस लाइट से आने वाली हीट को एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाएगी। अब एब्जॉर्ब नहीं करेगी तो उसके अंदर हीट ज़्यादा डेवलप नहीं होगी। लाइट कलर के साथ ये होता है। और डार्क कलर क्या करते हैं, सारी लाइट जो भी उसके ऊपर जो रेडिएशन आता है उस सबको एब्जॉर्ब करता जाता है, सारे कलर्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, तो फिर क्या होगा, इसलिए तो वो ब्लैक दिखता है या इसलिए तो वो डार्क होता है। तो इस वजह से क्या होता है कि जब सारी लाइट उसने एब्जॉर्ब कर ली तो वहाँ पर हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगेगी। Okay, so in place of hot climate it is advise that the outer wall of house be painted white because white colour reflects heat, the house do not heat up too much. ठीक है, तो लाइट कलर करने का सिर्फ एक ही कारण है कि हमारा घर जो है वो ज़्यादा गर्म ना हो, इसीलिए ज़्यादातर बाहर की वॉल्स पर लाइट कलर किया जाता है। क्लियर हुआ? चलिए, तो यहाँ खत्म होता है क्वेश्चन नंबर सेवन। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट क्या है। चलिए, so one litre of water at thirty degree is mixed with one litre of water at fifty degree Celsius. ठीक है, सो आपको मैंने एक चीज बताई थी कि जो हीट है वो ट्रांसफर कैसे होती है, हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ। ओके, अब यहाँ पे दो तरीके के पानी है, एक का जो टेम्परेचर है वो 30 डिग्री सेल्सियस है और दूसरे का कितना है 50 डिग्री सेल्सियस। तो अगर मैं इस पानी के बकेट में जिसमें ऑलरेडी 50 डिग्री सेल्सियस पानी भरा हुआ था, ठीक है, 50 डिग्री सेल्सियस पानी भरा हुआ था, इसमें मैं क्या डाल दूंगी, इसमें मैं डाल दूंगी एक 30 डिग्री सेल्सियस का पानी। ओके, कितना पानी डाल रही हूं मैं, 30 डिग्री सेल्सियस का पानी मैंने इसमें डाल दिया। तो क्या होगा, वेल, जो पानी ज्यादा गर्म था 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, वो क्या करेगा, वो अपनी हीट जो है वो इस 30 डिग्री सेल्सियस को ट्रांसफर करेगा। क्या करेगा, इस 30 डिग्री सेल्सियस को ट्रांसफर करेगा। ओके, क्योंकि हॉट बॉडी कौन है, 50 डिग्री सेल्सियस। तो अब इन्होंने पूछा है कि भाई इसमें जो टेम्परेचर है वो कितना रहेगा। तो कोई भी चीज जो है, कोई भी हॉट बॉडी जो है वो कब तक अपनी हीट को ट्रांसफर करती है, वो तब तक अपनी हीट को ट्रांसफर करती है जब तक कि दोनों ही ऑब्जेक्ट्स में हीट जो है वो बराबर ना हो जाए। तो इसका मतलब कि अगर 50 है तो वो अपनी हीट को ट्रांसफर करते करते कितना लगभग टेम्परेचर बनाएगी, तो लगभग 40 डिग्री सेल्सियस अगर दोनों का हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्योंकि ये 50 है ये 30 है, ठीक है, तो अगर ये अपना heat transfer कर रही है तो 40 हो जाएगी और इसमें ये 30 है तो इसका अगर इसको 10 डिग्री मिल गया तो ये 40 हो जाएगा। ये 50 डिग्री है, इसको 30 डिग्री को कितना ये ट्रांसफर करे कि ये बराबर हो जाए, तो ये लगभग 10 डिग्री अगर ट्रांसफर कर देती है तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो 40 डिग्री सेल्सियस यहाँ पर भी, और जो आपका दूसरा वाला पानी था जो कि पहले कम टेम्परेचर का था वो भी कितने का हो जाएगा, 40 डिग्री सेल्सियस का, ठीक है। अब ये तो मैं एग्जैक्ट तो नहीं हम कह सकते कि दोनों का पानी कितना होगा, हो सकता है टाइम तक रखे रखे कुछ टेम्परेचर ऊपर नीचे हो जाए, तो लेकिन जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ होगी, बिटवीन 30 टू 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक है।
तो जो पानी है वो 50 से 30 के बीच, सॉरी 30 से 50 के बीच का हो सकता है। आई होप इसका रीजन आपको क्लियर हो गया होगा कि क्यों जब अपन एक 30 डिग्री सेल्सियस में 50 डिग्री सेल्सियस का पानी मिलाते हैं तो टेम्परेचर कम होता है। वेल, आप ये अपने आप से भी महसूस करिएगा, जब आप पानी में दो बॉटल्स लेते हैं, एक में ठंडा है थोड़ा सा, एक में थोड़ा गर्म है, आप मिक्स करते हैं तो टेम्परेचर का कुछ वहां पे डिफरेंस आ जाता है, थोड़ा सा कम ज़्यादा गर्म पानी हो जाता है। ठीक है, तो रीज़न यही है कि वो अपनी एनर्जी जो है, जो अपनी हीट है सॉरी, वो दूसरे को ट्रांसफर करता है। क्लियर है? आई होप ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी। क्लियर? चले आगे क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये क्लियर कर दूं, ठीक है, चलिए तो इसको करते हैं यहाँ पे क्लियर। देन आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है। An iron ball at 40 degree Celsius is dropped in a mug containing water at 40 degree Celsius. ठीक है, अब आपने एक आयरन की बॉल ली है, क्या ली है? आयरन की बॉल, ये बॉल, ओके, जिसका टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस है। इसको आपने किस पानी में डाल दिया? इसको आपने एक पानी में डाला जिसका भी टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस था। मतलब दोनों ही ऑब्जेक्ट का जो टेम्परेचर है वो कितना है? वो है 40 40 degree Celsius. The heat will be, तो हीट क्या होगी? Flow from iron ball to water, ये जो आयरन की बॉल है उससे पानी की तरफ heat transfer होगी। Not flow from iron ball to water और from water to iron ball, कहीं से भी फ्लो नहीं करेगी, ना तो बॉल से पानी में ना पानी से बॉल में। Flow from water to iron ball, या आयरन बॉल में पानी से आयरन बॉल में जाएगी, या दोनों का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। तो वेल देखिए, आंसर देने से पहले खुद ही दिमाग लगा लिया करें ऑप्शन देखने से पहले कि भाई क्योंकि दोनों का ही टेम्परेचर समान है, एक जैसा है, बिल्कुल सेम है, ये भी कितना है, ये भी आपका 40 डिग्री सेल्सियस पर है। ये देखिए इसका टेम्परेचर कितना है 40, इसका भी कितना है 40। तो अगर दो 40 डिग्री सेल्सियस के ऑब्जेक्ट है तो क्या इनके बीच में कोई heat transfer होगी? नहीं होगी, क्योंकि heat transfer कब होती है? जब टेम्परेचर दूसरी बॉडी का कम हो। यहाँ तो दोनों का बराबर है, ठीक है, जब बराबर है तो उनको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तो वह उसका भी 40 रहेगा और इसका भी 40 रहेगा। तो इसका जो सही ऑप्शन है, इसका सही ऑप्शन क्या होना चाहिए? Not flow from iron ball to water, ठीक है, not flow from iron ball to water, ना तो इस बॉल से वाटर की तरफ जाएगा, ना ही और from water to iron ball, ना ही पानी से आयरन बॉल की तरफ। क्लियर हुआ? ये चीज नहीं होगी। क्लियर? ठीक है, बिल्कुल जैसे हैं वो वैसे के वैसे ही रहेंगे क्योंकि दोनों के टेम्परेचर बराबर हैं, तो कोई भी हीट जो है वो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाएगी। क्लियर हो चुका होगा क्वेश्चन नंबर 9, इसको हम कर दें क्लियर, कर रही हूं मैं इसे क्लियर, और बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ।
चलिए, अब वुडन स्पून, कौन सी स्पून है भाई? वुडन की। Is dipped in a cup of ice cream. Wow, ice cream सुनते ही मेरे मुंह में पानी आ जाता है, बहुत फेवरेट है मेरी। चलिए, तो आपने देखा होगा कि जब भी आप आइसक्रीम खाते हैं, ठीक है, तो आपको जनरली वुडन की या फिर प्लास्टिक की स्टिक दी जाती है, ठीक है। अब खाने में आप सोचते होंगे कि यार प्लास्टिक की स्टिक है तो टूट जाती है, ये क्यों दे देते हैं? इसलिए दे देते हैं भाई, ताकि जो आपका, अगर आप मेटल को डालोगे ना तो मेटल की जो स्पून है वो भी ठंडी हो जाएगी, ठीक है। ले इस, लेकिन अगर जब प्लास्टिक और वुडन की दी जाती है ना, तो वो क्योंकि बैड कंडक्टर होता है, ठीक है, क्योंकि वो चाहे ठंडा हो चाहे गर्म हो उसको अपने अंदर से पास नहीं होने देता, ठीक है। तो इसलिए क्या किया जाता है कि जो वुडन स्पून है, ठीक है, वो क्या होता है, या प्लास्टिक का अगर स्पून है तो ये दोनों ही जो स्पून है ना, ये कैसे होते हैं? ये होते हैं आपके इंसुलेटर्स। क्या होते हैं? इंसुलेटर्स। ओके, अब ये इंसुलेटर्स होते हैं, इसके कारण क्या होगा कि इसमें किसी भी तरीके का कंडक्शन नहीं होगा। तो आपको ऑप्शन क्या-क्या दिए हुए हैं? आपको ऑप्शन दिए हुए हैं become cold by the process of conduction, ये जो वुडन की स्पून है क्या वो ठंडी हो जाएगी? जी नहीं। Become cold by the process of convection, बिल्कुल भी नहीं। Become cold by the process of radiation, नहीं। डज नॉट बिकम कोल्ड, इसमें कुछ भी नहीं होगा, ना तो ये ठंडी होगी, ना कंडक्शन होगा, ना कन्वेक्शन होगा, ना रेडिएशन होगा, क्योंकि ये एक तरीके का क्या है, क्योंकि ये एक तरीके का इंसुलेटर है, इसलिए चाहे वुडन हो चाहे प्लास्टिक हो, इसमें इन तीनों में से कोई भी प्रोसेस नहीं होती, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन होता है क्वेश्चन नंबर टेन कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं और चलते हैं हमारे आखिरी क्वेश्चन की तरफ, जो कि क्या है, क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलो देखें आगे। तो देखिए आपका आखिरी क्वेश्चन है, stainless steel, steel pans are usually provided with copper bottom. Stainless steel, आपके घर में जो बर्तन होते हैं वो जब जनरली स्टेनलेस स्टील के ही होते हैं, ठीक है। आ, उसके नीचे कॉपर का बॉटम लगाया जाता है। किसका बॉटम रहता है? कॉपर, आप देखते हो ना, लगा दिया जाता है, ठीक है। The reason for this could be that, अब ये इसका रीजन क्या है? चलिए, दो मेटल्स को मिक्स कर दिया, ऊपर आपका स्टील है, नीचे कॉपर है, ऐसा क्यों? तो वही जो कॉपर होता है ना, पहली चीज उससे हीट जो है वो बहुत अच्छी तरीके से पास होती है, ये बहुत अच्छा कंडक्टर है। कॉपर की बात करें तो वो करंट का भी अच्छा कंडक्टर होता है और हीट का भी अच्छा कंडक्टर होता है, ठीक है। इसी वजह से कॉपर का अगर आप नीचे, जो उसका नीचे वाला जो पोर्शन होता है, मान लीजिए ये आपका एक छोटा सा पतीला है, ठीक है, जिसमें आपने नीचे की तरफ क्या करा हुआ है, नीचे की तरफ आपने इसमें करी हुई है कॉपर की कोटिंग। क्या कहा जाता है इस वर्ड को? कॉपर कोटिंग, ठीक है। तो क्या होता है कि जो भी हीट इसमें आएगी वो अच्छी तरीके से इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगी और जल्दी ऊपर आपका जो खाना है ना, जो भी आप खाना इसमें पकाते हो वो जल्दी पक जाएगा, क्योंकि कॉपर जो है वो हीट ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा। ओके, चलिए इन ऑप्शन क्या क्या दिए हुए हैं। Copper water make the pan more durable, जी नहीं, ड्यूरेबल की यहाँ पर कोई बात नहीं है। स्टील भी काफ़ी चलने वाला आपका मेटल है, तो इसमें हमें कॉपर डालने की ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। सच पैन अपीयर कलरफुल, पैन को कलरफुल बनाने के लिए नहीं, जब भी आप खाना वाना बनाते हो ना, और जब जो भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है वो कलर वगैरह पे ध्यान नहीं देती, वो ये देखती है कि भाई कितनी जल्दी आपका खाना पक रहा है। Copper is better conductor of heat than stainless steel, yes. Copper is easier to clean that than the stainless steel. भाई क्लीनिंग की कोई बात नहीं, क्लीन करने वाले अच्छा होना चाहिए, है ना, तो नहीं, हमारा जो राइट ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, हमारा जो राइट ऑप्शन है वो ये हो जाएगा कॉपर, क्योंकि एक बहुत अच्छा कंडक्टर होता है हीट का स्टेनलेस स्टील के कंपैरिजन में, इसलिए कॉपर की जो है वो कोटिंग की जाती है, नीचे कॉपर लगाया जाता है जहां से बर्नर की हीट उसमें जाए और वो ज़्यादा से ज़्यादा हीट को जल्दी से जल्दी एब्जॉर्ब करे, और क्या हो आपका जो खाना है वो जहां स्टेनलेस स्टील में थोड़ा टाइम लगाता था, अब कॉपर के तय होने से या कॉपर की, आ, की लेयर होने से वो जल्दी बना देगा। क्लियर हुआ? तो भाई इस 11 क्वेश्चन के साथ हम हमारा NCERT सॉल्यूशन यहाँ खत्म कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट चैप्टर के साथ, जो कि है आपका चैप्टर नंबर 5, ठीक है। चैप्टर नंबर फाइव, फाइव आपको पता ही है क्या है, acid base and salts, okay. तो हम उसे स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए आपको क्या करना है, चैप्टर नंबर 4 जो है उसका एक कंप्लीट रिवीजन आपको करना है। रिवीजन मतलब आप पूरे वीडियोस को अच्छी तरीके से देखिए, तभी आपको NCERT सॉल्यूशन जो है और अच्छी तरीके से समझ में आएंगे। करना क्या है आपको, जस्ट आपको जाना है W W dot magnet brains dot com पर, वहां जाकर के आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करना है। क्लास सेलेक्ट करते साथ ही आप कुछ इस तरीके की विंडो को देखेंगे जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट्स दिखते हैं। जो भी आप, अ, सब्जेक्ट चूज करना चाहते हैं उस पर वॉच नाउ पर जाइए। वॉच नाउ पर जाते ही नीचे चैप्टर्स की एक लिस्ट खुल जाएगी। उस चैप्टर पर टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ आपको नजर आने वाला है। टॉपिक पर क्लिक करिए तो आपको वीडियो दिखेगा। वीडियो को समझिए, पढ़िए, अगर अच्छा लगता है तो लाइक करिए और कमेंट करके जरूर बताइए। आप कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स भी लिख सकते हैं जो मैं जरूर क्लियर करूंगी। वेल, इसे शेयर करिए अपने साथ वाली क्लास के दोस्तों के साथ और उनके साथ जो किसी और क्लास में है। क्यों? क्योंकि हम दे रहे हैं 100% free class from kindergarten to class 12th। Subscribe करना ना भूलें क्योंकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक तुरंत पहुंच जाएगी। वेल, मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy. Thank you so much.